नमस्कार दोस्तों, अभिवादन स्वीकार करें लोकेश त्रिपाठी की तरफ से। और जिस घड़ी का आप इंतजार कर रहे थे वो घड़ी आ गई। हमारे विद्यार्थियों ने हमें आदेश दिया था कि हम अपने इस YouTube के प्लेटफॉर्म पर Economy की किताबें पढ़ाएं एनसीईआरटी सीरीज के बाद। और आप लोगों को पता है कि हमारे विद्यार्थियों का हर आदेश हमें सिरोधार्य होता है, इसलिए एनसीईआरटी खत्म होते ही हम किताबों की श्रृंखला लेकर के आ गए हैं। इस किताबों की श्रृंखला में हम कोई एक किताब नहीं पढ़ाएंगे, क्योंकि Economy ऐसा विषय है, इतना डायमेंशन है उसके कि कोई एक किताब सिविल सर्विसेज की Economy को कंप्लीट ही नहीं करती है। पहली बात। दूसरी बात, जो हिंदी माध्यम में किताबें हैं वो आधी अधूरी हैं। बेसिकली वो सारी सिर्फ और सिर्फ प्रीलिम्स को ध्यान में रख करके बनाई गई हैं, मेंस को वो कवर नहीं कर पाती। इसलिए हमने इस समस्या का सम, संपूर्ण समाधान ढूंढा, और संपूर्ण समाधान ये है कि हम सभी किताबों को एक साथ पढ़ा दें, और इसलिए हमने नाम रखा है Complete Economy. जिन जिन किताबों को हम कवर करेंगे एक बार उनका जिक्र मैं आपसे कर देता हूं। indian economy की एक किताब है श्रीराम श्रीरंगम की, पियर्सन लेकर के आता है। अब तक सिर्फ अंग्रेजी में आती थी, अभी इस साल से हिंदी में भी आने लगी है। बहुत मजेदार किताब है। यूपीएससी के लहजे से अभी मार्केट में जितनी किताबें लिखी गई हैं सबसे एडवांस ये किताब है, बहुत शानदार ये कवर करती है, लेकिन यह भी किताब अधूरी है। तो हम इस किताब को पढ़ेंगे, जहां जहां जो टॉपिक ये बेहतर से कवर करती है वो टॉपिक इससे उठाएंगे। दूसरी किताब हम पढ़ेंगे उमा कपिला की किताब है indian economy की। ये हिंदी में नहीं आती है, सिर्फ अंग्रेजी में आती है। कॉन्सेप्ट के लिए बड़ी शानदार किताब है। तो उमा किताब कपिला की इस किताब को जो अंग्रेजी में आती है उससे मैं खुद हिंदी में ट्रांसलेट करके आपको पढ़ाऊंगा, इससे भी चीजें मैं उठाऊंगा। तीसरी एक किताब है दिल्ली विश्वविद्यालय में चलती है, मिश्रा और पुरी की Economy की, ये भी बहुत शानदार किताब है। दिल्ली विश्वविद्यालय की किताब है, Economy के जितने कॉन्सेप्ट है सबको बहुत जबरदस्त दिया हुआ है। चौथी किताब है नितिन सिंघानिया की, इससे हम कुछ ही फैक्ट उठाएंगे, बहुत थोड़े से फैक्ट उठाएंगे। पांचवी किताब है जो और मजेदार किताब है वह है दत्त एंड सुंदरम की। ये दोनों किताबें दिल्ली विश्वविद्यालय की किताब है, इन दोनों से भी सारे कॉन्सेप्ट उठाएंगे। ये हो गई पांच किताबें। छठी किताब है इंडिया आफ्टर लिबरलाइजेशन। ये किताब लिखी है बिमल जालान ने। बिमल जालान और कोई नहीं, भारत के महान अर्थशास्त्री और आरबीआई के पूर्व गवर्नर रह चुके हैं।
कई नोट आपके पास मिलेगी जो पहले की 100-200 की नोट हैं, उस पर आप देखिएगा बिमल जालान के सिग्नेचर भी हैं, मैं धारक को 100 रुपये अदा करने का वचन देता हूं। तो बिमल जालान की दो तीन किताबें अभी बड़ी चर्चा में हैं। एक है इंडिया आफ्टर लिबरलाइजेशन, जिसमें 1991 से लेकर के अब तक के भारत की अर्थव्यवस्था की दिशा दशा क्या उसका सर्वेक्षण किया गया है। इस पूरी किताब को एक चैप्टर के रूप में मैं पढ़ाऊंगा कि आर्थिक सुधारों के बाद का भारत। उसके बाद एक किताब है, अभी बड़ी मजेदार किताब है। इन किताबों से यूपीएससी सवाल बनाता है सीधे सीधे। इस किताब से सवाल बने, इस किताब से सवाल बने हैं। प्रीलिम्स में पिछले 3 साल से इस किताब से सवाल आ रहे हैं, इस किताब से सवाल आते हैं, मिश्रा और पुरी से सवाल आते हैं। तो हमारी यह किताब भी सीरीज में शामिल रहेगी। फिर एक किताब है what the economy needs now, ये रघुराम राजन जी ने लिखा है, अभिजीत भट्टाचार्य अभिजीत बनर्जी के साथ मिलकर के लिखा है। अभिजीत बनर्जी और रघुराम राजन ने मिलकर के लिखा है। अभिजीत बनर्जी का नाम सुना होगा आप लोगों ने, ये विश्व स्तर के अर्थशास्त्री हैं, भारत की अर्थव्यवस्था का वर्णन किया है इस किताब में। तो रघुराम राजन जी किसी परिचय के मोहताज नहीं है, आरबीआई के पूर्व गवर्नर रहे हैं, कितने बड़े हस्ती हैं आप जानते ही होंगे। अभिजीत बनर्जी हैं, वैश्विक स्तर के अर्थशास्त्री हैं, पूरी दुनिया में इनकी बात सुनी जाती है, मानी जाती है। इनकी भी किताब को हम शामिल करेंगे। हम एक रघुराम राजन की किताब आई है द थर्ड पिलर, इस किताब को भी शामिल करेंगे और साथ साथ रमेश सिंह की economy से कुछ ही बातें लेंगे। ठीक, इस प्रकार आपके यूपीएससी के सिलेबस के जितने चैप्टर हैं उस चैप्टर को हमने डिजाइन किया है और नाम रखा है Complete Economy. अब हम करेंगे क्या, जैसे मान लो हम आपको एग्रीकल्चर चैप्टर पढ़ा रहे हैं तो हम देखेंगे एग्रीकल्चर में श्री राम रंगम में क्या बात लिखी गई है आपके परीक्षा के हिसाब से। फिर देखेंगे एग्रीकल्चर में कौन सी बात है जो उमा कपिला ने लिखी है और श्री राम रंगन ने नहीं लिखी है, तो जो स्पेशल यहाँ है उसको ऐड कर देंगे। फिर देखेंगे उसी एग्रीकल्चर में अखा यहाँ कोई विशेष बात हमें मिलती है तो उसको एग्रीकल्चर में लिख देंगे। फिर हम देखेंगे कि क्या दस सुंदरम में एग्रीकल्चर में कोई बात लिखी गई है। फिर हम देखेंगे क्या लिबरलाइजेशन में एग्रीकल्चर में कोई बात लिखी गई है। तो कहने का तात्पर्य है कि एक एग्जाम्पल समझा रहा हूं कि अगर एग्रीकल्चर एक चैप्टर है तो इन पूरी किताबों को जो अंग्रेजी में है उसको ट्रांसलेट करके, जो हिंदी में है ले करके और आपके सिलेबस के हिसाब से क्रोनोलॉजी में सजा करके मैं आपको पढ़ाऊंगा। साथ साथ हम आर्थिक समीक्षा भी कवर करेंगे, द मिंट और बिजनेस स्टैंडर्ड अखबार भी कवर करेंगे। कहने का तात्पर्य है कि हम ये सारी किताबें तो पढ़ेंगे ही, किताबों के साथ साथ जहां जहां करंट अपडेट है उसको हम पढ़ाएंगे। इसीलिए नाम रखा गया है इसका Complete Economy. कोई एक बुक नहीं, इन सभी किताबों को हम क्रक्स के रूप में पढ़ाएंगे। इन सभी किताबों की बातों को जो आपके सिलेबस से है चैप्टर वाइज हम आपको समझाएंगे।
और मेरा दावा है, मेरा वचन है आप सबसे, इस सीरीज में बने रहिएगा। एक बार जो, जो भी विद्यार्थी पहली क्लास से लेकर के आखिरी क्लास तक इस सीरीज को कंप्लीट कर लेगा, economy उसके लिए उसका सबसे मजबूत पक्ष बन जाएगी। जहां हम उन किताबों को ले रहे हैं जो नेशनल लेवल पर चलती है। उमा कपिला की किताब नेशनल लेवल की किताब है, indian economy के श्रीराम रंगन की किताब नेशनल लेवल की किताब है। साथ साथ यूपीएससी का जो पेपर सेटर होता है ना, वो आपकी गाइडें नहीं पढ़ता है, वो बिमल जालान की किताबें पढ़ता है, वो रघुराम राजन की किताबें पढ़ता है, वो अभिजीत बनर्जी की किताबें पढ़ता है। साथ साथ इन सबके बड़े बड़े राइटर हैं, इनको दत्त सुंदरम, ये मिश्रापुरी, ये लोग दिल्ली विश्वविद्यालय के बड़े बड़े प्रोफेसर हैं। हम वो पढ़ाएंगे जो यूपीएससी का पेपर सेटर पढ़ता है, जहां से सवाल आता है। तो मैं दो वचन दूंगा आपको। वचन नंबर एक, इस सीरीज को शुरू से आखिरी तक शिद्दत से पढ़िएगा, जिस शिद्दत से मैं पढ़ा रहा हूं। और वचन नंबर दो, इस सीरीज को करने के बाद हिंदुस्तान का कोई एग्जाम देने जाइएगा, economy में आप सबसे बेहतर मार्क्स लेकर के आइए। तो आइए, इसीलिए हमने रखा है इसका नाम Complete Economy, और इस सीरीज की शुरुआत करते हैं। इस सीरीज का जो पहला चैप्टर हम आपको लिए लेकर आए हैं, उसमें बात होगी, पहले चैप्टर में बात होगी इंट्रोडक्शन ऑफ economy की। पहले चैप्टर का हमने नाम रखा है इंट्रोडक्शन ऑफ economy, मसलन अर्थव्यवस्था का परिचय। यहां हम जो अर्थव्यवस्था का परिचय करेंगे, विशेष रूप से अर्थव्यवस्था के विचारधारात्मक पक्षों का परिचय करेंगे। हम देखेंगे कि अर्थव्यवस्था के विचार क्या-क्या हैं, हम देखेंगे कि अर्थव्यवस्था के सिद्धांत क्या-क्या हैं, हम देखेंगे अर्थव्यवस्थाएं किन दर्शन के आधार पर काम करती हैं। अर्थव्यवस्थाएं आसमान में काम नहीं करती हैं, उसके पीछे एक फिलॉसफी काम करती है, एक सोच काम करती है, एक दर्शन काम करता है, एक विचारधारा काम करती है। जैसे जब हिंदुस्तान आजाद हुआ तब से लेकर के 1990 तक, इक्यानवे तक भारत की अर्थव्यवस्था मिश्रित अर्थव्यवस्था थी, मिक्स्ड economy थी। आर्थिक सुधारों के बाद अब धीरे धीरे भारत की अर्थव्यवस्था नव उदारवाद की ओर जा रही है, नव पूंजीवाद की ओर जा रही है। पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था पहले पूंजीवादी थी और समाजवादी अर्थव्यवस्थाओं में बटी हुई थी। धीरे धीरे उस लड़ाई में समाजवाद हारा, पूंजीवाद जीता। तो कुछ समय तक पूंजीवाद का वर्चस्व रहा, कुछ समय तक समाजवाद का वर्चस्व रहा। आज पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था वेल फेयर economy के रूप में आगे बढ़ रही है, न्यू लिबरलाइजेशन के रूप में आगे बढ़ रही है। तो तात्पर्य यह है कि हम economy पढ़ने से पहले economy के सिद्धांत जानेंगे, economy के विचारधाराएं जानेंगे, economy के सोच जानेंगे, economy का चिंतन जानेंगे कि आखिर किन चिंतन के आधारों पर अर्थव्यवस्थाएं धरातल पर उतरती हैं।
इसलिए इस चैप्टर का हमने नाम रखा है इंट्रोडक्शन ऑफ इकोनॉमी। इस चैप्टर में हम ढेर सारी बातें करेंगे। इस चैप्टर में बात करेंगे पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की या उदारवादी अर्थव्यवस्था की। इस चैप्टर में बात करेंगे समाजवादी अर्थव्यवस्था की। इस चैप्टर में बात करेंगे नव उदारवादी अर्थव्यवस्था की। इस चैप्टर में बात करेंगे कल्याणकारी अर्थव्यवस्था की। इस चैप्टर में बात करेंगे नेहरूवादी अर्थव्यवस्था की। इस चैप्टर में बात करेंगे गांधीवादी अर्थव्यवस्था की। इस चैप्टर में बात करेंगे हरित अर्थव्यवस्था की। और साथ साथ इकोनॉमी के कुछ सिद्धांत जैसे ट्रेड ऑन क्या होता है, ट्रेड ऑफ क्या होता है, किंज का मॉडल क्या है, ये सारी बातें इस पर हम चर्चा करेंगे। तो आइए विचारधाराओं के आधार पर अर्थव्यवस्थाएं कितने प्रकार की होती हैं इसी को लेकर के आगे बढ़ते हैं। और जब इन सारी विचारधाराओं को जान लेंगे, पूंजीवाद, साम्यवाद, समाजवाद, उदारवाद, नव उदारवाद, कल्याणकारी अर्थव्यवस्थाएं, हरित अर्थव्यवस्थाएं, गांधी का मॉडल, नेहरू का मॉडल, एडम स्मिथ का मॉडल, कार्ल मार्क्स का मॉडल, लेनिन का मॉडल, जब सबका मॉडल समझ लाएंगे तब जब आप आगे इकोनॉमी पढ़ेंगे तो हर इकोनॉमी के ताले खुलते जाएंगे, क्योंकि इकोनॉमी के ताले को खोलने की जो कुंजी होती है, जो चाबी होती है, वह होता है इकोनॉमी का सैद्धांतिक पक्ष, इकोनॉमी का दार्शनिक पक्ष। तो आधुनिक काल में इकोनॉमी की दुनिया में जो सबसे पहली विचारधारा आई थी उसे पूंजीवाद कहते हैं या उसे ही हम उदारवाद कहते हैं। तो आइए आपका परिचय कराता हूं मैं पूंजीवाद से उदारवाद से। दरअसल पूंजीवादी अर्थव्यवस्था को ही उदारवादी अर्थव्यवस्था कहा जाता है, पूंजीवाद को ही उदारवाद कहा जाता है। इसलिए अगर कहीं उदारवादी शब्द आए तो समझ लीजिएगा बात पूंजीवाद की हो रही है। तो पहला चर्चा हम करते हैं पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की, पूंजीवाद की। इसे ही पूंजीवादी अर्थव्यवस्था को हम उदारवादी अर्थव्यवस्था भी कहते हैं। पूंजीवाद को उदारवाद क्यों कहते हैं, इस पर भी चर्चा करेंगे। तो कैपिटलिज्म या लिबरलिज्म इकोनॉमी पर हम बात करेंगे। तो कैपिटलिज्म पूंजीवाद, आइए परिचय करता है। कैपिटलिज्म या पूंजीवाद, हिंदी में क्या कहते हैं? पूंजीवाद। इसी को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? कैपिटलिज्म। अगर इस कैपिटलिज्म की बात करें तो यह कैपिटलिज्म किस शब्द से मिलकर बना है? कैपिटल शब्द से मिलकर बना है। कैपिटलिज्म कैपिटल शब्द से मिलकर बना है। पूंजीवाद पूंजी शब्द से मिलकर बना है। कैपिटल का ही हिंदी होता है पूंजी। समझना बात को, पहले हम इसके नाम का ही मतलब समझ लेते हैं। तो जो कैपिटलिज्म है वह किससे मिलके बना है? कैपिटल शब्द से मिलके बना है। और कैपिटल शब्द का सीधा साधा मतलब होता है पैसा या किसी भी अन्य प्रकार की संपत्ति। अगर कोई कहे इनके पास कैपिटल है, इसका मतलब इनके पास पैसा है, इनके पास गाड़ी है, इनके पास जमीन है, इनके पास सोना है, इनके पास शेयर है, इनके पास प्रतिभूतियां खरीद करके रखी हुई हैं, तो कैपिटल शब्द का सीधा सा मतलब होता है पैसा, और जब हम पैसा कहते हैं तो पैसे का मतलब होता है कि पैसे का मतलब सिर्फ करेंसी नहीं होता है, पैसे का मतलब होता है वो सारी चीजें जो पैसे में तब्दील की जा सके। या सीधे सीधे कह दीजिए कि पूंजीवाद में जो पूंजी शब्द है, जो कैपिटलिज्म में कैपिटल शब्द है, उसका मतलब होता है पैसा या किसी अन्य प्रकार की संपत्ति। जैसे घर, घर क्या है? संपत्ति है। किसी की बड़ी कोठी है, जब चाहेगा सौ करोड़ में बेच देगा, यानी सौ करोड़ आ गया उसके पास। तो घर है मतलब संपत्ति है, संपत्ति है मतलब पूंजी है। किसी के पास गाड़ी है मतलब संपत्ति है, संपत्ति मतलब पूंजी है। किसी के पास जमीन है, किसी के पास सोना है, किसी के पास चांदी है, यह सारी की सारी चीजें हैं, तो इसका मतलब उसके पास पैसा है, संपत्ति है, पूंजी है। तो जो कैपिटलिज्म जिस कैपिटल शब्द से बना है, इसका सीधा सीधा मतलब हो ही होता है कि कैपिटल मतलब पैसा या किसी भी प्रकार की संपत्ति। जब इसका नाम ही कह रहा है, जब इसके नाम से ही संपत्ति शब्द ध्वनित हो रही है, जब इसके नाम से ही पैसे की ध्वनि आ रही है, इसका मतलब है कि यह विचारधारा धन केंद्रित विचारधारा होगी। तो जी हां, पूंजीवाद हमेशा धन केंद्रित विचारधारा रही है। किसी भी कीमत पर धन का सृजन हो ही मायने रखता है, यही पूंजीवाद का अंतिम उद्देश्य है। पूंजीवाद का अंतिम उद्देश्य यही है कि धन का सृजन होना चाहिए, संपत्ति का सृजन होना चाहिए, पैसे का सृजन होना चाहिए। इसका मतलब जो पूंजीवादी विचारधारा है उसके मूल में प्रॉफिट है, लाभ है, संपत्ति है, पैसा है, धन है। यही है पूंजीवाद का मतलब, यही है कैपिटलिज्म का मतलब। तो अर्थात जब हम कैपिटलिज्म को आगे पढ़ेंगे तो इसका मतलब जब जब हम कैपिटलिज्म पर पढ़ेंगे, बात अंतिम निष्कर्ष प्रॉफिट की ही होगी, लाभ की ही होगी, धन के सृजन की ही होगी, पैसे की ही होगी। तो ये रहा कैपिटलिज्म का परिचय। अब आइए इस विचारधारा की ओर बढ़ते हैं। तो पहला सवाल तो आपके दिमाग में यही गूंजेगा, क्योंकि आपको एग्जाम में लिखना है, तो आखिर इस पूंजीवाद की परिभाषा क्या है? हमने ऐसा सेट किया है कि आपको जो एग्जाम में लिखना हो वो भी लेखन भी आपका ठीक होता रहे। तो पहले हमने समझा कि इस कैपिटलिज्म का मतलब क्या है, इस शब्द से ध्वनियाँ क्या निकलती है, मूल क्या है। तो मूल है धन का सृजन होना चाहिए, यही पूंजीवाद का लक्ष्य है, यही पूंजीवाद का नारा है, यही पूंजीवाद की आत्मा है। अब आइए परिभाषाओं की ओर चलते हैं। तो जब हम परिभाषाओं की बात करते हैं, पूंजीवाद के डेफिनेशन की बात करते हैं, तो हमें नजर क्या आता है कि पूंजीवाद एक सिस्टम है, एक ऐसी व्यवस्था है जहां हर व्यक्ति अपनी क्षमता और अपनी पूंजी के हिसाब से कार्य करता है।
पूंजीवाद कहता है कि हम एक ऐसी अर्थव्यवस्था बनाएंगे, देशों की अर्थव्यवस्था ऐसी बनाएंगे, पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था ऐसी बनाएंगे कि हर व्यक्ति जिसमें जितनी क्षमता हो क्षमता के हिसाब से काम करे, जिसके पास जितनी पूंजी हो उस पूंजी के हिसाब से काम करे। मान लीजिए कोई व्यापारी है, उसके पास ढेर सारा पैसा है तो पैसा बिजनेस में लगाए। किसी के पास पैसा नहीं है तो उसके पास स्किल है, कौशल है, तो अपने कौशल के आधार को पैसा के, के आधार पर मार्केट में जाए। मान लीजिए कोई व्यक्ति है सिनेमा बनाना चाहता है, उसके बाद ढेर सारा पैसा है तो कहेगा हम सिनेमा का प्रोड्यूसर हो जा रहे हैं, हम अपना पैसा लगा रहे हैं। किसी के पास पैसा नहीं है तो कहेगा हमारे पास एक स्किल है, हुनर है, हम एक्टिंग करेंगे। तो पूंजीवाद कहता है कि देशों में, पूरी दुनिया में एक ऐसा तंत्र बनाएंगे, एक ऐसा सिस्टम बनाएंगे जहां हर व्यक्ति अपनी क्षमता के हिसाब से, अपनी पूंजी के हिसाब से काम करेगा और उसी हिसाब से उच्चतम लाभ प्राप्त करेगा, मैक्सिमम प्रॉफिट प्राप्त करेगा। हमने कहा था ना कि यह विचारधारा धन केंद्रित है, यह विचारधारा हमेशा प्रॉफिट की लाभ करती है। यानी पूंजीवाद एक ऐसी व्यवस्था है जो कहती है कि ऐसा तंत्र होना चाहिए, चाहे राष्ट्रों की अर्थव्यवस्था हो, चाहे पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था हो, अर्थव्यवस्था ऐसी होनी चाहिए, <coughs> बाजार ऐसा होना चाहिए, तंत्र ऐसा होना चाहिए जहां हर व्यक्ति अपने पास जो पूंजी है उसके हिसाब से काम करे, हर व्यक्ति अपने पास जो कौशल है उस स्किल के हिसाब से काम करे, अपनी क्षमता के हिसाब से काम करे, और जितनी ज्यादा पूंजी है, जितना ज्यादा क्षमता है, उतना उच्चतम लाभ प्राप्त करे, उतना धन बना सके, उतना पैसा बना सके। यही है पूंजीवाद की परिभाषा। एक ऐसी व्यवस्था जहां असीमित लाभ की संभावनाएं हों, हर व्यक्ति जितना डिजर्व करता है उतना वो प्रॉफिट पा सके, जितना पैसा है मार्केट में लगाए लाभ लेकर के जाए, जितना हुनर है मार्केट में लगाए लाभ लेकर के जाए। तो जो भी व्यवस्था ऐसा तंत्र रचती है जिसमें व्यक्ति अपनी पूंजी के हिसाब से, अपनी क्षमता के हिसाब से अधिकतम लाभ प्राप्त कर सकता है, उसी व्यवस्था को पूंजीवाद कहते हैं। पूरा का पूरी, पूरा का पूरा पूंजीवाद इसी व्यवस्था को रचने का नाम है, इसी व्यवस्था को बनाने का नाम है। अभी आगे जब इसकी विशेषताएं समझाएंगे समझ में आएगी। अर्थात ये जो पूंजीवाद है वह कहता है कि सिस्टम बनाया जाए, अधिकतम स्वतंत्रता दी जाए, व्यक्ति व्यापार करे, व्यवसाय करे और पैसा कमाए। इसलिए इस व्यवस्था में, पूरी की पूरी पूंजीवादी व्यवस्था में सरकारें हस्तक्षेप नहीं करती हैं। सरकार कहती है कि हम बार बात में मार्केट में हस्तक्षेप नहीं करेंगे। सरकार कहती है हम कानून व्यवस्था बनाएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बनाएंगे, शांति स्थापित करेंगे ताकि बाजार अच्छे तरीके से चल सके। यानी सरकार कहती है हम बाजार के अच्छे तरीके से चलने में सहयोग देंगे, बाजार पर कोई नियंत्रण नहीं रखेंगे। अर्थात हम दूसरे शब्दों में कहें तो जो सरकारें होती हैं वह बाजार की गतिविधियों पर कोई नियंत्रण नहीं रखती।
सरकारें बाजार की गतिविधियों पर कोई नियंत्रण नहीं रखती हैं। सरकारें बाजार की गतिविधियों पर इसलिए भी नियंत्रण नहीं रखती हैं क्योंकि जितने भी, अब एक बात और, हमने कहा था कि पूंजीवाद को उदारवाद कहा जाता है। पूंजीवाद को उदारवाद इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि पूंजीवादी व्यवस्था में सरकारें मार्केट को फ्री कर देती हैं। सरकारें बड़ी उदार होती हैं, वे कहती हैं बाजार अपने हिसाब से संचालित चलेगा, बाजार खुद अपनी व्यवस्था बना लेगा, हम बाजार में हस्तक्षेप नहीं करेंगे। इसलिए हम कहते हैं कि पूंजीवादी हो चाहे उदारवादी हो, इस पूंजीवाद या उदारवाद के मानने वाले जितने लोग हैं उन सबका मानना है कि जो बाजार होता है, मार्केट होता है, यह सबसे बड़ी सत्ता होता है, यह सबसे बड़ी शक्ति होता है। पूंजीवादियों का मानना है कि बाजार स्वयं अपने हित में बेहतर निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र होता है, सक्षम होता है, इसलिए सरकारों को बाजारों में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। यही है पूंजीवाद की अर्थव्यवस्था विशेषता, यानी अगर सॉरी पूंजीवाद की परिभाषा, यानी आपसे एक लाइन में पूंजीवाद की परिभाषा पूछा जाए तो याद कीजिए मेरे साथ, पूंजीवाद की परिभाषा में बात यही आती है कि पूंजीवाद एक ऐसी व्यवस्था है जहां हर व्यक्ति अपनी क्षमता के हिसाब से, अपनी पूंजी के हिसाब से काम करता है और उसी हिसाब से उच्चतम लाभ को प्राप्त करता है। बाजार की गतिविधियों पर सरकारें हस्तक्षेप नहीं करती हैं क्योंकि पूंजीवादियों का मानना है कि बाजार सबसे बड़ी सत्ता है, बाजार सक्षम है, अपने हित में बेहतर और स्वतंत्र निर्णय ले लेगा। यही पूंजीवाद की परिभाषा है। अब बात उठती है कि इस पूंजीवाद की प्रमुख विशेषताएं क्या हैं। इस पूंजीवाद की अगर प्रमुख विशेषताओं की बात करें तो पूंजीवाद की ढेर सारी विशेषताएं हैं, लेकिन चार प्रमुख विशेषताएं हैं। अगर हम पूंजीवाद की प्रमुख विशेषताओं की बात करें तो पूंजीवाद की चार विशेषताएं आती है, जिसमें पहली विशेषता है निजीकरण, दूसरी है लेसेज फेयर, तीसरी विशेषता है विकेंद्रीकरण, चौथी विशेषता है अदृश्य हाथ। इसको किसी भी क्रम में रख सकते हो, ठीक ना, कोई क्रम जरूरी नहीं है, ठीक। तो निजीकरण पहली विशेषता हो गई, लेसेज फेयर दूसरी विशेषता हो गई, इनविजिबल हैंड तीसरी विशेषता हो गई, विकेंद्रीकरण चौथी विशेषता हो गई। कुल मिला जुला करके ये चार विशेषताएं हैं। ऐसी बात नहीं है इन चारों के अलावा पूंजीवाद की अन्य विशेषता, विशेषता नहीं है, लेकिन यही चार मेन पिलर हैं, ये चार मेन खंभे हैं जिस पर पूंजीवाद खड़ा है। तो आइए थोड़ा इन चारों विशेषताओं का परिचय कर लेते हैं। तो हमारे सामने जो पहली विशेषता है निजीकरण, प्राइवेटाइजेशन, थोड़ा उस पर बात करते हैं। निजीकरण, प्राइवेटाइजेशन, थोड़ा उस पर बात करते हैं।
कि पहली विशेषता प्राइवेटाइजेशन अर्थात है क्या। पूंजीवादी व्यवस्था हमेशा निजीकरण को आगे बढ़ाती है, हमेशा प्राइवेटाइजेशन को आगे बढ़ाती है। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था कहती है कि जो उत्पादन के साधन होना चाहिए, जहां से कुछ प्रोडक्शन होना होता हो, चाहे उद्योग हो, खान हो, खनिज हो, भूमि है, ये सब प्राइवेट सेक्टर के हाथों में होनी चाहिए। सरकारों को उद्योग नहीं लगाना चाहिए, सरकारों को खनन नहीं करना चाहिए। ठीक, जितने भी उत्पादन के सेक्टर हैं उन पर मालिकाना हक प्राइवेट सेक्टर का होना चाहिए, प्राइवेट सेक्टर को आगे बढ़ना चाहिए। जहां जहां आप ऐसी विशेषता देखिएगा, इसका मतलब वह समाज, वह देश पूंजीवाद की ओर बढ़ रहा है। आप अमेरिका में जाएंगे तो मैक्सिमम प्रोडक्शन कौन करता है? प्राइवेट सेक्टर करता है। सरकारें वहां उद्योग इत्यादि नहीं लगाती। आज भारत सरकार क्या कर रही है? <coughs> अगर आज के इंडिया गवर्नमेंट की बात की जाए तो क्या कर रही है? इंडिया गवर्नमेंट तेजी से प्राइवेटाइजेशन को आगे बढ़ा रही है। क्यों? क्योंकि भारत सरकार खुद तेजी से पूंजीवाद के रास्ते पर आगे बढ़ रही है। हम बताएंगे जिस पूंजीवाद के रास्ते पर भारत सरकार आगे बढ़ रही है उसे कौन सा पूंजीवाद कहा जाता है, आगे उसकी सबकी चर्चा हो। यानी पूंजीवाद की जो पहली विशेषता है निजीकरण, अगर उसको हम समझें तो हम कह सकते हैं कि निजीकरण, पूंजीवादी व्यवस्था निजीकरण को सहयोग करती है, प्राइवेटाइजेशन को सहयोग करती है। तो आप कहोगे इस प्राइवेटाइजेशन का मतलब क्या होता है, इस प्राइवेटाइजेशन के मायने क्या होते हैं? तो प्राइवेटाइजेशन का मतलब यही होता है कि उत्पादन के जितने भी साधन होंगे, जितने भी मीन्स ऑफ प्रोडक्शन होंगे, उन सब पर जो मालिकाना हक होगा वह प्राइवेट सेक्टर का होगा, निजी क्षेत्र का होगा। इसे ही निजीकरण कहते हैं। अर्थात उद्योग हो, खनन हो, रेलवे हो, जितनी भी चीजें होंगी सरकार नहीं लगाएगी, प्राइवेट सेक्टर लगाएगा। मालिकाना हक किसका होगा? प्राइवेट सेक्टर का। यानी अर्थव्यवस्था में निजीकरण है तो इसका मतलब है कि अर्थव्यवस्था में प्राइवेट सेक्टर प्रमुख खिलाड़ी के रूप में है, वह अर्थव्यवस्था पूंजीवाद को फॉलो कर रही है। आज जब हम अपने देश में कहते हैं, हमारी सरकारें कहती हैं कि हम निजीकरण को बढ़ावा देंगे, हम प्राइवेटाइजेशन को बढ़ावा देंगे, तो इसका मतलब हमारी सरकारें पूंजीवाद को बढ़ावा देती हैं। अर्थात पूरी की पूरी Economy में जो लीडर के रूप में होगा, जो नेता के रूप में होगा, जो लीड रोल में होगा, वो कौन होगा? प्राइवेट सेक्टर होगा। जितने भी प्रकार के उद्योग हैं सबकी स्थापना कौन करेगा? तो सबकी स्थापना निजी क्षेत्र करेगा। यही होता है प्राइवेटाइजेशन का मतलब। जितने भी <coughs> खान है, खनिज है, भूमि है, जितने भी उत्पादन के साधन हैं, सब पर मालिकाना हक किसका होगा? प्राइवेट सेक्टर का होगा। यही निजीकरण कहलाता है। और यह पूंजीवाद का पहला स्तंभ है, पहली विशेषता है। यानी जहां बात पूंजीवाद की होगी, जहां कहानी पूंजीवाद की होगी, वहां अर्थव्यवस्था में लीडर के रूप में कौन होगा? अर्थव्यवस्था में लीडर के रूप में, अर्थात अर्थव्यवस्था में प्रमुख भूमिका निभाने वाला प्राइवेट सेक्टर होगा, सरकार नहीं होगी।
आप दुनिया के जितने पूंजीवादी देश हैं, यूरोप पूंजीवादी देश है देख लीजिए, अमेरिका पूंजीवादी देश है देख लीजिए, वहां जितनी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, सुई बनाने से लेकर के और मिसाइल बनाने तक की कंपनियां हैं, सब प्राइवेट कंपनियां हैं, सरकारी कंपनियां नहीं है। ब्रिटेन में ये, फ्रांस में ये, जर्मनी में ये, अमेरिका में ये, सबके सब पूंजीवादी देश हैं। सब में लीड रोल में कौन है? प्राइवेट सेक्टर लीड रोल में है। तो पहली विशेषता तो पूंजीवाद की यही हो गई कि पूंजीवाद निजीकरण को बढ़ावा देता है। निजीकरण पूंजीवाद का, कहें कि पूंजीवाद के जो चार घोड़े हैं उनमें पहला घोड़ा है निजीकरण। अब पूंजीवाद की थोड़ी दूसरी विशेषता की ओर आते हैं। पूंजीवाद की दूसरी विशेषता का नाम है लैसेज फेयर। पूंजीवाद की दूसरी विशेषता का नाम है लैसेज फेयर। आप कहोगे ये लैसेज फेयर क्या है? कहोगे गुरुजी ये तो पहली बार सुन रहे हैं। हाँ, हमारी दुनिया का शब्द भी नहीं है, यह फ्रांस का शब्द है। पूंजीवादियों के बीच यह शब्द इतना लोकप्रिय हो गया कि इसे सीधे सीधे है तो फ्रेंच शब्द, लेकिन इसे अंग्रेजी में भी स्वीकार कर लिया गया और हिंदी में भी स्वीकार कर लिया गया। तो आप एग्जाम में लिखते वक्त सीधे लैसेज फेयर जब लिखोगे तो आपका कॉपी चेक करने वाला जो बड़ा अर्थशास्त्री वो कहेगा वाह रे मेरा विद्यार्थी, वाह वाह, इसको आती है economy. उसे क्या पता है इस विद्यार्थी को economy समझाने के लिए एक मिशन ही चला दिया हमने। तो ऐसे शब्दों का प्रयोग करना है। तो पूंजीवाद की जो दूसरी विशेषता है लैसेज फेयर। तो आइए बात करते हैं लैसेज फेयर पर। तो पूंजीवाद की विशेषता जो लैसेज फेयर है, लैसेज फेयर दरअसल एक फ्रेंच शब्द है, यह फ्रांसीसी भाषा, भाषा का शब्द है। इतना लोकप्रिय हुआ कि अंग्रेजी ने भी स्वीकार किया, हिंदी ने भी स्वीकार किया। अब हम हिंदी में सीधे लैसेज फेयर लिख देते हैं, आप अपने आंसर में सीधे लैसेज फेयर लिखोगे। तो समझते हैं आखिर लैसेज फेयर क्या है। जब हम फ्रेंच में कहते हैं तो शब्द होता है लेसेस फेयर, लेकिन जब इसका अंग्रेजी हम ट्रांसलेट करते हैं तो फ्रांसीसी भाषा में जिसे लेसेस फेयर कहते हैं उसका इंग्लिश में मतलब होता है लीव अलोन। लेसेस फेयर मतलब कोई फ्रांसीसी में कहे लेसेस फेयर तो उसका अगर मान लो एक अंग्रेज आदमी खड़ा हो, ब्रिटेन का आदमी खड़ा हो, तो क्या मतलब समझेगा? लीव अलोन। और वही बगल में हमारा भारत वाला हिंदी वाला खड़ा हो तो वो क्या मतलब समझेगा? लीव एलोन का मतलब हमें अकेला छोड़ दो। आप कभी-कभी किसी दोस्त से बहुत पजल्ड हो जाते हैं, दुखी रहते हैं, तो क्या कहते हैं? यार हटाओ, हमें अकेला छोड़ दो। अगर यही बात अंग्रेजी में बोलेंगे तो क्या कहेंगे? Please leave alone. फ्रेंच में बोलेंगे तो आप कहेंगे लेसेस फेयर।
तो फिर इसका पूंजीवाद से क्या लेना देना? पूंजीवाद से क्या लेना देना? दरअसल जिसे हम फ्रेंच में लेसेस फेयर कह रहे हैं, उसे अंग्रेजी में कहते हैं लीव अलोन, और उसे हिंदी में कहते हैं हमें अकेला छोड़ दो। यहां किसी व्यक्ति की बात नहीं हो रही है, यहां जो अकेले छोड़ने की बात हो रही है वह बाजार को अकेले छोड़ने की बात। पूंजीवाद कहता है कि जो सरकारें हैं वो बाजार को अकेला छोड़ देंगी। बाजार को क्या कर देंगी? अकेला छोड़ देंगी। बाजार को अकेला छोड़ने का मतलब है सरकारें मार्केट में हस्तक्षेप नहीं करेंगी। सरकारें मार्केट में हस्तक्षेप नहीं करेंगी। और यहीं से आया फ्री मार्केट का सिद्धांत, मुक्त बाजार का सिद्धांत। पूंजीवाद क्या कहता है? मार्केट फ्री होना चाहिए, मार्केट मुक्त होना चाहिए, मार्केट में सरकारें कंट्रोल नहीं करेंगी, मार्केट में सरकारें हस्तक्षेप नहीं करेंगी, मार्केट को सरकार लेस लीव एलोन कर देंगी, अर्थात लेसेस फेयर कर देंगी। यानी पूंजीवाद कहता है कि सरकारों ध्यान से सुन लो, तुम बाजार के बाहर खड़े रह करके बाजार का सहयोग करो, तुम बाजार ऐसा करो कि कानून व्यवस्था मजबूत रहे, सड़कें मजबूत रहे, बिजली पानी की व्यवस्था मजबूत रहे, लेकिन उद्योगपति को कौन सा उत्पादन करना है, किस वस्तु का उत्पादन करना है, किस रेट पर बेचना है, यह तुम तय नहीं करोगे, यह हमेशा उत्पादन करने वाला तय करेगा। सरकारें नहीं तय करेंगी कि मार्केट प्रोडक्शन किस वस्तु का करेगा, यह हमेशा प्राइवेट सेक्टर तय करेगा। वस्तुएं कितनी प्रोडक्शन की जाएंगी यह सरकार नहीं तय करेंगी, यह जो प्रोडक्शन कर रहा है उसकी मर्जी। साथ साथ किस कीमत पर बेची जाएंगी यह भी सरकारें नहीं तय करेंगी, जो उत्पादन करता है वो जाने किस कीमत पर बेची जाएंगी। यानी सरकार दूर खड़ा होकर के बाजार को देखेगी, बाजार में हस्तक्षेप नहीं करेगी, बाजार को फ्री छोड़ देगी। इसी को कहते हैं लेसेस फेयर। और यहीं से फ्री मार्केट का सिद्धांत आया। आप लोग जो सुनते होंगे बार बार, अखबारों में पढ़ते होंगे, चर्चा में economy में सुनते होंगे कि बाजार मुक्त है, बाजार स्वतंत्र है, बाजार फ्री है। इसका, इसका मतलब वह बाजार पूंजीवादी बाजार है, क्योंकि पूंजीवाद का सिद्धांत ही है लेसेस फेयर। तो पूंजीवाद की तीसरी विशेष, दूसरी विशेषता जो लेसेस फेयर की विशेषता है ना, इसका मतलब ही यही है, इसके मायने ही यही है कि बाजार को फ्री छोड़ दिया जाए, लीव एलोन कर दिया जाए, सरकारें हस्तक्षेप ना करें। और इसी लेसेस फेयर का परिणाम है फ्री मार्केट। आज दुनिया के जितने भी देश हैं सब फ्री मार्केट की ओर बढ़ रहे हैं, क्योंकि सब अपनी economy को पूंजीवाद की ओर ले जाते हैं। अमेरिका, यूरोप, पश्चिमी देश तो पहले से ही पूंजीवादी थे, जन्म ही वहीं हुआ था। तो दूसरी विशेषता आप लोगों ने समझ लिया, लेसेज फेयर। अब आप लोग सोच रहे होंगे आखिर यह पूंजीवाद बाजारों को अकेला क्यों छोड़ना चाहता है?
पूंजीवाद बार बार क्यों कहता है कि बाजारों की तरफ से खड़ा होकर के पूंजीवादी क्यों कहते हैं कि लीव एलोन लेसेस फेयर, बाजारों को फ्री छोड़ दीजिए, क्यों कहते हैं? आखिर इसकी वजह क्या है? बाजारों की स्वतंत्रता से इन पूंजीवादियों का आखिर इतना लगाव क्यों है कि पूंजीवादी किसी भी कीमत पर बाजार में हस्तक्षेप पसंद नहीं करते हैं, इसीलिए पूंजीवादियों को उदारवादी कहा गया। पूरी की पूरी पूंजीवादी व्यवस्था बाजार में हस्तक्षेप की इजाजत नहीं देती है, इसीलिए पूंजीवादी व्यवस्था को उदारवादी व्यवस्था कहा जाता है। किसी भी कीमत पर बाजार पर कोई नियंत्रण नहीं होगा, और जब किसी भी कीमत पर बाजार पर नियंत्रण नहीं होगा तो वो उदारवाद कहलाएगा, पूंजीवाद कहलाएगा। तो यहां एक यक्ष प्रश्न तो खड़ा होता है कि आखिर पूंजीवाद बाजार को फ्री क्यों चाहते हैं? पूंजीवादियों का कहना है कि जब बाजार फ्री होगा तो मुक्त प्रतिस्पर्धा होगी। पूंजीवाद कहते हैं कि जब बाजार फ्री होगा तो बाजार में मुक्त प्रतिस्पर्धा होगी। जैसे हमने एक एग्जाम्पल लिया है, एग्जाम्पल इसलिए लिया है कि आपके थोड़ा करीब का एग्जाम्पल है। मान लीजिए मार्केट में दो फोन है, एक एप्पल का हो, एक एप्पल हो, एप्पल का फोन हो और एक सैमसंग का फोन हो। यह हम एग्जाम्पल से आपको समझाना चाहते हैं, ठीक। इन दो, जब बाजार को फ्री छोड़ दोगे तो इन दोनों में मुक्त प्रतिस्पर्धा होगी। प्रतिस्पर्धा इस बात की होगी कि आखिर कौन अच्छा फोन बना सकता है। दोनों आपस में प्रतिस्पर्धा करेंगे कि नहीं करेंगे कि कौन अच्छा फोन बना सकता है, कौन सस्ता फोन बना सकता है, ये दोनों इस बात में प्रतिस्पर्धा करेंगे, कंपटीशन करेंगे कि नहीं करेंगे? करेंगे। अब सवाल उठता है ये दोनों आपस में प्रतिस्पर्धा क्यों करेंगे भाई? एप्पल बार बार अपनी क्वालिटी बढ़ाने की प्रतिस्पर्धा क्यों करेगा? सैमसंग बार बार अपनी क्वालिटी बढ़ाने के लिए काम क्यों करेगा? दोनों आपस में एक दूसरे से प्रतिस्पर्धा क्यों करेंगे? और प्रतिस्पर्धा वो वाली नहीं, मार पिटाई नहीं करेंगे, अपने भीतर क्वालिटी बढ़ाने की, नए नए फीचर लाने की कोशिश करेंगे। आजकल आप लोग गौर से देखते होगी, होइएगा, बाजार में कोई बाइक आई, छह महीने चली, उसके बाद उसी कंपनी की नई बाइक आ जाती है नए फीचर के साथ, उसके छह महीने बाद फिर कुछ बाइक कुछ अन्य फीचर के साथ आ जाती है। कोई भी बाइक बनाने वाली ऑटोमोबाइल कंपनी अब अपने एक समान फीचर की बाइक को छह आठ महीने नहीं रखती है, एक साल बाद उसके मॉडल में कुछ ना कुछ बदल देंगे। कारें आती हैं, एक कंपनी ने एक कार लाया, जो फीचर लाई दूसरी कंपनी वाली थोड़ा अपडेट करके उससे बेहतर फीचर लाने की कोशिश, तीसरी वाली पुनः इसको अपडेट करेगी। टेलीविजन देख लीजिए, अपडेट होते रहते हैं।
आपके मोबाइल फोन देख लीजिए, कहते हैं ना उसमें वो बढ़िया आ गया है, मार्केट में नया आ गया है, वो अधिक चलता है, ये है, वो अधिक अच्छा फोटो खींचता है। मोबाइल देख लीजिए, आप कपड़े देख लीजिए, नित नए नए कपड़ों के ब्रांड आते हैं। कॉस्मेटिक्स देख लीजिए, नित नए नए कॉस्मेटिक्स के ब्रांड। आप खाने में देख लीजिए, नित नए नए खाने में आते हैं। आप डॉक्टर जो दवाइयाँ करता है तो आप छह महीने तक ये दवाई लिखेगा, अगले उसी बीमारी में छह महीने बाद जाओगे तो कोई दूसरी नई दवाई लिख देगा, क्योंकि दवाइयों का नया ब्रांड आ गया। ये सब नया क्यों आ रहा है? क्योंकि जितनी कंपनियां हैं सब में प्रतिस्पर्धा हो रही है, और प्रतिस्पर्धा की इस बात की हो रही है कि कौन अच्छा बना सकता है, कौन सस्ता बना सकता है। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि ये इतना कंपटीशन क्यों करते हैं। अरे भैया, ये प्रतिस्पर्धा सिर्फ इसलिए बेचते हैं क्योंकि सबको अधिक से अधिक अपना सामान बेचना है और सबको अधिक से अधिक लाभ कमाना है। अंतिम बात तो लाभ की ही होगी, अंतिम बात तो प्रॉफिट की ही होगी। सबको अधिक से अधिक अपना सामान बेचना है, सबको अधिक से अधिक अपना लाभ कमाना है। और जब सबको अधिक से अधिक अपना सामान बेचना है, सबको अधिक से अधिक अपना लाभ कमाना है, तो इस बात के लिए कंपनियां अपने यहां ढेर सारा रिसर्च तो करेंगी ही करेंगी, उपभोक्ता को भी फायदा होगा, क्योंकि सबसे सस्ती और अच्छी वस्तुएं अंततः उपभोक्ता को ही तो मिलेगी। 1990 के दौर में अपने घर में अपने पापा मम्मी से पूछिएगा, ब्लैक एंड व्हाइट का टेलीविजन इतना बड़ा आता था, आठ नौ हजार में 1990 में आता था। आज दो हजार रुपये में कोई ब्लैक एंड व्हाइट टेलीविजन नहीं पूछता है। अब तो तीन हजार रुपये में छोटा सा कलर में टेलीविजन आ जाता है। क्यों आया? क्योंकि उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद मार्केट जब खोला गया, भारत धीरे धीरे पूंजीवाद के रास्ते पर आया, तो ढेर सारी कंपनी आई। सब सब कंपनियों ने देखा अरे भारत में टेलीविजन अभी एक गांव में एक ही दो घर में पहुंचा है, हमें हर घर में ही नहीं पहुंचाना है, हर घर के हर बेडरूम में पहुंचा देना है। और ये तब पहुंचेगा जब अच्छा भी हो, सस्ता भी हो। जो अच्छा बनाएगा, जो सस्ता बनाएगा, उसी का टेलीविजन लोग ज़्यादा खरीदेंगे, उसी की मोबाइल फोन लोग ज़्यादा खरीदेंगे। तो सब कंपनियों में प्रतिस्पर्धा हो गई। और इस प्रतिस्पर्धा की वजह थी कि जिसका अच्छा रहेगा, अच्छे के साथ थोड़ा सस्ता रहेगा, उसका ज़्यादा बिकेगा, उसको ज़्यादा लाभ मिलेगा। तो अंततः फायदा उपभोक्ता को भी होता है। कहते हैं कि पूंजीवाद उपभोक्ताओं को उपभोक्ता कंज्यूमर जस्टिस प्रदान करता है, उपभोक्ता न्याय प्रदान करता है। उपभोक्ता न्याय का मतलब क्या है? उपभोक्ता न्याय का मतलब यही है कि जब आप बाजार में खड़े हो, अगर आपके पॉकेट में एक हजार रुपया है और एक हजार रुपये के आप कुछ भी खरीदना चाहते हो, मान लो आप खाना खाना चाहते हो कि चलो एक हजार रुपये है उसका हम खाना खाएंगे, तो आपके सामने खाने की सौ वैरायटी होनी चाहिए, जो चाहो वो खा लो।
अगर खाने की दो ही प्रकार के रेस्टोरेंट हैं तो आपकी मजबूरी होनी चाहिए, हो जाएगी किसी दो में से किसी के यहाँ खाना है। यह कंज्यूमर जस्टिस नहीं है। अगर आप एक हजार रुपया लेकर के कपड़े खरीदने चाहते हो कि चलो आपको एक टी शर्ट खरीदना है एक हजार रुपये में, तो आपके सामने मार्केट में सौ पचास, सौ, दो सौ टी शर्ट के ब्रांड होना चाहिए, जो चाहो वो खरीद लो, जो पसंद आएगा वो खरीद लोगे। लेकिन जब टी शर्ट के दो ही ब्रांड होंगे तो उन्हीं दो में से किसी एक को आपको पेमेंट करना है, अर्थात उपभोक्ता के साथ न्याय नहीं हो रहा है। तो पूंजीवाद में फायदा उपभोक्ता को भी होता है, लेकिन ये जो पूंजीवादी हैं जो आपस में प्रतिस्पर्धा कर रहे हैं, वह इसलिए नहीं प्रतिस्पर्धा कर रहे हैं कि उसे उपभोक्ता को फायदा पहुंचाना है, वह इसलिए प्रतिस्पर्धा कर रहे हैं कि उन्हें अधिकतम लाभ पहुंचाना है। हां, इस प्रक्रिया में उपभोक्ता को भी फायदा हो जाता है, देश की अर्थव्यवस्था को भी फायदा हो जाता है। इसीलिए पूंजीवादी हमेशा कहते हैं कि लेसेस फेयर होना चाहिए, मार्केट में मुक्त प्रतिस्पर्धा होनी चाहिए। पूंजीवादी कहते हैं कि जब लेसेस फेयर होगा, पूंजीवादियों का कहना है कि जब लेसेस फेयर होगा, बाजार को अकेला छोड़ दिया जाएगा, सरकारें बाजार में हस्तक्षेप नहीं करेंगी, तो बाजार में हर उद्योगपति अधिकतम लाभ कमाने के लिए, मैक्सिमम लाभ कमाने के लिए, अधिकतम लाभ कमाने के लिए वह प्रतिस्पर्धा करेगा। प्रतिस्पर्धा इस बात की होगी कि किसकी वस्तुएं कितनी अच्छी हैं, किसकी वस्तुएं कितनी सस्ती हैं। केंद्र में उसके लाभ है, लेकिन वह अपने लाभ के साथ काम करते हुए उपभोक्ता को भी लाभ दिलवा देगा, पूरी की पूरी अर्थव्यवस्था को भी लाभ दिलवा देगा। इसलिए पूंजीवाद चिल्ला चिल्ला के कहता है, चीख चीख के कहता है, नारों में कहता है, मुहावरों में कहता है, स्लोगनों में कहता है, laissez faire, laissez faire, laissez faire. तो दूसरी विशेषता है लेसेस फेयर। अब इसी लेसेस फेयर से पूंजीवाद की तीसरी विशेषता हम आपको समझाते हैं, वो है, उस तीसरी विशेषता को कहते हैं इनविजिबल हैंड, अदृश्य हाथ। तो पूंजीवाद की तीसरी विशेषता है इनविजिबल हैंड, अदृश्य हाथ। ठीक, क्या है भाई, क्या है अदृश्य हाथ? अगर आपने लेसेस फेयर समझ लिया है तो अदृश्य हाथ तुरंत समझ जाए। समझाता हूं। हमने क्या देखा अभी पहले कि यहां दो व्यवसायियों के बीच, एप्पल और सैमसंग के बीच क्या हो रही है, प्रतिस्पर्धा हो रही है। ठीक, यानी दो व्यवसायियों के बीच अपने अपने उत्पादों को बेहतर बनाने के लिए प्रतिस्पर्धा, स्वतंत्र प्रतिस्पर्धा हो रही है।
हो रही है भैया स्वतंत्र प्रतिस्पर्धा। पूंजीवाद में बाजार में दो व्यवसायियों के बीच जो स्वतंत्र प्रतिस्पर्धा हो रही है, इसी प्रतिस्पर्धा को पूंजीवाद के जनक ने, पूंजीवाद के पितामह एडम स्मिथ ने मुक्त बाजार का इनविजिबल हैंड कहा था, फ्री मार्केट का इनविजिबल हैंड कहा था, मुक्त बाजार का अदृश्य हाथ कहा था। ठीक कह रहा है एडम स्मिथ कि जो बाजारों में व्यापारियों के बीच अधिकतम लाभ कमाने के लिए जो मुक्त प्रतिस्पर्धा हो रही है, आपस में आगे बढ़ने के लिए, अधिक से अधिक पैसा कमाने के लिए जो व्यापारी आपस में प्रतिस्पर्धा कर रहे हैं, यह और कुछ नहीं, यही तो फ्री मार्केट का इंडिविजुअल हैंड है, फ्री मार्केट का अदृश्य हाथ है। तो आप कहोगे आखिर इसे एडम स्मिथ ने इंडिविजुअल हैंड नाम क्यों दिया, इसे एडम स्मिथ ने अदृश्य हाथ नाम क्यों दिया? कोई तो वजह हो रही होगी कि एडम स्मिथ इंडिविजुअल हैंड कह रहा है। अदृश्य हाथ का मतलब क्या होता है? यह एक मुहावरा है। जब किसी व्यक्ति का हमारे पीठ पर हाथ होता है, यूं कहिए कोई व्यक्ति हमें सहयोग कर रहा है, लेकिन वह हमें बता के सहयोग नहीं कर रहा है, न चाहते हुए भी सहयोग कर दे रहा है, तो हम कह देते हैं कि उस व्यक्ति का हम पर अदृश्य हाथ है, अदृश्य सहयोग कहते हैं ना। एडम स्मिथ की भाषा में थोड़ी बात करते हैं। एडम स्मिथ जब कह रहा है कि जो स्वतंत्र प्रतिस्पर्धा हो रही है, एडम स्मिथ कह रहा है कि दो व्यवसायियों के बीच अपने उत्पादों को बेहतर बनाने के लिए जो स्वतंत्र प्रतिस्पर्धा हो रही है, इसी को एडम, एडम स्मिथ कह रहा है कि यह फ्री मार्केट का इंडिविजुअल हैंड है, यह मुक्त बाजार का अदृश्य हाथ है। तो आपके दिमाग में, आपके जेहन में सवाल कौंधा होगा कि एडम स्मिथ ने इसे इंडिविजुअल हैंड क्यों कहा। दरअसल एडम स्मिथ ने इसे इंडिविजुअल हैंड, इसे अदृश्य हाथ इसलिए कहा क्योंकि जो व्यापारी हैं, जो उद्योगपति हैं, इस व्यापारी और उद्योगपतियों से कोई यह नहीं कह रहा है कि वे अपने उद्योग और व्यापार में नई प्रौद्योगिकी लाएं, न्यू टेक्नोलॉजी। कोई कह नहीं रहा है कि आप अपने उद्योग और व्यापार में न्यू टेक्नोलॉजी लाओ। कोई यह नहीं कह रहा है कि अपने उत्पाद की गुणवत्ता बढ़ाओ, कोई कह नहीं रहा है। लेकिन व्यापारी अपने अपने उद्योग में, अपने अपने व्यापार में नई प्रौद्योगिकी ला रहा है, अपने वस्तुओं की गुणवत्ता बढ़ा रहा है। एडम स्मिथ कह रहे हैं कि यह व्यापारी खुद अपने लाभ के लिए कर रहा है, उसे समाज समाज से कोई लेना देना नहीं है।
उसे समाज उमाज से कोई लेना देना नहीं है। वह जो न्यू टेक्नोलॉजी ला रहा है, अपने उत्पाद की गुणवत्ता बढ़ा रहा है, वह इसीलिए ला रहा है कि भैया उसका सामान ज्यादा बिकेगा, उसको ज्यादा लाभ लेगा। इस व्यापारी को देश दुनिया समाज से कोई लेना देना नहीं है। यह जो व्यापारी है यह सिर्फ और सिर्फ अत्यधिक लाभ चाहता है और इस अत्यधिक लाभ के लिए अपनी उत्पाद की गुणवत्ता बढ़ाना चाहता है, क्योंकि वो जानता है कि जितना उत्पाद की गुणवत्ता बढ़ेगी उतनी उसकी बिक्री होगी, उसे लाभ होगा। ऐसे में व्यापारी उत्पाद की गुणवत्ता बढ़ाने के लिए नई प्रौद्योगिकी लाएगा, नई नई टेक्नोलॉजी लाएगा और नई टेक्नोलॉजी लाने के लिए हमेशा रिसर्च और इनोवेशन पर काम करेगा। इसलिए आप देखते होंगे कि जो बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं वह अपनी रिसर्च टीम रखती है। गूगल अपना रिसर्च टीम रखता है, फेसबुक अपना रिसर्च टीम रखता है, यूट्यूब अपना रिसर्च टीम रखता है, अमेजन अपना रिसर्च टीम रखता है, टाटा की अपनी रिसर्च टीम है, अंबानी की अपनी रिसर्च टीम है, लार्सन एंड टर्बो की अपनी रिसर्च टीम है। दुनिया में जितनी कंपनियां हैं सब कंपनियां अपनी एक रिसर्च टीम रखती हैं। वो निरंतर रिसर्च करवाती रहती हैं ताकि अपनी अपनी कंपनी में नई टेक्नोलॉजी लाएं, ताकि हमारे सामान की गुणवत्ता बिके, ताकि हमें अधिक से अधिक लाभ हो। यानी व्यापारी समाज उमाज के लिए काम नहीं करता है, वो काम करता है अत्यधिक लाभ के लिए। और अत्यधिक लाभ तभी होगा जब उसके सामान की गुणवत्ता बढ़ेगी। इस सामान की गुणवत्ता बढ़ाने के लिए हमेशा नई प्रौद्योगिकी लाएगा, हमेशा अच्छे इंजीनियर लाएगा, हमेशा बेहतर मार्केटिंग करने वालों को लाएगा। वो कहेगा एकदम बीटेक जाएगा, आईआईटी में एकदम कैंपस सिलेक्शन कर लेगा, आईआईएम जाएगा कैंपस सिलेक्शन कर लेगा। वो नई प्रौद्योगिकी पर काम करेगा, नई इंजीनियरिंग पर काम करेगा, बेहतर मार्केटिंग पर काम करेगा। क्यों? क्योंकि उसे अत्यधिक लाभ चाहिए, प्रॉफिट चाहिए। वो इसलिए नहीं काम कर रहा है कि समाज को लाभ हो, देश को लाभ, नहीं, वो अपने लाभ के लिए काम कर रहा है। लेकिन इस काम तो वो कर रहा है अपने लाभ के लिए, लेकिन न चाहते हुए भी वह समाज को भी फायदे दे दे रहा है। चूंकि वह काम अपने लाभ के लिए कर रहा है, लेकिन न चाहते हुए भी समाज को भी लाभ दे दे रहा है। वो चाह नहीं रहा, उसका उद्देश्य नहीं है समाज को लाभ देना, अपने आप को लाभ देना है। लेकिन अपने आप को लाभ देने की प्रक्रिया में वह समाज को भी लाभ पहुंचा रहा है। इसलिए एडम स्मिथ कहता है इनविजिबल हैंड। वह समाज को आगे बढ़ाने के लिए काम नहीं कर रहा है, वो काम कर रहा है अपने को आगे बढ़ाने के लिए, लेकिन इस काम से समाज भी आगे बढ़ रहा है, समाज को भी फायदा हो रहा है। तो उसके इसी प्रयास को एडम स्मिथ कहता है इनविजिबल हैंड। एडम स्मिथ कहता है कि व्यापारियों के बीच जो प्रतिस्पर्धा हो रही है, फ्री मार्केट में जो कंपटीशन हो रहा है, वह तो इसलिए हो रहा है कि हर व्यापारी आगे बढ़ना चाहता है, लेकिन हर व्यापारी आगे बढ़ने के चक्कर में जो रिसर्च पर काम कर रहा है, जो इनोवेशन पर काम कर रहा है, जो टेक्नोलॉजी पर काम कर रहा है, जो बेहतर उत्पादन पर काम कर रहा है, जो गुणवत्ता पर काम कर रहा है, जो मार्केटिंग पर काम कर रहा है, इससे समाज को भी फायदा मिल जा रहा है, इससे अर्थव्यवस्था को भी फायदा मिल जा रहा है, इससे देश को भी फायदा मिल जा रहा है। इसलिए एडम स्मिथ कह रहा है कि जो फ्री मार्केट में व्यापारियों के मध्य मुक्त प्रतिस्पर्धा है, जो करते अपने लाभ के लिए है, लेकिन देश और समाज को भी लाभ पहुंचा दे रहे हैं। इसलिए एडम स्मिथ कहता है कि ये जो फ्री मार्केट में जो व्यापारियों के मध्य प्रतिस्पर्धा है ना, यह एक प्रकार का इनविजिबल हैंड है। कैसे इनविजिबल हैंड है थोड़ा समझाते हैं। यानी हमने ये समझा कि देखिए यहां व्यापारी अपने लाभ के लिए सब कुछ कर रहा है, प्रौद्योगिकी ला रहा है, इंजीनियर ला रहा है, बेहतर मार्केटिंग करने वालों को ला रहा है, लेकिन ये सब कर रहा है अपने लिए, वो समाज के लिए नहीं कर रहा, अपने लिए कर रहा है। लेकिन इससे अंततः समाज को भी फायदा मिलेगा। कैसे समाज को फायदा मिलेगा तो बताता हूं भैया। जब वो नई टेक्नोलॉजी लाएगा, नई मार्केटिंग टीम लगाएगा, बेहतर प्रोडक्शन करेगा, तो ढेर सारे इंजीनियर को लोगों को नौकरी मिलेगी ना, ढेर सारे मजदूरों को नौकरी मिलेगी ना, ढेर सारे मार्केटिंग के लोगों को नौकरी मिलेगी ना। यानी अधिक से अधिक लोगों को क्या मिलेगा? रोजगार मिलेगा, नौकरियां मिलेगी। और जब अधिक से अधिक लोगों को रोजगार मिलेगा, नौकरियां मिलेगी, तो पैसा इन लोगों के पास पहुंचेगा। और जब पैसा इन लोगों के पास पहुंचेगा तो इनकी खरीदारी क्षमता बढ़ेगी, इनकी परचेजिंग पावर बढ़ेगी। और जब इनकी परचेजिंग पावर बढ़ेगी तो मार्केट में एक डिमांड उत्पन्न होगी। और जब मार्केट में डिमांड उत्पन्न होगी तो मार्केट में अन्य व्यवसायों को भी क्या मिलेगा? बल मिलेगा। यानी मार्केट में ढेर सारे अन्य व्यवसायों को भी बल मिलेगा। अगर किसी के पास नौकरी मिल जाती है, तनख्वाह अच्छी मिलने लगती है, क्यों उसकी खरीदारी क्षमता बढ़ जाती है। वो एक जोड़ी जूते की जगह कई जोड़ी जूते पहनने लगता है, कई जोड़े कपड़े पहनने लगता है, वो कॉस्मेटिक्स पर खर्च करने लगता है, वो रहन सहन पर खर्च करने लगता है। तो इन वस्तुओं की भी तो डिमांड बढ़ती है। अब वो कहेगा हम बढ़िया घर बनवाएंगे, उसमें एसी वेसी लगवाएंगे, फ्रिज व्रिज खरीदेंगे, फिर कहेगा हम गाड़ी खरीदेंगे, फिर कहेगा थोड़ा सा अपने बंगले के बाहर फूल वूल लगा लेते हैं तो माली को भी काम मिल जाएगा, नर्सरी वाले को भी रोजगार मिले जाएगा, क्योंकि उस वक्त की परचेजिंग पावर बढ़ गई।
तो अन्य व्यवसाय को भी क्या हो जाता है, बूस्टअप मिल जाता है। साथ ही साथ लोग देखते हैं कि अरे जिनके पास अधिक कौशल है उन्हें बेहतर नौकरी मिल रही है, बेहतर पैसा मिल रहा है, तो लोग बेहतर आय के लिए, बेहतर नौकरियों के लिए खुद को स्किल करेंगे। लड़का आईआईटी क्यों जाता है, क्यों जाता है भाई, आईआईएम क्यों जाता है, रिसर्च पर क्यों काम करता है? क्योंकि वो जानता है कि हम बेहतर इंजीनियर हो जाएंगे, बेहतर मैनेजमेंट से हो जाएंगे तो हमको प्राइवेट में नौकरी मिलेगी, तनख्वाह अधिक। आप लोग सिविल सर्विसेज की पढ़ाई क्यों कर रहे हो? सिविल सर्विसेज की पढ़ाई करना, जैसे पुराने जमाने में साधु सन्यासी तपस्या प्राप्त, तपस्या करके ईश्वर को प्राप्त कर लेते थे, उससे कम नहीं है। बड़ा धैर्य और बड़ा श्रम चाहिए। जो भी विद्यार्थी तैयारी कर रहे हैं, झोंक दिया है उन्होंने अपनी जवानी को। ढेर सारे अभावों के बीच में पढ़ रहे हैं, ढेर सारे विद्यार्थी समाज के तानों के बीच में पढ़ रहे हैं, ढेर सारे अपनी पढ़ाई करने के लिए पार्ट टाइम काम कर रहे हैं। ढेर सारे लोग ऐसी विपरीत परिस्थितियों में पढ़ रहे हैं, लिख रहे हैं, Economy पढ़ रहे हैं, पॉलिटी पढ़ रहे हैं, हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, ज्योग्राफी पढ़ रहे हैं, कि उनकी परिस्थितियां उन्हें इजाजत नहीं देती है, फिर भी वो लड़ रहे हैं। अरे यही तो तपस्वी हैं इस युग के। क्यों? क्योंकि सिविल सर्विसेज में आप जब सेलेक्ट होते हैं तुरंत आपकी इनकम बढ़ जाती है, आपकी गरिमा बढ़ जाती है, आपका सम्मान बन-, बढ़ जाता है, आप व्यक्ति से संस्थान बन जाते हो, आप इस राष्ट्र की संपत्ति बन जाते हो। भारत की गौरव, गौरवमयी सिविल सर्विसेज का हिस्सा बनना स्वर्ग में जगह पाने से कम नहीं होता। इसलिए कहावत कही जाती है, स्वर्ग देखना है तो मरना पड़ेगा। यह तैयारी भी हर दिन मरने के ही समान हो। इसलिए कभी पीड़ाएं हद से आगे बढ़ जाए, दुख हद से आगे बढ़ जाए, यातनाएं हद से आगे बढ़ जाए, तो मेरे विद्यार्थियों परेशान मत होना, घबराना मत। याद रखना, वेदना में एक शक्ति होती है जो दृष्टि देती है, यातना में रहने वाला ही दृष्टा होता है। आज आप यातनाओं का वर्णन कर रहे हो तो कल आप इस समाज को मार्गदर्शन करोगे, कल यह समाज आपसे प्रेरणा लेगा, आपकी कहानियां सुनाएगा।
इसलिए थकना मत, थमना मत। बाकी पढ़ाने के लिए हम हैं, pw है, आप पढ़ो तो सही। तो बात वही निकल करके आई कि एडम स्मिथ कहता है कि बाजार में काम तो लोग अपने लाभ के लिए करेंगे, व्यापारी सिर्फ और सिर्फ अपने लाभ के लिए करेगा, लेकिन अपने लाभ के लिए काम करने के लिए, अपने प्रोडक्ट की क्वालिटी बढ़ाने के लिए वह जो इनोवेशन करेगा, रिसर्च करेगा, मार्केटिंग करेगा, उत्पादन बढ़ाएगा, इससे लोगों को नौकरियां मिलेंगी, रोजगार बढ़ेगा, खरीदारी क्षमता बढ़ेगी, अन्य व्यवसायों को बल मिलेगा। लोग देखेंगे कि अधिक स्किल वालों के लिए बेहतर, अधिक स्किल वालों को को ज्यादा तनख्वाह मिल रही है, ज्यादा पैसा मिल रहा है, तो अधिक आय के लिए, बेहतर नौकरियों के लिए लोग अपने आप को स्किल करेंगे। इससे अंततः समाज में कौशलयुक्त लोगों की, स्किल पर्सन की संख्या बढ़ेगी। एक ऐसा समाज की ओर बढ़ेंगे जहां हम ज्यादा से ज्यादा स्किल्ड लोग होंगे। और एक समाज के लिए इससे अच्छा क्या चाहिए कि उसमें स्किल्ड लोग हों। साथ ही साथ जब लोगों की आय बढ़ेगी तो वे लोग शिक्षा पर, स्वास्थ्य पर और जीवन की गुणवत्ता पर, क्वालिटी ऑफ लाइफ पर भी खर्च करेंगे और इससे अंततः समाज का ही तो विकास होगा, समाज का ही तो विकास होगा। यानी उस व्यापारी ने काम किया अपने विकास के लिए, उस उद्योगपति ने काम किया अपने विकास के लिए, लेकिन अंततः न चाहते हुए भी समाज का विकास हुआ। इसीलिए एडम स्मिथ कहता है कि व्यापारियों के अपने अधिकतम लाभ की चाहत में जो मुक्त प्रतिस्पर्धा होती है उससे फायदा समाज को भी होता है। इसलिए व्यापारियों के बीच जो मुक्त प्रतिस्पर्धा हो रही है यह समाज के लिए इंडिविजुअल हैंड का काम करती है। इसीलिए इस पूरी प्रक्रिया को एडम स्मिथ ने फ्री मार्केट का इंडिविजुअल हैंड कहा। और अंततः एडम स्मिथ कहता है कि समाज के लाभ के लिए यह अच्छा है कि लोग खुद के लाभ के लिए काम करें। जब लोग खुद के लाभ के लिए काम करेंगे तो समाज के विकास के लिए इंडिविजुअल हैंड बन जाएंगे। तो यही है तीसरी विशेषता फ्री मार्केट का इंडिविजुअल हैंड। यही है तीसरी विशेषता फ्री मार्केट का इंडिविजुअल हैंड। यहां जो हम पूंजीवाद को पढ़ा रहे हैं वह आर्थिक विचारधारा के रूप में पढ़ा रहे हैं। पूंजीवाद एक राजनीतिक विचारधारा भी है, लेकिन जो पूंजीवाद राजनीतिक विचारधारा है उसकी मां है आर्थिक विचारधारा, उसकी मां है आर्थिक विचारधारा। मूल रूप से पूंजीवाद एक आर्थिक दर्शन है। इसी आर्थिक दर्शन को धरातल पर उतारने के लिए जिस पॉलिटिकल सिस्टम की जरूरत पड़ी उसे पूंजीवादी राजनीतिक व्यवस्था कहा। तो पूंजीवाद की ये विशेषताएं तो हो गई। अब पूंजीवाद की थोड़ी अन्य विश-, अगली विशेषता पर चर्चा करते हैं, चौथी विशेषता पर। पूंजीवाद की चौथी विशेषता है जिसे हम कहते हैं विकेंद्रीकरण, डिसेंट्रलाइजेशन।
पूंजीवाद में इस विकेंद्रीकरण शब्द के मायने क्या है? इस विकेंद्रीकरण शब्द का क्या से निकालता है जब पूंजीवादी व्यवस्था के चश्मे से इसे देखते हैं? तो जब हम पूंजीवादी व्यवस्था के चश्मे से इस विकेंद्रीकरण को देखते हैं तो हमें दिखता क्या है कि पूंजीवादी व्यवस्था में हर किसी को आजादी है कि अपना व्यवसाय, अपना उद्योग शुरू कर ले। आपके पास पैसा है, आइए अपना बिजनेस सेटअप कीजिए। और ये जो व्यवसाय होते हैं पूरे के पूरी तरह से विकेंद्रित करते होते हैं, अर्थात देश में सरकारों के बीच कोई ऐसी केंद्रीय नियंत्रणकारी संस्था नहीं होती है जो सभी व्यवसायों पर नियंत्रण रखे। पूंजीवादी व्यवस्था में हर व्यवसाय एक दूसरे से स्वतंत्र प्रतिस्पर्धा करते हैं, इसी को कहा गया पूंजीवाद का विकेंद्रीकरण। देश में कहीं भी उद्योग लगाइए, आप लगाइए, अपना बिजनेस कीजिए, व्यवसाय कीजिए, कोई आपसे सरकार ये नहीं मजबूर कर सकती यहां नहीं यहां लगाओ, ऐसे नहीं ऐसे करो, इतने में नहीं इतने में बेचो। कोई केंद्रीकरण, केंद्रीय स्तर पर नियंत्रण करने वाली संस्था नहीं होती है पूंजीवाद में जो सब पर नियंत्रण करे। हर व्यवसाय एक दूसरे से स्वतंत्र, अपने आप में स्वतंत्र इकाई होता है और स्वतंत्र रूप से फलता फूलता है। यही पूंजीवाद की चौथी विशेषता है जिसे विकेंद्रीकरण कहते हैं। ये तो हो गई चौथी विशेषता। अब कहोगे इस पूंजीवाद के लाभ क्या है? पूंजीवाद के लाभ क्या है? पूंजीवाद के जो लाभ हैं ये सब एडम स्मिथ ने अपनी किताब में प्रयोग किया है, फाइनेंशियल ट्रिगर। एडम स्मिथ ने किया है। अब आज के संदर्भ में इसकी बात करें, पूंजीवाद के लाभ क्या है। पूंजीवादी व्यवस्था का जो मूल तत्व है ना, आप पूंजीवाद के लाख आलोचक हो ये सही है, लेकिन यह तो सच है पूरी दुनिया में जितनी विचारधाराएं, आर्थिक विचारधाराएं आई आधुनिक काल में, सबने पूंजीवाद से लड़ाई लड़ी और पूंजीवाद ने अंततः सबको हरा दिया। पूंजीवाद विजेता हो गया। साम्यवाद, समाजवाद हम सब पढ़ेंगे, देखेंगे कैसे पूंजीवाद ने सबको हरा दिया। जो देश अपने आप को घोर समाजवादी कहते थे वे भी आज पूंजीवाद के रास्ते पर चल गए। रूस अपने आप को घोर साम्यवादी समाजवादी देश कहता था, वो भी पूंजीवाद के रास्ते पर चल गया। चीन जो कहता था वो भी पूंजीवाद के रास्ते पर चल गया। पूरी की पूरी आर्थिक प्रणाली उसकी पूंजीवाद पर हो गई है। वो कौन सी चीज है भाई इस पूंजीवाद में कि इतना आकर्षण देता है कि इसके रथ को कोई रोक ही नहीं पा रहा है? तो पूंजीवाद में एक बहुत बड़ी चीज है।
पूंजीवाद एक फाइनेंशियल ट्रिगर उपलब्ध कराता है। फाइनेंशियल ट्रिगर, ट्रिगर शब्द आता है, जो लोग बंदूक चलाते हैं नहीं कहते हैं ट्रिगर से दबाए गोली कितनी स्पीड से भगी। तो ट्रिगर का मतलब होता है वह कोई भी चीज जो आपको स्पीड बढ़ा दे। ट्रिगर दबाए गोली स्पीड से निकली। ट्रिगर का मतलब होता है कोई चीज जो आपको एकदम गति दे दे। फाइनेंशियल ट्रिगर का मतलब होता है वित्तीय गति दे दे। पूंजीवाद की जो सबसे बड़ी विशेषता है वो यही है कि यह फाइनेंशियल ट्रिगर देता है। पूंजीवाद हर आदमी को कहता है कि या तो आपके पास पैसा हो या तो आपके पास कौशल हो, आओ इस व्यवस्था में अपना स्किल दिखाओ तो, हुनर दिखाओ तो हम इतनी स्पीड से आपकी वित्तीय ताकत बढ़ाएंगे कि देखने वाले की आंखें चौंधिया जाए। आप देखो ना, अभी हमारा इंडिया जब से तेजी से पूंजीवाद की ओर बढ़ा है, आप ढेर सारे स्टार्टअप की कहानी सुनते होंगे, ढेर सारे उद्यमियों की कहानी सुनते होंगे, ढेर सारे युवा लोगों की कहानी सुनते होंगे। आज ही मैं एक अखबार में पढ़ रहा था कि जेप्टो इंडिया में यूनिकॉर्न बनने की ओर चला है। क्या था भैया? पता चला 25-25, 30-30 साल, 35-35 साल के लोग युवा उद्यमी आ रहे हैं, अपने भीतर कोई हुनर लेकर के आ रहे हैं, स्किल लेकर के आ रहे हैं, प्रयोग कर रहे हैं, स्टार्टअप शुरू कर रहे हैं। जब वो शुरू कर रहे हैं तो कुछ ही नहीं है सड़क पर। आप 4 साल बाद देखोगे तो पता चला 1000 करोड़, 2000 करोड़, 5000 करोड़ के टर्नओवर वाले लोग। यह कहां से आए? क्योंकि व्यवस्था पूंजीवाद। पूंजीवाद एक फाइनेंशियल ट्रिगर तो उपलब्ध कराता है कि आप इनोवेशन लेकर के आइए, नई चीज लेकर के आइए, कोई भी नई चीज जो बाजार में लेकर आइए, नया उत्पाद लेकर के आइए या उत्पाद को बेचने की नई तकनीकी लेकर के आइए, कुछ भी नया इनोवेशन लेकर के आइए, हम आपको एक फाइनेंशियल ट्रिगर देंगे, यानी एकदम वित्तीय रूप से बहुत तेज आगे बढ़ा देंगे। पूंजीवाद की मूल आत्मा जो है वो यही है कि पूंजीवाद एक फाइनेंशियल ट्रिगर देता है और इस फाइनेंशियल ट्रिगर की वजह से इनोवेशन बढ़ता है। लोग समझते हैं कि हमें काम अपने स्किल पर करना है, हमें अपने काम इनोवेटिव आइडिया पर करना है। आप सोचो ना, आज के 30 साल पहले सोच सकते थे कि आईआईटी से कोई 22 साल का, 21 साल का लड़का निकला, कोई बढ़िया ऐप, मोबाइल ऐप बना दिया, कोई बढ़िया सॉफ्टवेयर बना दिया, पता चला किसी कंपनी ने दो सौ उनहत्तर करोड़ के पैकेज में उसे ले लिया। आम हो गया है 2 करोड़ 4 करोड़ का पैकेज, ऐसे आम हो गया है। यह हम 1970 के भारत में कल्पना नहीं कर सकते थे, लेकिन 2023 के भारत का एक सच है, यह बहुत बड़ा सच है। और 2030 और 2035 के भारत का सच होगा कि ढेर सारे युवा, भले ही वो झुग्गियों से आए हो, झोपड़ियों से आए हो, गांव से आए हैं, खेत से आए हैं, खलिहान से आए हैं, ऐसे युवा की कहानी हर जुबान पर रहेगी।
आया था शहर हवाई चप्पल पहन करके, गांव गया अपने चार्टर प्लेन से पांच साल बाद, क्योंकि हमारी अर्थव्यवस्था पूंजीवाद की। और मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूं यह कहानी हमारे विद्यार्थियों की कहानी जरूर बने, ये कहानी हमारे विद्यार्थियों की कहानी जरूर बने, हमारे बच्चों की कहानी जरूर बने, हमारी बच्चियों की कहानी जरूर बने, क्योंकि पढ़ने के लिए हमारे बच्चों से ज्यादा हमारी बच्चियां संघर्ष कर रही हैं, हमारी बेटियां संघर्ष कर रही हैं। ढेर सारी बेटियां हैं जिनके पास इतने संसाधन नहीं है, जो गांव में बैठ करके, गर्मी में बैठ करके खाना पकाते हुए हो, हो चूल्हे के पास मोबाइल फोन रख करके Economy का हमारा वीडियो देखता, देखती हैं। मैं ऐसी बेटियों को जानता हूं और ऐसी बेटियों को मैं बार-बार सलाम भी करता हूं। लेकिन रुकना नहीं, थकना नहीं, थमना नहीं, भरोसा है मेरा, एक दिन आपकी कहानी सुनाएंगे लोग, आपका उदाहरण देंगे लोग। तो कुछ पूंजीवाद भी यही कहता है कि आप कहीं हो, हुनर तो लेकर के आओ, इनोवेशन तो लेकर के आओ, आइडिया तो लेकर के आओ, विचार तो लेकर के आओ, सौ दो सौ करोड़, पांच सौ करोड़, हजार करोड़ में आपको हम पहुंचा देंगे। फाइनेंशियल ट्रिगर इस सिस्टम में है। चूंकि इनोवेशन लाएंगे तो पैसा कमाएंगे, तो ढेर सारे लोग पैसा कमाने के लिए इनोवेशन पर रिसर्च किए और इसी इनोवेशन की वजह से आप देखते होंगे विज्ञान और प्रौद्योगिकी का पिछले सौ सालों में जितना विकास हुआ उतना पिछले हजारों सालों में नहीं हुआ। मानव के विकास की अगर ऐसे लिस्ट बनाई जाए तो पिछले सौ साल को किनारे रख दो और उसके बाद जब से मानव है तब से का इतिहास ले, ले उठा दो तो ये सौ साल का इतिहास उसकी त-, भारी पड़ जाएगा उसके आप आज तक के अस्तित्व। मानव चांद पर, मंगल पर, बुध पर इसी सौ साल में पहुंचा। सौ साल पहले तो घोड़े हाथी से ही चलता था, आज बुलेट ट्रेन है, फरारी है, रेंज रोवर है, हेलीकॉप्टर है, प्लेन है। आखिर इस हुआ क्या? इस पूंजीवाद के आने से विज्ञान और प्रौद्योगिकी का इतना तेज विकास क्यों हुआ? इसलिए आप देखते होंगे कि जितने पूंजीवाद देश हैं वो साइंस एंड टेक्नोलॉजी में बहुत आगे हैं। आखिर क्या रिश्ता है इस पूंजीवाद का साइंस एंड टेक के डेवलपमेंट से? रिश्ता है। पूंजीवाद में जो सबसे बड़ी विशेषता है कि पूंजीवाद कहता है कि मेरे पास फाइनेंशियल ट्रिगर है, मैं तुमको पैसा कमवा सकता हूं, बस कुछ नई चीज लाओ जो बिके। वो नई चीज, नया खोज होगा, नया आविष्कार होगा, नई आइडिया होगा, कुछ भी होगा जो बिके।
तो अधिक पैसा कमाने के लिए, अधिक लाभ कमाने के लिए ढेर सारे लोगों ने इनोवेशन पर काम किया, आइडिया पर काम किया, रिसर्च डेवलपमेंट पर काम किया। और यही वजह है कि पिछले सौ साल में साइंस और टेक का जितना विकास हुआ उतना पिछले हजारों सालों में नहीं हुआ। और ये पूंजीवाद की सबसे बड़ी उपलब्धि है। अगर हम आंकड़ों में गरीबी की बात करें तो <clears throat> गरीबी पिछले पचास वर्षों में गरीबी दुनिया भर में कम हुई है, है कम हुई है। शिक्षा की बात करें तो शिक्षा का स्तर बढ़ा है, सबकी पहुंच में शिक्षा आई है, इसमें कोई संशय नहीं है, कोई संदेह नहीं है। स्वास्थ्य की बात करें तो मेडिकल व्यवसाय में जितनी भी मेडिकल व्यवसाय की कंपनियां हैं वो क्या चाहती हैं? अधिक लाभ चाहती हैं। और अधिक लाभ के चक्कर में क्या हुआ कि ढेर सारे प्रकार की स्वास्थ्य सेवाएं आई, स्वास्थ्य सेवाएं बेहतर हुई। कोरोना की वैक्सीन एक साल में बन गई, क्यों बन गई? क्योंकि दुनिया भर की मेडिकल कंपनियां जी जान से लग गई। वे जानती थी कि कोरोना आया है, हर व्यक्ति की वैक्सीन की जरूरत होगी। जो कंपनी सबसे पहले बना देगी, सबसे बेहतर बना देगी, उसका माल सबसे ज़्यादा बिकेगा और सबसे ज़्यादा फायदा कमाएगी। यानी कोरोना की कंपनियों ने कोरोना वैक्सीन इसलिए नहीं बनाया कि सबका वैक्सीनेशन हो जाए, इसलिए बनाया कि उसको प्रॉफिट चाहिए था। लेकिन अंततः लाभ हमें आपसे मिला, हमें आपको मिला। उन्होंने लाभ कमाया तो हमें भी सुरक्षा चक्र मिला। तो जो आप देखते हो कि मेडिकल व्यवसाय में ढेर सारी दवाइयां आ गई हैं, ढेर सारे सर्जरी के प्रकार आ गए, ढेर सारे चेकअप के प्रकार आ गए। कभी एक्सरे बहुत बड़ी चीज होती थी, एक्सरे से अल्ट्रासाउंड आया, एमआरआई आ गया। अब किसी कंपनी ने एमआरआई पर रिसर्च क्यों किया होगा? क्योंकि जानते थे एमआरआई मशीन बनाएंगे तो ढेर सारा मशीन बिकेगा, खूब पैसा कमाएंगे, खूब डॉलर में आएगा। लेकिन उससे हमें भी तो सुविधा मिली, हम भी जा रहे हैं तो हमारे भी रोगों की पहचान और निदान तो बेहतर हो रही। तो मेडिकल व्यवसाय भी बढ़ा, स्वास्थ्य भी व्यवसाय। अगर हम क्वालिटी ऑफ लाइफ कहें, जीवन की गुणवत्ता कहें, तो जीवन के जीवन जीने के बेहतर साधन आज समाज में उपलब्ध हुए हैं। लोगों को जीवन की गुणवत्ता मिली है। टेलीविजन, फ्रिज, एसी, जितनी प्रकार की ये गाड़ियां, जितने प्रकार के सैकड़ों प्रकार के खान पान, हर क्षेत्र में हजारों प्रकार की वैरायटी उपलब्ध है। क्यों है? क्योंकि पूंजीवाद कहता था नई चीज लाओ बिकेगी। इस बिकने के लाभ में उसने ढेर सारा काम किया, लोगों के पास बेहतर जीवन की गुणवत्ता पहुंची। अगर उपभोक्ता के नजरिए से देखा जाए तो उपभोक्ता को भी फायदा हुआ है, क्योंकि उपभोक्ता को बाजार में अधिक विकल्प मिले। आज पैसा लेकर के जाओ तो सैकड़ों प्रकार के ऑप्शन हैं। और सबसे बड़ी चीज, सबसे बड़ी चीज, पूंजीवाद भविष्य की उम्मीद देख दे है। पूंजीवाद की जो सबसे बड़ी ताकत है कि उसके पास भविष्य की उम्मीद है।
पूंजीवाद हर किसी को सपने दिखाता है कि आप ऊपर पहुंच सकते हैं, और यह पूंजीवाद की सबसे बड़ी ताकत है। हम कहते हैं ना कि इस दुनिया में जो सबसे बेहतर चीज हो सकती है, जो आप किसी को दे सकते हैं, वो क्या हो सकती है? तो अरे भैया, वो होती है उम्मीद। वो समाज जिंदा है जो सपने देखने देता है, वो देश जिंदा है जो सपने देखने देता है, वह व्यक्ति जिंदा है जो लोगों को सपने देखने देता है। याद रखिएगा, जो समाज अपने युवाओं को आकांक्षा न दे, उम्मीद न दे, उड़ान भरने के हौसले न दे, उसे मरा हुआ समाज कहते हैं। और मरा हुआ समाज मरे हुए नागरिक पैदा करता है, मरे हुए। हर व्यवस्था का पहला और आखिरी दायित्व है कि वह युवाओं को यह उम्मीद दे कि तुम श्रम करो, हम ऐसा तंत्र देंगे कि तुम्हारा भविष्य बेहतर होगा, तुम्हारे सपने सच होंगे। हर जिंदा आदमी का यह फर्ज है और हर जिंदा व्यवस्था का यह फर्ज है। व्यवस्था चाहे समाज की हो, चाहे राष्ट्र की हो, चाहे पूरी दुनिया की हो, हर व्यवस्था का यह फर्ज है कि वह युवाओं को भविष्य को उम्मीद दे, उम्मीद तोड़े ना। आपसे जितने लोग भी टकराए, याद रखना, जो आपकी उम्मीद तोड़ता है वो मरा हुआ आदमी है, और जो आपकी उम्मीद को बल देता है वह जिंदा आदमी। पूंजीवाद से दुनिया की जितनी विचारधाराएं टकराई, सब टकरा करके चूर हो गई। और वह इसलिए चूर हो गई कि पूंजीवाद सबको यह उम्मीद दिखाता है कि आप ऊपर पहुंच सकते हैं, कुछ नया आइडिया तो लाइए, कुछ नया विचार तो लाइए, कुछ नया इनोवेशन तो लाइए, आप ऊपर पहुंच सकते हैं। ये पूंजीवाद की सबसे बड़ी ताकत है। अब ये तो रही पूंजीवाद की विशेषता, लेकिन पूंजीवाद के कुछ नकारात्मक पक्ष भी हैं, कुछ कमियां भी हैं। आइए पूंजीवाद के इस नकारात्मक पक्षों की बात करते हैं। आज की दुनिया में पूंजीवाद के जो नकारात्मक पक्ष सामने आए हैं उन सब पर चर्चा करें। पूंजीवाद का जो सबसे बड़ा नकारात्मक पक्ष है वो एकाधिकार, मोनोपोलीज। आप लोगों ने गौर से देखा होगा कि बड़ी कंपनियां अक्सर छोटी कंपनियों को खरीद लेती हैं। बड़ी मछली छोटी कहावत है बाजार में, बड़ी मछली छोटी मछली का विलय निकल जाती। तो भैया जब बड़ी कंपनियां छोटी कंपनियां को खरीद ही ले रहे हैं, आपने यह भी देखा है कि दो व्यवसाय आपस में विलय कर जाते हैं।
इससे मार्केट में क्या हो जाती है, एक ही कंपनी की मोनोपोली हो जाती है। और जब एक ही कंपनी की मोनोपोली हो जाती है तो मार्केट से स्वतंत्र प्रतिस्पर्धा समाप्त हो जाती है। यानी पूंजीवाद जिस स्वतंत्र प्रतिस्पर्धा के नारे देता है, एडम स्मिथ ने फ्री मार्केट के सिद्धांत की ढोल नगाड़े बजाए थे, व्यवहार में तो वैसा कुछ गड़बड़ हो रहा है। बड़ी कंपनियां छोटी कंपनियों को खरीद ले रही हैं। आपने देखा होगा कि फेसबुक ने व्हाट्सएप को खरीद लिया। आज अगर वर्चुअल दुनिया में देखा जाए तो गूगल का जलवा है। झूठ मूठ लोग कहते हैं कि वर्चुअल दुनिया फ्री है, नहीं फ्री है। व्यवहारिकता में पूरी की पूरी वर्चुअल दुनिया में गूगल का वर्चस्व है। यूट्यूब गूगल का, एंड्रॉइड गूगल का, गूगल पे गूगल का, गूगल शॉपिंग गूगल की, गूगल मैप गूगल का, सब तो गूगल का है। यानी हम कह सकते हैं कि वर्चुअल दुनिया में गूगल की मोनोपोली है। तो फिर फ्री मार्केट कहां गया? इसका मतलब कागज पर जो पूंजीवाद कह रहा है धरातल पर वैसा उतर नहीं रहा है, वैसा नहीं है। और यही पूंजीवाद का नकारात्मक पक्ष है कि धरातल पर स्वतंत्र प्रतिस्पर्धा नहीं होती है, बड़ी बड़ी कंपनियों का एकाधिकार हो जाता है। भारत के संदर्भ में देखिए, जियो का उदाहरण मैं बता रहा हूं। भारत के टेलीकॉम सेक्टर में जियो की तकरीबन मोनोपोली होती जा रही है। अर्थात निष्कर्ष इस बात के निकला कि कहने के लिए तो प्रतिस्पर्धा है, पर वास्तव में ऐसा नहीं है, वास्तव में फ्री मार्केट नहीं है। यह पूंजीवाद का नकारात्मक पक्ष है पहला। पूंजीवाद का दूसरा नकारात्मक पक्ष है गरीबी। थोड़ी देर पहले हमने बड़ी खुश होकर के कहा कि पूंजीवाद फाइनेंशियल ट्रिगर उपलब्ध कराता है, कहा ना? लेकिन पूंजीवाद फाइनेंशियल ट्रिगर किसको उपलब्ध कराता है? उसके पास जिसके पास धन हो, या उसके पास जिसके पास हुनर हो, स्किल हो, उसी के पास, उसी को तो फाइनेंशियल ट्रिगर उपलब्ध कराता है ना भैया, सबको तो नहीं उपलब्ध कराता है। यानी पूंजीवाद आपको तरक्की के रास्ते पर ले जाएगा, यह सच है, लेकिन दूसरा सच भी उतना ही विद्रुप है कि पूंजीवाद सबको तरक्की के पथ पर नहीं ले जाता है। पूंजीवाद उसको तरक्की के पथ पर ले जाता है, या तो उसके पास पहले से पैसा हो, या उसके पास कोई बड़ा हुनर हो, या तो व्यक्ति आईआईटी में पढ़ा हो, बड़े कॉलेज में पढ़ा हो, रिसर्च इंस्टीट्यूट से आया हो।
यानी पूंजीवाद में पैसे वाले लोग ही आगे बढ़ सकते हैं। भैया पहले से पैसा है तो व्यवसाय कर लेंगे, और जिसके पास पैसा है वही तो अपने बच्चों की शिक्षा पर, स्वास्थ्य पर, हुनर पर खर्च करेगा। पूंजीवाद कहता है दो ही चीज मुझे चाहिए, या तो संपत्ति लेकर के आओ अपनी कंपनी डाल दो, या हुनर लेकर के आओ उस कंपनी में काम करो, और इन दोनों के लिए पैसा चाहिए भाई। यानी पूंजीवादी व्यवस्था में उस व्यक्ति के लिए जगह है जो धनवान हो, हुनरवान हो। सवाल उठता है जो गरीब लोग हैं वे न तो शिक्षा पर बेहतर खर्च कर सकते हैं, न ही स्वास्थ्य पर बेहतर खर्च कर सकते हैं, न ही उनके पास संपत्ति होती है कि निवेश करेंगे, तो फिर इस पूंजीवाद में गरीब की क्या जगह होगी? तो पूंजीवाद में गरीब व्यक्ति और गरीब होता जाता है। पूंजीवाद में गरीब व्यक्ति और गरीब होता जाता है। पूंजीवाद फाइनेंशियल ट्रिगर उपलब्ध कराता है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ अमीरों को, गरीबों को नहीं। इसलिए आप देखते होंगे कि पूंजीवादी दुनिया में अमीर और गरीब के बीच की खाई बढ़ती जा रही है। बड़े बड़े धन्ना सेठों की संपत्तियों में दिन दुना रात चौगुना तिगुना वृद्धि होती जा रही है। गरीब वैसे ही सड़क किनारे कूड़े की जिंदगी जी रहा था, आज भी जी रहा है। जब अखबार पढ़ते हुए आप लोग पढ़ते हो कि फला उद्योगपति की संपत्ति में 3 गुना वृद्धि हुई, 70,000 करोड़ से वो 280,000 करोड़ पर पहुंच गए, और तुरंत सर फेंकते हो तो देखते हो चाय की टपरी वाला तो पिछले 50 साल से ऐसे ही स्थिति में है। तो मन में एक सवाल उठता है, ये कौन सी व्यवस्था है? ये व्यवस्था पूंजीवाद है। अमीर का बच्चा जाएगा, ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज में पढ़ लेगा, बड़ी बड़ी डिग्रियां लाएगा, बड़े बड़े रिसर्च डेवलपमेंट करेगा, पता चला वो 30 साल का हो जाएगा, अपना चार्टर प्लेन खरीद के घूम रहा है, वो रेंज रोवर और मर्सिडीज खरीद के घूम रहा, बड़े बड़े पार्टियां कर रहा, आलीशान होटलों में रह रहा है, जिंदगी की बल्ले बल्ले। उसी उम्र का उससे ज्यादा श्रम करने वाला व्यक्ति का पिता साइकिल बनाता था, बेटा भी साइकिल बना रहा है। क्यों? क्योंकि पूंजीवाद ने जो फाइनेंशियल ट्रिगर उपलब्ध कराया वो सिर्फ अमीर के बच्चे को उपलब्ध कराया, गरीब गरीब के बच्चे को नहीं उपलब्ध। इसलिए पूंजीवादी दुनिया का जो सबसे काला पक्ष है वो ये है, पूंजीवाद का फाइनेंशियल ट्रिगर गरीबों के लिए नहीं है, गरीब और गरीब होता जाता है, आर्थिक खाइयां बढ़ती जाती है। यह पूंजीवाद का दूसरा नकारात्मक पक्ष है।
और जब गरीब और गरीब होता जाएगा, अमीर और अमीर होता जाएगा, तो असमानता तो बढ़ेगी। पूंजीवाद का घोड़ा जैसे जैसे आगे बढ़ा वैसे वैसे दुनिया में असमानता बढ़ी है। दुनिया असमानताओं की दुनिया में तब्दील हो चुकी है। एक कवि ने लिखा है एक जगह, तुम्हारे फाइलों में गांव का मौसम गुलाबी है, मगर ये आंकड़े झूठे, ये दावे किताबी हैं, ये सच है। नोएडा के किसी फाइव स्टार होटल में, गुड़गांव के किसी बड़े मॉल में बैठ करके जब हम कहते हैं, फेसबुक पर देखते हैं, वाह वाह आह आह, ग्रामीण जीवन कितना अच्छा है, सच्चा सुख और आनंद तो यही है। तो मैं अक्सर उन लोगों से कहता हूं, एक बार गेहूं की कटाई में गांव चले जाना, फिर पता चल जाए। एक बार धान की रोपाई में चले जाना, फिर पता चले। फेसबुक में जो तुम्हें तस्वीरें दिखती हैं, उन तस्वीरों के पीछे बड़ी पीड़ाएं हैं, तुम नहीं समझोगे, क्योंकि तुम जिस व्यवस्था में हो, तुम्हारे पास संपत्ति थी तो तुम्हारे परिवार के लोगों ने तुम पर ज्यादा निवेश किया और पूंजीवाद ने तुम्हें फाइनेंशियल ट्रिगर उपलब्ध कराया, गरीबों को नहीं उपलब्ध। इसलिए आप देखते होंगे कि उन्नीस सौ इक्यानवे के, के बाद दुनिया में पूंजीवाद का घोड़ा और तेजी से बढ़ा। भारत जैसे देश जो पूंजीवादी व्यवस्था के विरोधी थे वो भी पूंजीवाद के रास्ते पर चल पड़े। चीन तो उन्नीस सौ अठहत्तर में चल पड़ा, रूस के विघटन के बाद रूस भी चल पड़ा। पूरी दुनिया में पूंजीवाद तेजी से आगे बढ़ा। इक्यानवे माइलस्टोन है जहां जिसके बाद निजीकरण वैश्वीकरण बढ़ा है, और निजीकरण वैश्वीकरण ही पूंजीवाद है। और हम देखते हैं कि इक्यानवे के बाद क्या बताते हैं कि असमानता बढ़ी है, थोड़ी बड़ी बढ़ी है। आंकड़े मैं बता रहा हूं, आज दुनिया में एक परसेंट लोगों के पास दुनिया का बयासी परसेंट पैसा है। जी हां, सुनिए, गौर से सुनिए, दुनिया के एक परसेंट लोगों के पास दुनिया का बयासी परसेंट पैसा है। शेष अठारह परसेंट पैसे में इस दुनिया के निन्यानवे परसेंट लोग हैं। इतनी बड़ी असमानता ही इस दुनिया का सच है, इतनी भयावह असमानता ही इस दुनिया का सच है। और इस असमानता का कारण यह पूंजीवादी व्यवस्था ही है, क्योंकि इस व्यवस्था के मूल में ही है अमीर और अमीर बनेगा, गरीब और गरीब बनेगा। इस व्यवस्था के मूल में, व्यवस्था के मूल में।
अमीर और अमीर बनेगा, गरीब और गरीब बनेगा। साथ साथ पूंजीवाद का जो सबसे बड़ा नुक्स नकारात्मक पक्ष है, जो पूंजीवाद ने इस दुनिया को दिया है, पूंजीवाद ने इस दुनिया को ऐसे मुहाने पर ला करके खड़ा कर दिया है कि मन में यही भाव उठते हैं, ये दुनिया अगर मिल भी जाए तो क्या है, ये झूठों सवालों जवाबों की दुनिया, ये दुनिया अगर मिल भी जाए तो क्या है, मिल भी जाए ये दुनिया तो क्या मिलेगी, जहरीली हवाएं सांस लेते हैं, जहरीला पानी, बंजर होती हमारी धरती, नालों में तब्दील हो गई हमारी नदियां। ये जो पर्यावरण का संकट खड़ा है ना, इसका सिर्फ और सिर्फ जिम्मेदार पूंजीवाद है। आज दुनिया जिस क्लाइमेट चेंज, जलवायु परिवर्तन के मुहाने पर खड़ी है, इसके लिए एक व्यक्ति, एक सॉरी, एक विचार जो जिम्मेदार है वह पूंजीवाद है। क्योंकि पूंजीवाद कहता है कि अधिकतम लाभ, मैक्सिमम प्रॉफिट, और इस प्रॉफिट के लिए संसाधनों का जितना चाहिए दोहन कर लीजिए, यह पूंजीवाद का विचार है। और पूंजीवाद के इसी विचार के कारण जितनी पूंजीवादी कंपनियों हैं, सबने अपने अपने लाभ के लिए हमारे जल संसाधनों का दोहन किया, हमारे जंगलों का दोहन किया, जमीन का दोहन किया, वायु का दोहन किया, और आज हमारे जल, जंगल, जमीन सब संकट में है। और याद रखिएगा, अगर जल, जंगल, जमीन, वायु संकट में है तो मानव का अस्तित्व भी सुरक्षित नहीं रहेगा, मानव भी संकट में रहेगा। और आज मानव समाज अपने जीवन के सबसे बड़े संकट के मुहाने पर आकर के खड़ा हो, सबसे बड़े संकट के मुहाने पर खड़ा हो गया है। और यह संकट है उसके अस्तित्व का संकट, और इसके लिए सिर्फ और सिर्फ पूंजीवाद जिम्मेदार है। पिछले 100 वर्षों में जब से पूंजीवाद की यात्रा शुरू हुई, पर्यावरण का जितना नुकसान हुआ उतना पिछले 2000 सालों में नहीं हुआ है। आंकड़े हैं, 2000 साल में जितना नहीं नुकसान हुआ उतना 100 साल में इस पूंजीवाद ने अकेले कर दिया। तो पर्यावरण को नुकसान भी उसका एक नकारात्मक पक्ष है। साथ ही साथ पूंजीवाद ने समाज को भी बड़ी नुकसान पहुंचाया है। समाज के सोच और समाज के चिंतन पर पूंजीवाद ने सीधे प्रहार किया है। पूंजीवाद ने समाज के मूल्य और समाज की चेतना को ध्वस्त करके रख दिया है।
सच तो यह है, इस पूंजीवाद ने समाज को एक गिरोह में तब्दील कर दिया है। जिसे आप समाज कहते हो, गौर से देखोगे तो वह एक गिरोह में बदला हो। वो गिरोह है समाज नहीं, गिरोह है। बहुत नुकसान पहुंचाया इस समाज को। इस कहोगे कैसे? तो दरअसल इस पूंजीवाद में, इस पूंजीवादी व्यवस्था में जितनी कंपनियां हैं वे सब काम करती हैं किसके लिए? लाभ के लिए। और लाभ के लिए कंपनियां सहारा लेती हैं विज्ञापन का। विज्ञापन क्या है, कभी गौर से सोचिएगा आप लोग। विज्ञापन ने तो अर्थव्यवस्था के मूल सिद्धांत को ही बदल दिया। अर्थव्यवस्था का मूल सिद्धांत कहता था डिमांड होगी तो सप्लाई होगी। भाई आप तो उसी चीज को ना खरीदोगे जिसकी डिमांड रहेगी। पूंजीवाद ने कहा कि आप उस चीज को भी खरीदोगे जिसकी डिमांड आपको नहीं होगी। लोगों ने कहा कैसे कैसे हो सकता है? पूंजीवाद ने कहा हम आपकी मन स्थिति बदल देंगे। कैसे? पूंजीवाद ने कहा कि हम आपके ब्रेन पर अटैक करेंगे, हम आपके दिमाग पर अटैक करेंगे। पूंजीवाद ने कहा, लोगों ने कहा कैसे अटैक करोगे? पूंजीवाद ने कहा एड से, विज्ञापन से अटैक करेंगे। सुबह से शाम तक चलते फिरते उठते बैठते इतना विज्ञापन लेकर के जाएंगे कि आपके पूरे दिमाग को हमारा विज्ञापन कंट्रोल कर लेगा। गूगल खोलिए, एक दो देखिए ऐड आ गया। फेसबुक खोलिए ऐड आ गया। टेलीविजन खोलिए ऐड आ गया। यूट्यूब खोलिए ऐड आ गया। अखबार खोलिए ऐड दिख रहा है। मैगजीन खोलिए ऐड दिख रहा है। बाहर जाइए बड़ी बड़ी दुकानें दिख रही हैं, सब पर बोर्ड दिख रहा है, पोल देखिए, खंबे देखिए, सब कुछ ऐड दिख रहा है। आज का मानव विज्ञापनों के प्रहार के बीच जी रहा मानव है। गौर से देखिएगा, आपके चारों तरफ सिर्फ ऐड का प्रहार हो रहा है और इस विज्ञापनों के चलते आपकी मनस्थिति पूरी तरह बदल चुकी है। आप उन समस्त वस्तुओं को खरीद रहे हो जिसकी आपको जरूरत नहीं है। ठंडा मतलब कोका कोला, तो बाकी सब गर्म है। जो दुकान पर जाओगे कोल्ड ड्रिंक्स देना। किसी भी सांवले आदमी को गोरे होने की कोई वजह नहीं है। मनुष्य की पहचान उसके सुंदरता उंदरता से नहीं होती है, उसके कर्म से होती है। मैंने आज तक कभी क्रीम व्रीम नहीं लगाया, तुम आदमी नहीं हूं मैं। लेकिन हर सांवला आदमी गोरा होने के लिए परेशान है, क्योंकि बड़े बड़े होर्डिंग लगा दिए, फेयर एंड लवली लगाइए, खिले निखरे नजर आइए। आखिर हर सांवला आदमी गोरा होने के लिए क्यों परेशान है? क्योंकि पूंजीवाद ने विज्ञापन डाला, और विज्ञापन में क्या डाला कि अच्छा आदमी कौन? जो सुंदर हो।
सुंदर कौन? जो गोरा हो। वाह रे दुनिया, वाह रे दुनिया। अच्छा आदमी अब अपने आचरण से अच्छा नहीं हो रहा है। अच्छा आदमी वो नहीं है जो सत्य बोलता हो, ईमानदार हो, समाज देश के लिए काम करता हो। अच्छा आदमी वो है जो एकदम सूटेड बूटेड, एकदम प्लास्टिक के गुड्डे गुड्डियों जैसा दिखता है। अब अच्छा आदमी कौन है? जो सुंदर है। तो सुंदर दिखने के लिए आदमी क्या करेगा? दुनिया भर का बाल कटवाएगा, शैम्पू लगाएगा, दुनिया भर का क्रीम पाउडर पोतेगा, दुनिया भर के तरह तरह के कपड़े पहनेगा, दुनिया भर के जूते पहनेगा। डिमांड क्रिएट हो गई। पूंजीवाद कहता है अब बेटा हम सामान तुमसे बेचेंगे, तुम कमाओगे और हमारा माल खरीदोगे, काम खत्म। पूरी जिंदगी कोल्हू के बैल की तरह पिसोगे, सिर्फ हमारा माल खरीद। पूंजीवाद ने क्या किया है? अपने विज्ञापनों के माध्यम से पूरे समाज की मनस्थिति को बदल दिया है। और सबसे बुरा जो समाज वो किया वो महिलाओं के साथ किया। महिला स्त्री तो पूंजीवाद की दुनिया में देह बन के रह गई, जो इस प्रकृति की जननी है, जिसके दम पर पूरी प्रकृति खड़ी है, पूंजीवादियों ने इसे देह बना दिया। आप कभी गौर से टेलीविजन पर देखना, टूथपेस्ट का भी ऐड करने आ रही है तो क्या आ रही है? छोटी कपड़े पहने कोई लड़की आ रही है। कार का भी ऐड करने आ रहा है तो कौन आ रहा है? छोटी कपड़े पहने कोई लड़की आ रही है। कलेजा फट के रह जाता है जब मैं उस विज्ञापन को देखता हूं कि कॉलेज में पढ़ने लड़का जा रहा है, ऐसे कुछ डीओ वो मार ले रहा है, और जो कॉलेज में जा रहा है सारी लड़कियां उसके पीछे भाग रही है। लड़की अच्छी कौन? जो स्लिम ट्रिम हो, सुंदर हो, गोरी हो। अरे बेटी अच्छी तब होती है जब वो पढ़ती है, लिखती है, लड़ती है। मुझे डॉक्टर बनती बेटियां अच्छी लगती हैं, इंजीनियर बनती बेटियां अच्छी लगती हैं, व्यवसाय करती बेटियां अच्छी लगती हैं, खेती किसानी करती बेटियां अच्छी लगती हैं, कलेक्टर बनते बेटियां अच्छी लगती हैं, सांसद विधायक बनते, मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री करते बनते बेटियां अच्छी लगती हैं, अपना स्टार्टअप इनोवेशन करते बेटियां अच्छी लगती हैं। ये रैम पर चलते हुए बेटियां अच्छी नहीं लगती। लेकिन आप गौर से देखना, वो हर विज्ञापन जो लड़कियों के भी काम का नहीं, पुरुष का विज्ञापन है, कार का विज्ञापन है, लेकिन बगल में एक छोटे कपड़े पहने हुए लड़की खड़ी है।
मुद्दा ये नहीं है, छोटे कपड़े बड़े कपड़ों से नहीं है, यह हर लड़की का अधिकार है वो क्या पहने, ये वो तय करेगी। ये सिर्फ और सिर्फ कौन तय तय करेगा? वो लड़की तय करेगी और कोई तय नहीं करेगा। लेकिन सवाल है कि पूंजीवाद ने क्या कर दिया है, विज्ञापनों को लोगों तक पहुंचाने के लिए स्त्री को देह बना दिया और इससे सर्वाधिक नुकसान स्त्री का ही हुआ। उसने अपने दिमाग पर कम काम करके देह पर ज्यादा काम करना शुरू कर दिया। उससे समाज, उससे दो चार महिल, महिलाओं का तो फायदा हुआ, कोई मॉडल बन गया, कोई हीरोइन बन गया, कोई एक्टर बन गया, उनका तो फायदा हुआ, पैसे कमा लिए, उनका तो व्यवसाय है। लेकिन लाखों करोड़ों लड़कियां का नुकसान हो गया क्योंकि उन्होंने अपने स्किल पर काम नहीं किया, अपने हुनर पर काम नहीं किया, अपनी पढ़ाई लिखाई पर काम नहीं किया। सारा ऊर्जा फोकस हो गया उनके देह पर, और जब वो बाजार में काम ढूंढने गई तो काम नहीं मिला। एक व्यक्ति ने लिखा है, किसी अच्छे कवि ने लिखा है कि खुले खुले बदन पर साबुन का झाग हो गई औरत, पान पराग हो गई, पान पराग हो गई। यही नुकसान किया है पूंजीवाद, समाज का सबसे बड़ा नुकसान किया है, हमारी महिलाओं को दिग्भ्रमित कर दिया है। कैसे किया? क्योंकि विज्ञापनों ने मन स्थिति को बदल दिया। विज्ञापनों के चलते, पूंजीवादी विज्ञापनों के चलते समाज में एल्कोहल लेने वालों की संख्या बढ़ गई, तंबाकू लेने वालों की संख्या बढ़ गई, कॉस्मेटिक्स पर पैसा करने वालों की संख्या बढ़ गई। सिनेमा में क्यों दिखाया जाता है कि जो कोई सक्सेस होगा शैंपेन की बोतल खोलेगा, और जो कोई दुखी होगा तो भी शराब ही पिएगा। यानी आप खुश होंगे तो भी शराब ही पिएंगे, दुखी होंगे तो भी शराब पिएंगे। अरे भैया, मानव जीवन में यही दो तो होता है, या तो खुश है या तो दुख है। यानी हम आदमी शराब पिएगा तो एल्कोहल बिकेगा, खूब बिक रहा है, टोबैको प्रोडक्ट खूब बिक रहा है, कॉस्मेटिक्स खूब बिक रहा है, मिल क्या रहा है इनके बदले? फास्ट फूड को की कोई जरूरत नहीं है, कोई जरूरत नहीं है फास्ट फूड की। लेकिन टेलीविजन पर ऐड दे दे करके, ऐड दे दे करके फास्ट फूड का इतना प्रचार कर दिया कि हर बच्चा फास्ट फूड, छोटा सा बच्चा उससे पूछो कि बेटा क्या खाओगे, कहेगा मैं दी खाऊंगा, तो तलाते हुए बोलता है ना मैं दी खाऊंगा। इसके परिणाम क्या हो रहे हैं? अरे परिणाम हो रहा है मोटापा, परिणाम हो रहा है कैंसर। तो पूंजीवाद ने समाज की मनस्थिति को बदल दिया।
ये पूंजीवाद का नकारात्मक पक्ष है। इतना ही नहीं, पूंजीवाद से एक्चुअल में लोकतंत्र को भी खतरा है। पूंजीवाद कहता कुछ और है, करता कुछ और है। पूंजीवाद कहता है कि हम लोकतंत्र के साथ रहते हैं। पूंजीवाद हमेशा लोकतंत्र की अपील करता है, पूंजीवाद हमेशा लोकतंत्र को बढ़ाने की बात करता है। इसलिए जितने पूंजीवादी देश हैं उतने लोकतांत्रिक देश भी हैं। अमेरिका पूंजी सबसे बड़ा पूंजीवादी देश है, लोकतांत्रिक देश है। यूरोप पूंजीवादी देश है, लोकतांत्रिक देश है। जहां पूंजीवाद रहेगा वहां डेमोक्रेसी रहेगी। पूंजीवाद विचार के रूप में डेमोक्रेसी का समर्थन करता है, लेकिन हकीकत में क्या होता है, भारत में भी ऐसा है। हर पूंजीवाद जब से जब से भारत पूंजीवाद की ओर बढ़ा है वो चिल्ला चिल्ला करके लोकतंत्र के नारे देता है, लेकिन एक्चुअल में वास्तव में क्या है, ये जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं ना, चुनाव को मैनेज करती हैं। सच है, गूगल उगल की इतनी औकात है कि जब चाहे 10-20 देशों में सरकार बदल दे, छोटे छोटे देशों में। चुनाव को मैनेज करती हैं कंपनियां। चुनाव में पैसा खर्च करती हैं किसी एक दल के पक्ष में, और जब किसी एक दल के पक्ष में खर्च पैसा क्यों खर्च कर रही हैं, ताकि वह अपनी मनपसंद सरकार बनवा ले। तो किसी एक दल के पक्ष में पैसा खर्च करके सरकार बनवा लेती है, और सरकार बनवाती हैं तो भैया जिस सरकार के लिए पैसा खर्च करके उन्होंने सरकार बनवाया है तो सरकार उसकी कहना भी मानेगा। तो सरकार से कह करके देश के सभी संसाधनों पर अधिकार कर लेती है। कोई उद्योगपति जब आपको चुनाव में एक हजार करोड़ का चंदा देगा ना, तो चुनाव के बाद वो कहेगा कि रिसोर्सेज हमें चाहिए। यानी अप्रत्यक्ष रूप से ये क्या कर रही हैं सर, लोकतंत्र को ये पूंजीवाद क्या कर रहा है, कंपनियां क्या कर रही है, प्रत्यक्ष रूप से कह रही हैं लोकतंत्र जिंदाबाद, लोकतंत्र जिंदाबाद, लोकतंत्र जिंदाबाद, लेकिन यह अप्रत्यक्ष रूप से चुनाव को मैनेज कर रही हैं, किसी एक पार्टी के पक्ष में पैसे खर्च कर रही हैं, अपनी मनपसंद की सरकारें बनवा रही हैं, सोशल मीडिया से लेकर के न्यूज इत्यादि के सभी स्रोतों पर कंट्रोल कर ले रही हैं। इतना ही नहीं, कई देशों में तो बड़ी कंपनियों ने सरकारों को अस्थिर कर दिया, उनके हित में निर्णय नहीं लिया, सरकारें गिरा दिया। ये सारी बातें लोकतंत्र के विपक्ष में जाती, यानी पूंजीवाद लोकतंत्र को भी नुकसान करता है। तो ये रही पूंजीवाद की हमारी यात्रा, आर्थिक राजनीतिक विचारधारा के रूप में पूंजीवाद। कैसे पूंजीवाद ठीक काम करता है, क्या विशेषताएं हैं, क्या नकारात्मक पक्ष है, आपने समझा। Economy में बस इतना ही समझना है। तो बात हमने शुरू की थी कि पूंजीवाद में पूंजीवाद इस शब्द का मतलब क्या है, पूंजीवाद की परिभाषा क्या है, पूंजीवाद की विशेषता क्या है, पूंजीवाद के सकारात्मक पक्ष क्या है, पूंजीवाद के नकारात्मक पक्ष। बस यही सीक्वेंस से जाना है, यही आपकी आंसर राइटिंग हो जाएगी। अब बात करते हैं पूंजीवाद की के बरबक्स पूंजीवाद की प्रतिक्रिया में जो दूसरी विचारधारा आई साम्यवाद की, समाजवाद की, वो क्या है, उस ओर चलते हैं। जब बात साम्यवाद की होती है, जब बात समाजवाद की होती है, तो पहला ये सवाल उठता है कि आखिर ये आया कहां से। दरअसल ये आया पूंजीवाद के खिलाफ, पूंजीवाद की प्रतिक्रिया में। थोड़ा मैं ले चलता हूं आपको उस दौर में जब औद्योगिक क्रांति की शुरुआत हुई थी, पूंजीवादी व्यवस्था आई थी अपने चरम पर आई। पूंजीवादी व्यवस्था की ढेर सारी कमियां थी और ढेर सारी अच्छाइयां भी थी। जो सबसे बड़ी अच्छाई थी वो एक यह थी कि यह एक फाइनेंशियल ट्रिगर उपलब्ध कराती थी, आज भी कराती है। तो सबसे बड़ी बुराई यह थी कि यह एक वर्ग का शोषण करती थी, किसी भी कीमत पर लाभ कमाती। इसी प्रतिक्रिया में साम्यवाद और समाजवाद आया। एक बात और विद्यार्थी ध्यान रखें, कई किताबों में या कई लोगों ने साम्यवाद और समाजवाद को एक ही चीज पढ़ाया है, नहीं, दोनों में अंतर है। ये सच है कि अंतर बहुत बारीक है। दरअसल पहले विचारधारा के रूप में साम्यवाद आया और साम्यवाद से ही समाजवाद का जन्म हुआ, इसलिए इनके बीच बहुत करीबी दिखती है, लेकिन करीबी होते हुए भी कई अंतर हैं। तो आइए अब हम अर्थशास्त्र के दूसरे सिद्धांत पहले साम्यवाद की ओर चलते हैं और फिर समाजवाद की ओर। तो जब हम बात करते हैं साम्यवाद की, कम्युनिज्म की, साम्यवाद की, तो पहला सवाल जेहन में यही उठता है कि आखिर ये कम्युनिज्म है क्या, साम्यवाद है क्या। जब आप समझोगे तो ये भी समझ लोगे कि कैसे एकदम ये पूंजीवाद के उल्टी बात कर रहा है, पूंजीवाद के विपरीत बात कर रहा है। और जब विपरीत बात कर रहा है तो क्यों कर रहा है? तो इसलिए कि यह आया ही पूंजीवाद के विरोध में, यह आया ही पूंजीवाद की विसंगतियों के खिलाफ आया। तो आइए बात करते हैं, परिचय करते हैं। तो जब हम साम्यवाद की बात करते हैं कि आखिर क्या है साम्यवाद, तो जवाब यह मिलता है कि साम्यवाद एक ऐसी विचारधारा है जहां लोग काम करते हैं अपनी क्षमता के अनुसार, लेकिन चीजें उन्हें अपनी जरूरत के हिसाब से मिलती है। यही साम्यवाद की सबसे बेहतर परिभाषा है और यही आप साम्यवाद और पूंजीवाद का अंतर समझिए। साम्यवाद का क्या कह रहा है कि अपनी अपनी क्षमता के अनुसार काम कीजिए। किसी की क्षमता सौ रुपये कमाने की है तो सौ रुपये कमाएगा, और किसी की क्षमता रोज दो करोड़ कमाने की है तो वो दो करोड़ कमाएगा, लेकिन मिलेगा नहीं दो करोड़।
समझना, मिलेगा उतना ही जितनी उसकी जरूरत हो, शेष संपत्ति नहीं मिलेगी। जैसे मान लीजिए कोई मजदूर है, उसके भी दो बच्चे हैं, पत्नी है, अपने हैं, परिवार में चार लोग हैं, और वो सौ रुपये ही रोज कमाता है। दूसरी तरफ कोई बड़ा इंजीनियर है जिसकी भी पत्नी है, दो बच्चे हैं, उसके रोज का काम दस लाख रुपए के बराबर हो। भले ही ये दस लाख रुपए के बराबर काम करेगा और अगला सौ रुपए के ही बराबर काम कर रहा है, लेकिन दोनों को जो पैसा मिलेगा वो समान मिलेगा। मजदूर को अपने पालन पोषण के लिए, पत्नी के पालन पोषण के लिए, दो बच्चों के पालन पोषण के लिए जितने पैसे की जरूरत है, भले ही वो सौ रुपये कमाता, अगर उसे एक हजार रोज की जरूरत है तो एक हजार रोज मिलेगा। वहीं जो दूसरा व्यक्ति है जो दस लाख रुपए रोज कमा रहा है, उसके परिवार में भी इतने ही लोग हैं, चार ही लोग हैं, पति पत्नी और दो बच्चे हैं, उनकी भी जरूरत अगर एक हजार है तो भले ही वो दस लाख कमा रहा, मिलेगा एक ही हजार। यही है साम्यवाद का मूल। काम कीजिए अपनी क्षमता के अनुसार, चीजें मिलेंगी आपको अपनी जरूरत के अनुसार। अब देखिए यही अंतर भी है पूंजीवाद और साम्यवाद। पूंजीवाद क्या कहता है कि अरे भैया अपनी क्षमता की ओर की अपनी क्षमता से काम कीजिए और जितनी आपकी क्षमता हो भर भर करके पैसा ले जाइए। यहां कह रहा है ना ना ना, भर भर के पैसा मत ले जाइए, अपनी जरूरत के हिसाब से पैसा ले जाइए, जितनी आपकी जरूरत है उतना ही आपको मिले। तो साम्यवाद के मूल में यही है, काम कीजिए क्षमता के अनुसार, चीजें मिलेंगी जरूरत के अनुसार। अब सवाल उठता है, आप लोग कहोगे कि यह साम्यवाद आखिर है क्या? यह बात तो ठीक है भैया, मूल में यही है कि क्षमता के अनुसार काम कीजिए, जरूरत के अनुसार पैसा मिलेगा। लेकिन पूरी व्यवस्था, पूरे समाज को जब हम पढ़ते हैं, पूरी विचारधारा को पढ़ते हैं, तो साम्यवाद में कल्पना की जाती है, कहा जाता है कि साम्यवाद एक ऐसे समाज की कल्पना करता है, एक ऐसे व्यवस्था की कल्पना करता है, एक ऐसे तंत्र की कल्पना करता है जहां पैसा नहीं है। पैसा नहीं होने का मतलब यह नहीं है कि साम्यवादी अर्थव्यवस्थाएं में मुद्रा नहीं होती है। साम्यवादी अर्थव्यवस्थाएं में मुद्रा होती है, अतिरिक्त मुद्रा किसी के पास नहीं होती है, क्योंकि हर व्यक्ति को उतना ही पैसा मिलता है जितनी उसकी जरूरत हो, और हर व्यक्ति की जरूरतें समान होती हैं। साम्यवाद कहता है हर व्यक्ति की जरूरतें समान है, किसी की अतिरिक्त जरूरतें नहीं है। तो भैया जब सबकी जरूरत समान है और जरूरत के हिसाब से ही सबको पैसा मिल रहा है, तो क्या वहां अतिरिक्त पैसा होगा, सरप्लस मनी होगी? नहीं होगा। तो जो कहा जाता है कि साम्यवाद में पैसा नहीं है, इसका तात्पर्य यह होता है कि किसी के पास अतिरिक्त पैसा नहीं है, जितनी जिसकी जरूरत है उतना ही मिल रहा है। इसका एक कतई मतलब नहीं होता है कि अर्थव्यवस्था में मुद्रा नहीं है, मुद्रा है, जा रही है, लेकिन उतनी ही जितनी लोगों की जरूरत है।
तो साम्यवाद एक ऐसे समाज की कल्पना करता है जहां पैसा नहीं है। साम्यवाद कहता है हम एक ऐसी व्यवस्था की कल्पना करते हैं जहां राज्य या सरकार नहीं है। अर्थात साम्यवाद कहता है कि जैसे ब्रिटेन एक राज्य है, फ्रांस एक राज्य है, जर्मनी एक राज्य है, अमेरिका एक राज्य है, भारत एक राज्य है, चीन एक राज्य है। साम्यवाद कहता है ऐसा कुछ नहीं, पूरी दुनिया एक है, पूरी दुनिया मजदूरों की है, पूरी दुनिया श्रमिकों की है। साम्यवाद कहता है जो सरकार है ना, ये राज्य है, सब फर्जी संस्थाएं हैं, सब मजदूरों के शोषण के लिए बनाई गई संस्था। साम्यवाद किसी भी राज्य के अस्तित्व को स्वीकारता नहीं है, सभी राज्य के अस्तित्व का विरोध करता है। साम्यवाद यह भी कहता है कि हम एक ऐसे समाज को बनाएंगे जिसमें किसी प्रकार के ऊंच नीच का कोई विभाजन नहीं होगा, कोई छोटा बड़ा नहीं होगा, न पंथ के आधार पर होगा, मजहब के आधार पर होगा, न जात के आधार पर होगा, किसी प्रकार के आधार पर कोई विभाजन नहीं होगा। साम्यवाद कहता है कि हमारे व्यवस्था में अमीर गरीब का भी विभाजन नहीं होगा, को न कोई अमीर होगा न कोई गरीब होगा, क्योंकि सबको उसकी जरूरत के हिसाब से ही पैसा मिलेगा। साथ साथ साम्यवाद यह भी कहता है कि उत्पादन के जितने भी साधन होंगे, चाहे जमीन हो, चाहे खेत हो, चाहे उद्योग हो, चाहे खनिज संसाधन हो, इन सब पर जो मालिकाना हक होगा वो मजदूरों का होगा, अर्थात जनता का होगा। यानी सभी मजदूर मालिक होंगे, सभी जनता मालिक होगी, कोई सरकार नहीं होगी, कोई राज्य नहीं होगा, कोई निजी संपत्ति नहीं होगी, कोई उद्योगपति नहीं होगा, कोई बड़ा आदमी नहीं होगा। पूरे के पूरे संसाधन, पूरी की पूरी धरती, सब कुछ किसका होगा? जनता का होगा, मजदूरों का होगा। यह साम्यवाद की विचारधारा की कुछ विशेषताएं। सुनने में बड़ी क्रांतिकारी और बड़ी आकर्षक लगती है ये विचारा। तो आप लोगों के जेहन में ये सवाल उठ रहा होगा कि आखिर ये विचारधारा आई कहां से? तो आइए इस विचारधारा की उत्पत्ति की बात करते हैं। दरअसल हुआ क्या, जब हम बात करते हैं विचारधारा आई, आई कहां से, तो थोड़ा सा पीछे चलना होगा। यूरोप में हुई औद्योगिक क्रांति, यूरोप में हुई औद्योगिक क्रांति, और इस औद्योगिक क्रांति का परिणाम था कि बड़े-बड़े उद्योग लगे। क्या लगे? बड़े-बड़े उद्योग लगे। और यह औद्योगिक क्रांति किसका परिणाम थी? पूंजीवाद का परिणाम थी। औद्योगिक क्रांति को संभव पूंजीवाद नहीं बनाया, और इसी औद्योगिक क्रांति से पूंजीवाद को बल भी मिला। तो जब औद्योगिक क्रांति लगी हुई, बड़े-बड़े उद्योग लगे, इन उद्योगों में जो मजदूर थे वो बुरी हालत में थे। क्यों बुरी हालत में थे? क्योंकि पूंजीवाद कहता क्या था उस दौर में? मैक्सिमम प्रॉफिट, मैक्सिमम प्रॉफिट। तो इन उद्योगों में जिन लोगों के पास पैसा था उन लोगों ने उद्योग लगा दिया, जिन लोगों के पास क्षमता थी, स्किल था, वैज्ञानिक खोजें थी, तकनीकी रूप से दक्ष थे, उन्होंने काम किया, खूब पैसा पाया।
लेकिन ये सारी मजदूरें उस दौर का आ, ये सारी जो उद्योग थे उस दौर के आरंभिक मशीनीकरण के उद्योग थे। यानी उन मजदूर उन उद्योगों में मशीनें काम तो करती थी, लेकिन आज की तरह मशीनें नहीं काम करती थी, सारी की सारी मशीनें हाथ से संचालित होती थी। तो इन उद्योगों में मजदूर भी अधिक होते थे। अब इन उद्योगों में क्या होता था कि जो बड़े-बड़े उद्योगपति थे, जिन्होंने पैसा लगाया, उद्योग खड़े किए, उन्होंने मजदूरों का शोषण करना आरंभ कर दिया। उन्होंने मजदूरों से काम के घंटे ज्यादा लिए, अर्थात मजदूरों से अधिक काम करवाया, यानी काम के घंटे ज्यादा थे। साथ साथ मजदूरी बहुत कम मिलती थी, जिन्हें खाने भर का मिलता था। मालिक अमीर लोग थे जो मजदूरों का शोषण करते थे, जैसे मजदूरों से 18-18 घंटे काम करवाते थे, मजदूरों को मिनिमम वेतन देते थे, मजदूरों को दोपहर का लंच और खाना तक नहीं देते थे, मजदूरों को गंदी छोटी-छोटी बस्तियों में रखते थे ताकि उनके रहन सहन का खर्चा कम हो। काम के दौरान मजदूर बीमार है तो भी जबरदस्ती काम लेते थे, मजदूर मर गया तो भी कोई बात नहीं है। गुलामों से काम लिया, दासों से काम लिया, विभिन्न प्रकार के उपनिवेशों में जो गुलामी में लोग थे उनको पकड़ पकड़ करके लाया जाता था, जानवरों की तरह काम कराया जाता था, काम करते करते थक जाते थे, मर जाते थे, कोई फर्क नहीं। आप सोचोगे कि उस दौर की व्यवस्था कैसे ये सब बर्दाश्त कर लेती थी? तो उस दौर की व्यवस्था इसलिए बर्दाश्त कर लेती थी क्योंकि उस दौर की व्यवस्था में जो बड़े लोग थे वो सब बड़े-बड़े उद्योगों के मालिक थे। जो सरकार थी वो भी इन बड़े-बड़े उद्योगों और उद्योगपतियों के पक्ष में खड़ी थी, क्योंकि बड़े-बड़े उद्योगों के मालिक कहते थे, बड़े-बड़े उद्योगपति कहते थे कि जो हम पूंजीवाद में अंतिम प्रॉफिट ला रहे हैं वही सच है, और लाभ लाने के लिए कुछ लोगों की बलि तो चढ़ानी ही पड़ी। तो सरकारें भी चुप थी, बड़े लोग भी चुप थे और जनता का अंतहीन शोषण हो। यानी कुल मिला जुला करके मजदूरों के हाथ में आता था शोषण, यंत्रणा, अभाव, भूखमरी, मौत। वहीं बड़ा बड़ा लाभ, सारा लाभ उद्योगपति ले जाते थे। यह व्यवस्था चल रही। अगर गौर से देखें तो उस समय के समाज में पूरे के पूरे यूरोप अमेरिका में दो वर्ग हो गया था। एक वर्ग था अमीर फैक्ट्री मालिकों का, तो दूसरा वर्ग था गरीब मजदूरों का। और इस दो वर्ग का होना ही उस दौर की सबसे बड़ी आर्थिक सामाजिक समस्या थी, क्योंकि सारा लाभ अमीर फैक्ट्री मालिक ले जाते थे और गरीब मजदूरों के हिस्से में कुछ भी नहीं आता था। यह सच है कि ये श्रम बहुत करते थे।
यानी उस वक्त का समाज शोषण पर आधारित समाज था और उस समाज में तनाव और आक्रोश बहुत ज्यादा थी। यह सच है कि उस तनाव और आक्रोश को आवाज नहीं मिल रही थी, लेकिन किसी भी समाज में जब विषमताएं अधिक होती है, तनाव और आक्रोश अधिक होते हैं, तो कोई न कोई तो आता है जो उस तनाव को, उस आक्रोश को, उन विषमताओं को आवाज देता था है। इसी परिस्थितियों में एक दार्शनिक आया जिस दार्शनिक का नाम है कार्ल मार्क्स। ये उनकी तस्वीर है, देख लीजिए। जिस दौर में पूंजीवाद चरम पर था, मजदूरों का शोषण हो रहा था, मजदूरों की बात करने वाला, आवाज उठाने वाला कोई नहीं था। ऐसा लगता था कि इस रात की कभी सुबह नहीं होगी, लेकिन याद रखिएगा, दुनिया में आज तक कोई रात भी नहीं आई है जिसकी सुबह ना हो। हर रात की सुबह होती ही होती है। यह प्रकृति का सबसे बड़ा सच है। एक व्यक्ति आया, कार्ल मार्क्स, एक जर्मन दार्शनिक था। इसने उस समय के मजदूरों की पीड़ा को महसूस किया और इसने यह भी महसूस किया कि यह जो पीड़ा है यह इक्के दुक्के किसी मजदूर की नहीं है, यह पीड़ा दुनिया के समस्त मजदूरों की है और इस पीड़ा का स्रोत पूंजीवाद है। इसने कहा कि जब तक यह पूंजीवादी व्यवस्था रहेगी, शोषण होगा, यंत्रणा होगी, समाज का एक वर्ग बहुत खुशहाली में जिएगा तो समाज का दूसरा वर्ग मुफलिसी में जिएगा। और कार्ल मार्क्स ने एक दर्शन दिया। कार्ल मार्क्स ने कहा कि जो ये समाज है, आग लगाओ इस समाज को, आग लगाओ इस व्यवस्था को, एक नया समाज बनाओ, एक नई व्यवस्था बनाओ। और कार्ल मार्क्स ने लिखा 1848 में कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो, और अपने कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो में ही एक आदर्श समाज और एक आदर्श व्यवस्था की कल्पना की कार्ल मार्क्स ने। वही आदर्श समाज और वही आदर्श व्यवस्था साम्यवाद कहलाई। क्या कहलाई? साम्यवाद कहलाई। कार्ल मार्क्स ने अपने कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो में जिस साम्यवादी व्यवस्था की कल्पना की, उसमें कहा साम्य कार्ल मार्क्स ने कि हम एक ऐसा समाज बनाएंगे जहां मालिक और मजदूर का अंतर नहीं होगा। कार्ल मार्क्स ने कहा कि उत्पादन के जितने भी साधन हैं, चाहे खेत हो, चाहे जमीन हो, चाहे खान हो, चाहे उद्योग हो, इनके मालिक कोई अमीर लोग नहीं होंगे, बल्कि सारी की सारी जनता होगी। कार्ल मार्क्स ने कहा कि इस समाज में कोई वर्ग नहीं होगा, कोई भेदभाव नहीं होगा, सबके पास समान संपत्ति होगी, कोई अमीर और गरीब नहीं होगा। कार्ल मार्क्स ने भी कहा कि कोई पैतृक संपत्ति नहीं होगी, अर्थात पिता ने जो संपत्ति अर्जित की है वह बेटे को नहीं देगा। जो जब उसकी मृत्यु होगी तो उसकी पूरी संपत्ति समाज की हो जाएगी। हाँ, बच्चों के पढ़ाई लिखाई, स्वास्थ्य का खर्चा समाज चलाएगा।
और बच्चों को खुद काम करना होगा आगे बढ़कर। यानी कुल मिला जुला करके जब कोई पैतृक संपत्ति नहीं होगी, कोई निजी संपत्ति नहीं होगी, तो कोई इंसान यह भी नहीं कह सकता है कि यह खेत मेरा है, यह उद्योग मेरा है, यह संपत्ति मेरी है, यह पूंजी मेरी है। यानी कार्ल मार्क्स कहता है अपने कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो में कि किसी भी व्यक्ति के लिए यह कहने का अधिकार नहीं होगा, यह कहने का मौका नहीं होगा कि यह मेरा है, बल्कि हर व्यक्ति कहेगा कि सब कुछ मेरा है, क्योंकि समस्त संसाधन समस्त जनता के होंगे, मजदूरों के होंगे। यही व्यवस्था साम्यवाद की कि कार्ल मार्क्स ने, और यही समाज साम्यवादी समाज कहलाया। कार्ल मार्क्स ने यह भी कहा कि सभी उद्योगों का, सभी लोगों का सभी संपत्ति पर मालिकाना हक होगा। यानी हर एक व्यक्ति कह सकता है कि यह सब कुछ मेरा है, हर व्यक्ति कह सकता है कि यह सब कुछ मेरा है, लेकिन कोई एक व्यक्ति ये नहीं कह सकता कि ये सिर्फ मेरा है। अंतर समझना, जैसे हम लोग कहते हैं ना कि रेलवे हमारी संपत्ति है, क्योंकि रेलवे सरकार की संपत्ति है, लेकिन कोई ये नहीं कह सकता है ना कि रेलवे सिर्फ मेरी संपत्ति है। लेकिन रेलवे जिस दिन किसी अंबानी जी को बेच दी जाएगी तो अंबानी कहेंगे ना कि रेलवे सिर्फ और सिर्फ मेरी संपत्ति। ठीक वही बात कार्ल मार्क्स कह रहा है, ठीक वही बात कार्ल मार्क्स कह रहा है। कार्ल मार्क्स ये कह रहा है, या साम्यवाद ये कह रहा है कि हर एक का सभी संपत्ति पर मालिकाना हक होगा, सबका होगा। कार्ल मार्क्स कह रहा है कि सबको मुफ्त शिक्षा होगी, सबको फ्री एजुकेशन मिलेगा, सबको मुफ्त स्वास्थ्य सुविधाएं मिलेगी, सबको फ्री हेल्थ मिलेगा और बराबर का मिलेगा। कार्ल मार्क्स ने राज्य के अस्तित्व को ही नकार दिया। उसने कहा राज्य नाम की कोई संस्था नहीं होगी। तो लोगों ने पूछा राज्य नाम की कोई संस्था नहीं होगी तो होगा क्या? तो कार्ल मार्क्स ने कहा कि पूरी दुनिया मजदूरों की होगी और पूरी दुनिया के मजदूर एक होंगे। कहा कि यह पूरी दुनिया मजदूरों की होगी, यह दुनिया है जो मजदूरों की है और पूरी दुनिया के मजदूर एक होंगे, पूरी दुनिया के मजदूर एक होंगे। ठीक समझ में आई बात? यही है साम्यवादी समाज और यही है साम्यवादी समाज की विशेषताएं, यही है साम्यवादी व्यवस्था की विशेषता। अब सवाल उठता है कि दिखने में इतनी आकर्षक और क्रांतिकारी से दिखने वाली ये विचारधारा, दिखने में इतना आकर्षक और ज्वलंत दिखने वाला यह समाज कैसे बनेगा?
लोगों ने कार्ल मार्क्स से पूछा भी, और कार्ल मार्क्स ने अपनी एक किताब लिखी द दास कैपिटल। इस दास कैपिटल में कार्ल मार्क्स ने बताया भी कि ऐसा समाज बनेगा कैसे, ऐसा समाज बनेगा कैसे। मार्क्स ने यह बताया कि सारी दुनिया के मजदूर एक साथ आएंगे, क्रांति करेंगे, व्यवस्था को बदलेंगे और साम्यवादी समाज बनाएंगे। लोगों ने पूछा कि अरे मार्क्स साहब, कैसे बनेगा यह समाज? तो मार्क्स ने कहा इस समाज के लिए बलिदान देना होगा, पूरी दुनिया के मजदूरों को एक साथ आना होगा, पूरी मजदूरिया के दुनिया के मजदूरों को क्रांति करना होगा और पूरी दुनिया के मजदूरों को व्यवस्था बदलनी होगी, एक नए समाज की स्थापना करनी होगी। इसी व्यवस्था के बदलाव के लिए, इसी नए समाज की स्थापना के लिए कार्ल मार्क्स ने सारी दुनिया के मजदूरों का आह्वान किया और आह्वान करते हुए अपनी पुस्तक दास कैपिटल में लिखा कि मजदूरों, तुम्हारे पास खोने के लिए तुम्हारी बेड़ियों की अतिरिक्त कुछ नहीं है। मजदूरों, तुम्हारे पास खोने के लिए तुम्हारी बेड़ियों के अलावा और कुछ नहीं है। मार्क्स ने कहा तुम बेड़ियों में जकड़े हुए लोग हो, अगर क्रांति करोगे, इस क्रांति में हार भी जाओगे तो कुछ नहीं है जो तुम खो दोगे, बेड़ियां ही तो हैं। लेकिन अगर क्रांति सफल हो गई तो सारी दुनिया तुम्हारी होगी, तुम सारी दुनिया की होगी। मार्क्स ने कहा दुनिया के मजदूरों आओ, तुम्हारे पास खोने के लिए तुम्हारी बेड़ियों के सिवा कुछ नहीं है, आओ और क्रांति कर दो, व्यवस्था बदल दो। ये सारी बात मार्क्स ने कही, ये सारी बातें साम्यवादी विचारधारा के तहत कही। लेकिन यह सारी चीजें बस एक कल्पना थी, मार्क्स की किताब में थी, उसके कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो में थी, उसके दास कैपिटल में थी। यूं कहिए कि यह एक यूटोपिया था। यूटोपिया का मतलब मार्क्स के अपने दिमाग का रचा एक संसार था जो उसकी किताबों में था। समाज में यह सब नहीं उतर पाया, धरातल में यह सब वास्तव में नहीं हो पाया। मार्क्स मर गया, वो उसने अपने कम्युनिज्म को, अपने साम्यवाद को कभी भी धरातल पर उतरते नहीं देखा। यह सब बातें किताबी ही रह गई, यह सब बातें कल्पना में ही रह गई। लेकिन एक बार जब बातें चल जाती हैं तो फिर बातें रुकती नहीं। मानव एक बार जब सोचने लगता है, कहा जाता है किसी भी मनुष्य को रोकना हो तो उसको सोचने से रोक दो, उसको कल्पना करने से रोक दो, उसको सपने देखने।
रूसो के बारे में फ्रांस की क्रांति में एक व्यक्ति हुआ रूसो, उसके बारे में लिखते हुए इतिहासकारों ने लिखा है कि रूसो ने एक बार सोचना शुरू कर दिया तो फिर पुनः सारा फ्रांस सोचना शुरू, और जब सारा फ्रांस सोचना शुरू कर दिया तो फिर फ्रांस की सारी व्यवस्था ध्वस्त हो गई और फ्रांस ने क्रांति कर दी। फ्रांस की क्रांति के बाद पूरी दुनिया ने सोचना शुरू कर दिया और एक एक करके बड़े से बड़े दुर्घोष से दुर्घोष साम्राज्य ताश के पत्तों की तरह भरभरा करके गिरने लगे। तो मार्क्स ने सब कुछ तो कर दिया, सोच दिया, लिख दिया। मार्क्स ने जो कुछ भी लिखा, जो कुछ भी सोचा, वही साम्यवाद कहलाया। यानी हम कह सकते हैं कि अब तक जो हमने पढ़ा वो क्या कहलाया? वह कहलाया साम्यवाद। यहां तक क्या था? साम्यवाद। तो साम्यवादी व्यवस्था का उद्भव कहां से हुआ? आपने समझ लिया कि साम्यवादी व्यवस्था का उद्भव पूंजीवाद के शोषण के खिलाफ हुआ। साम्यवादी व्यवस्था की मूलभूत विशेषताएं क्या है, ये समझ लिया। साम्यवाद में समाज की स्थापना के लिए कार्ल मार्क्स ने कहा कैसे स्थापना करेंगे, ये भी समझ लिया। लेकिन साम्यवाद स्थापित नहीं हुआ, सिर्फ मार्क्स के दिमाग में रह गया, मार्क्स की किताबों में रह गया और मार्क्स मर गए। लेकिन समय बीतता गया, मार्क्स की ये किताबें पूरे यूरोप में फैली, कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो पूरी दुनिया में फैली, दास कैपिटल पूरी दुनिया में फैला, लोग पढ़े लिखे, इससे बहुत ज्यादा प्रेरित हुए। छुटपुट स्तर पर संघर्ष होते रहे, विरोध होते रहे, परिवर्तन की आवाजें गूंजती रही, लेकिन सब लोग कहते रहे कि ये मार्क्स की जो विचारधारा है इसे कभी धरातल पर नहीं उतारा जा सकता है। लोग ये भी कहते रहे कि मार्क्स एक कल्पनावादी आदमी था जो एक यूटोपिया में जीता था, एक अपने कल्पना के संसार में जीता। ये सब बातें चलती रही और इन्हीं बातों के बीच एक व्यक्ति निकले जिसका नाम है लेनिन। रूस के थे, जर्मनी गए। जर्मनी में उन्होंने मार्क्स के दर्शन को पढ़ा, कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो को पढ़ा। दरअसल उनको रूस से देश निकाला दे दिया गया था, खुरापाती आदमी था तो रूस से देश निकाला दे दिया गया था, तो शरण लेने के लिए वो जर्मनी गए थे। जब वो जर्मनी गए थे तो उन पर मार्क्स का बहुत प्रभाव पड़ा, मार्क्स की किताबों का बहुत प्रभाव पड़ा। उन्होंने वहां बैठ करके मार्क्स के कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो को पढ़ा, उन्होंने वहां दास कैपिटल को पढ़ा और जर्मनी से जब वापस रूस लौट करके आए तो पूर्णतः वह मार्क्स की विचारधारा के अनुयायी बन चुके थे, पूर्णतः साम्यवादी क्रांतिकारी बन चुके। और यहां इतिहास का मुद्दा है, इसको नहीं छेड़ेंगे। जब रूस में लेनिन लौटा, लौटा तो लेनिन ने मार्क्स की विचारधारा के आधार पर रूस में संगठन बनाना शुरू किया, मार्क्स की विचारधारा का प्रचार प्रसार करना शुरू कर दिया, ठीक। और अंततः 1917 में रूस की क्रांति हो गई, जिसे लेनिन ने किया। यानी मार्क्स के दर्शन से प्रेरित होकर के लेनिन ने रूस में क्रांति कर दी और रूस के शासक जो जार हुआ करते थे, जार की सत्ता को उखाड़ करके फेंक दिया। और चूंकि अनुयायी मार्क्स का था, प्रेरित मार्क्स से था, प्रभावित मार्क्स से था, तो किस विचारधारा को लागू करेगा? मार्क्स की कम्युनिस्ट विचारधारा को ही लागू करेगा। तो जब इसने क्रांति की तो इसने रूस में कम्युनिस्ट विचारधारा को लागू कर दिया। पहली बार लेनिन ने जब कम्युनिस्ट विचारधारा को लागू कर दिया तो पहली बार मजदूरों के मानव अधिकारों को प्राथमिकता दी। मार्क्स ने कहा कि मजदूरों के भी, सॉरी, मार्क्स ने कहा था कि मजदूरों के भी मानव अधिकार होते हैं। लेनिन ने कहा हां, हम कानून बनाएंगे और मजदूरों को भी मानव अधिकार देंगे, हम मजदूरों को भी मानव मानेंगे। हम पूंजीवादियों की तरह यह नहीं कहेंगे कि मजदूर मर गया तो मर गया, मजदूर की आंखों में आंसू है तो है। और पूंजीवादी कहते थे ये मौत, ये आंसू, ये शोषण, ये दुख तो विकास की कीमत है, धन के सृजन की कीमत है। लेनिन ने कहा ऐसा विकास नहीं चाहिए। लेनिन ने कहा किसी आंख का आंसू धन के सृजन की कीमत नहीं हो सकता। लेनिन ने कहा हम मार्क्स की विचारधारा के आधार वाला समाज बनाएंगे और मजदूरों को प्राथमिकता। तो लेनिन ने पहली बार रूस में मानवाधिकारों को प्राथमिकता दी। लेनिन ने काम के घंटे नियत कर दिए और सप्ताह में काम के दिन भी नियत कर दिया। लेनिन ने पहली बार नियत किया कि प्रतिदिन आठ घंटे का काम होगा, सप्ताह में पांच दिन काम होगा। लेनिन ने खेती की जमीन को अमीरों से छीन लिया और किसानों में बांट दिया। लेनिन ने उद्योगों का राष्ट्रीयकरण कर दिया गया, कहा कि सभी उद्योग राज्य के रहेंगे, राष्ट्र के रहेंगे। गौर से देखिए तो यही वो बिंदु है जहां लेनिन ने मार्क्स के दर्शन को छोड़ दिया। मार्क्स क्या कहता था कि राज्य नाम की कोई संस्था हो, नहीं होगी। लेनिन ने कहा नहीं, राज्य होगा। लेनिन ने कहा राज्य होगा। यानी हम कह सकते हैं कि लेनिन ने मार्क्स के एक दो विचारधारा को छोड़ दिया और मार्क्स की विचारधारा में एक दो बातें नई जोड़ दी।
लेनिन ने, मार्क्स ने कहा था कि कोई राज्य नहीं होगा, लेनिन ने कहा राज्य होगा। मार्क्स ने कहा था कि कोई सरकार नहीं होगी, लेनिन ने कहा नहीं सरकार होगी। लेनिन ने कहा कि हम ये मार्क्स की विचारधारा की जो चीजें छोड़ रहे हैं वह इसलिए छोड़ रहे हैं क्योंकि मार्क्स के पूरी विचारधारा को धरातल पर उतारने के लिए राज्य की जरूरत है, सरकार की जरूरत है। हम मार्क्स के विचारों के आधार की अर्थव्यवस्था बनाने के लिए, मार्क्स के विचारों के आधार का समाज बनाने के लिए ही मार्क्स के कुछ सिद्धांत छोड़ रहे हैं और अपने नए सिद्धांत जोड़ दे रहे हैं। यानी कुल मिला जुला करके जब लेनिन ने उद्योगों का राष्ट्रीयकरण किया तो यहां लेनिन ने मार्क्स के सिद्धांत को बदल दिया और लेनिन ने रूस में वन पार्टी स्टेट की स्थापना की। लेनिन ने रूस में कहा कि एक ही पार्टी होगी और वही पार्टी शासन करेगी और उस शासन का उद्देश्य होगा कम्युनिस्ट आदर्शों पर समाज और अर्थव्यवस्था का निर्माण करना। कुल मिला जुला करके हम कह सकते हैं कि लेनिन ने मार्क्स के कुछ सिद्धांतों को छोड़ दिया तो कम्युनिस्ट विचारधारा में कुछ सिद्धांत अपने जोड़ दिए और यही सोवियत साम्यवाद कहलाया। यानी अगर कुछ बात यूं किया जाए तो मार्क्स ने क्या दिया था? साम्यवाद, साम्यवाद। ठीक, अगर इसको ऐसे करें तो मार्क्स ने क्या दिया था? मार्क्स ने दिया था साम्यवाद। यह मार्क्स का साम्यवाद है, है ना? ठीक, इसमें से लेनिन लेकर के आता है, इस मार्क्स के साम्यवाद से ही कुछ को छोड़ देता है, कुछ को छोड़ देता है। जैसे मार्क्स के साम्यवाद में कहा गया था राज्य नहीं होगा, सरकार नहीं होगी। लेनिन ने कहा नहीं। लेनिन ने कहा कि हम इस सिद्धांत को छोड़ रहे हैं और कुछ नया सिद्धांत जोड़ रहे हैं। जोड़ा क्या कि राज्य होगा, सरकार होगी। यह इसलिए जोड़ा क्योंकि मार्क्स ने कहा कि मार्क्स के ही साम्यवाद को धरातल पर उतारने के लिए चीजें जोड़नी जरूरी है। तो जो लेनिन ने व्यवस्था बनाई, उस व्यवस्था में जो लेनिन ने व्यवस्था बनाई उस व्यवस्था में मूल चीजें तो मार्क्स के साम्यवाद की ही थी, लेकिन थोड़ा बहुत परिवर्तन लेनिन ने कर दिया था। यानी मूल चीजें, मूल जो था साम्यवाद का था और कुछ परिवर्तन कर दिया था लेनिन ने। इसके बाद जो व्यवस्था बन के उभरी वह कहलाया रूसी साम्यवाद, वह कहलाया रूसी साम्यवाद।
यानी मार्क्स के साम्यवाद से कहां पहुंचे हम? रूसी साम्यवाद पर। यानी फर्स्ट स्टेप क्या है? मार्क्स का साम्यवाद। दूसरा स्टेप क्या है? रूसी साम्यवाद। रूसी साम्यवाद सब कुछ मार्क्स के ही साम्यवाद जैसा है, बस एक अंतर है कि रू-, रूसी साम्यवाद में राज्य है, सरकार है, बाकी सब कुछ मार्क्स जैसा ही है। अब जब लेनिन ने रूस में साम्यवाद बना दिया और कहलाया रूसी साम्यवाद, या इसी को हम कहते हैं सोवियत साम्यवाद, क्योंकि उस समय रूस को कहा जाता था सोवियत संघ रूस, इसे कहा गया सोवियत साम्यवाद, या बोलचाल की भाषा में रूसी साम्यवाद भी कह लेते हैं, लेकिन किताबी भाषा में इसे सोवियत साम्यवाद ही कहा जाता है। तो मार्क्स के साम्यवाद से हमारे सामने आया सोवियत साम्यवाद। अब इसका प्रभाव भी हुआ। कहा जाता है जब रूस की क्रांति हुई तो इस क्रांति के आदर्श और सिद्धांत पूरी दुनिया में बिजली की तरह फैल गए। पूरी दुनिया में बिजली की तरह फैल, पूरी दुनिया में बिजली, विचारों की एक कौंध स्थान। और इस रूसी क्रांति से प्रभावित होकर के जब रूसी क्रांति के विचार पूरी दुनिया में फैले तो लोग जो पूंजीवादी मार्क्स का मजाक उड़ाते थे कि मार्क्स ने तो एक कल्पना करके चला गया, मार्क्स एक यूटोपिया में जीता था, मार्क्स दूसरे एक ग्रह का आदमी था, ऐसी बातें लिखी जो संभव नहीं हुआ। लेकिन जो लेनिन ने तख्ता पलट किया क्रांति की, सारे पूंजीवादियों के कान खड़े हो गए, डर गए सब। साथ ही साथ पूरी दुनिया में जहां कोई भी शोषित था, वंचित था, यंत्रणा में जी रहा था, उसको एक उम्मीद दिखी। और उम्मीद ये थी कि अगर लेनिन रूस में बना सकता है तो दुनिया के हर देश में जहां जहां शोषण है, यंत्रणा है, वहां भी क्रांति की जा सकती है, व्यवस्था बदली जा सकती है, एक ऐसे समाज की स्थापना की जा सकती है जहां मजदूरों को भी मानवीय अधिकार हो, सबको स्वास्थ्य हो, शिक्षा हो, सबको जीवन की सभी परिस्थितियां हो। गरीबी में दबे कुचले लोग जो थे, जो बहुत ही शोषण और अभाव का जीवन जी रहे थे, उनको लेनिन की क्रांति में एक उम्मीद की थी। उस दौर में दुनिया के अलग-अलग देशों में अलग-अलग लोग अपने अपनी व्यवस्थाओं के खिलाफ लड़ रहे थे।
और जो लोग जहां भी लड़ रहे थे अपनी व्यवस्थाओं के खिलाफ, सबको प्रेरणा मार्क्स से ही मिलती थी। सब लोग मार्क्स से ही प्रभावित थे, लेकिन सब एक मोड़ पर आकर के उदास और निराश हो जाते थे कि मार्क्स की बातें तो सही है, लेकिन इसे धरातल पर उतारेंगे। लेकिन जब लेनिन ने रूस में क्रांति की तो सब तक एक संदेश गया कि नहीं, जो यथास्थिति है इसे तोड़ा जा सकता है, यथास्थिति को बदला जा सकता है। शोषण और यंत्रणा की बुनियाद पर खड़ी इस दुनिया में की जगह एक ऐसी दुनिया बनाई जा सकती है जो समानता के आधारों पर खड़ी हो, जो सबको बराबरी का हक देने के आधारों पर। इसलिए रूस की क्रांति का बड़ा प्रभाव पड़ा और रूस की क्रांति से प्रभावित होकर के दुनिया में अलग-अलग देशों में मजदूरों ने क्रांति कर दी और साम्यवादी आदर्शों की स्थापना की कोशिश की। अलग-अलग देशों में क्रांति कर, जैसे चीन में माओ के नेतृत्व में क्रांति हुई, दुनिया के 10-20 देशों में ढेर सारी क्रांति। जैसे एक उदाहरण हमने लिया है कि चीन में माओ के नेतृत्व में, जहां जहां पूरी दुनिया में कम्युनिज्म के आदर्शों पर क्रांति हुई, वहां एक बात समान थी और वह बात यह थी कि एक पार्टी एक सरकार। यानी जिस जिस देश में क्रांति हुई सभी लोगों ने मार्क्स की उस विचारधारा जिसको लेनिन ने छोड़ दिया था, सभी लोगों ने छोड़ दिया और सभी लोगों ने अपने अपने देश में एक पार्टी एक सरकार की स्थापना की। जैसे चीन में एक ही पार्टी है, चीनी कम्युनिस्ट पार्टी, उसी के लोग सत्ता में बैठे। तो जहां जहां इन लोगों ने क्रांति की, सब जगह वही बात रखी कि एक पार्टी एक सरकार होगा। एक पार्टी आई, उसने क्रांति किया, सरकार बनाई और देश का संचालन करने लगी। यानी पूरी की पूरी दुनिया में अलग-अलग देशों में क्रांति होती है, एक स-, एक पार्टी एक सरकार की स्थापना हो जाती है। अर्थात हम कह सकते हैं कि उत्पादन के समस्त संसाधनों, चाहे भूमि हो, उद्योग हो, खनन हो, समस्त आर्थिक तंत्र पर सरकार का नियंत्रण हो गया। और सरकार की विशेषता क्या थी? एक पार्टी एक सरकार। और जब हर देशों पर एक पार्टी एक सरकार का नियंत्रण हो गया तो यही व्यवस्था समाजवाद कहलाई और इसी आधार पर जो अर्थव्यवस्था बनाई गई वह समाजवादी अर्थव्यवस्था कहलाई। यानी जो एक पार्टी एक सरकार की व्यवस्था थी वह क्या कहलाई? समाजवाद कहलाई और वह अर्थव्यवस्था समाजवादी अर्थ। हमने कहा था कि साम्यवाद और समाजवाद में ढेर सारी समानताएं हैं, इसलिए ढेर सारे लोग साम्यवाद और समाजवाद को एक ही समझते हैं, लेकिन नहीं, साम्यवाद और समाजवाद में ढेर सारी समानताएं हैं, लेकिन साम्यवाद और समाजवाद में अंतर। साम्यवाद कहता है कोई सरकार नहीं होगी, कोई राष्ट्र नहीं होगा, सब कुछ मजदूरों का है।
समाजवाद कहता है कि नहीं, एक पार्टी होगी, एक सरकार होगी, पार्टी उस सरकार का संचालन करेगी, मजदूरों के हित में संचालन करेगी, सबके हित में संचालन करेगी, और हम एक ऐसी अर्थव्यवस्था बनाएंगे जहां सबको बराबर का हक मिलेगा, और वह अर्थव्यवस्था समाजवादी अर्थव्यवस्था कहलाएगी। यानी अगर यात्राओं की बात की जाए तो बात कुछ यूं निकलती है, पहले आया मार्क्स का साम्यवाद, पहले आया मार्क्स का साम्यवाद, ठीक, फिर आया लेनिन का, लेनिन का रूसी साम्यवाद, रूसी साम्यवाद। फिर इस लेनिन के रूसी साम्यवाद से प्रभावित होकर के अलग-अलग देशों में क्रांतियां हुई, व्यवस्था बनी। जैसे चीन में क्रांति हुई थी, क्यूबा में क्रांति हुई थी, फिलीपींस में क्रांति हुई थी, ढेर सारे देशों में क्रांति। और सभी की विशेषता क्या थी कि सभी देशों में वन पार्टी, एक पार्टी एक सरकार की, एक पार्टी, सभी देशों में एक पार्टी एक सरकार की स्थापना हुई। और यह एक पार्टी एक सरकार ने पूरे देश के संचालन के लिए ठीक कम्युनिस्ट आधारों पर ही अपनी अर्थव्यवस्था को संगठित किया, और यह कहलाई समाजवाद, यह कहलाया समाजवाद, यह कहलाया समाजवाद, और यह अर्थव्यवस्था कहलाई समाजवादी अर्थव्यवस्था, यह अर्थव्यवस्था कहलाई समाजवादी अर्थव्यवस्था, ठीक, यह अर्थव्यवस्था कहलाई समाजवादी अर्थव्यवस्था। यानी बात कुल मिला जुला करके यह आई कि इस साम्यवाद से ही रूसी साम्यवाद निकला और इस रूसी साम्यवाद से समाजवाद निकला। यानी हम कह सकते हैं इस साम्यवाद से ही समाजवाद आया, इस साम्यवादी अर्थव्यवस्था से ही समाजवादी अर्थव्यवस्था। तो जाहिर सी बात है साम्यवाद और समाजवाद में ढेर सारी चीजें समान होंगी। अंतर क्या है कि साम्यवाद में राज्य नहीं थी, सरकार नहीं थी। साम्यवाद में राज्य नहीं था, सरकार नहीं था, लेकिन समाजवाद में राज्य भी था और सरकार भी था। राज्य और सरकार के मामले में ही यह समाजवाद साम्यवाद से अलग था। तो इस प्रकार हम पहुंचे साम्यवाद से समाजवाद की ओर। तो हमने कहा कि अलग-अलग देशों में वन पार्टी वन सरकार बनी और यही व्यवस्था समाजवाद कहलाई और इस व्यवस्था ने जिस आर्थिक मॉडल को अपनाया उसे ही कहा गया समाजवादी अर्थशास्त्र या समाजवादी अर्थव्यवस्था। अब देखते हैं इस समाजवादी अर्थव्यवस्था की विशेषताएं क्या हैं। तो आइए समाजवाद को पढ़ना शुरू करें। अब हम बात करेंगे समाजवाद की, साम्यवाद की बातें नहीं, क्योंकि धरातल पर तो समाजवादी अर्थव्यवस्था ही उभर कर। तो बड़ी बढ़िया बढ़िया परिभाषा दी है, जो सबसे बढ़िया परिभाषा दी है समाजवाद की वह एक व्यक्ति हैं सैमुअल्सन, एक अर्थशास्त्री है, विचारक हैं सैमुअल्सन। ठीक, सैमुअल्सन ने कहा, अब आइए समाजवादी अर्थव्यवस्था समझाते हैं। सैमुअल्सन ने कहा कि समाजवाद का तात्पर्य उत्पादन के साधनों पर सरकारी स्वामित्व, सरकार द्वारा नियोजन और आय वितरण से है। यह सैमुअल्सन ने कहा। सैमुअल्सन ने कहा कि जो समाजवादी अर्थव्यवस्था है उसका सब मतलब यही होता है कि जितने भी उत्पादन के साधन होंगे, चाहे उद्योग हो, चाहे व्यापार हो, चाहे खान हो, चाहे खेत हो, जितने भी उत्पादन के साधन होंगे, अगर नदी से मछलियां भी पकड़ी जाती हैं तो वह भी उत्पादन का साधन है, उस पर भी सरकार का ही हक है। क्योंकि समाजवादियों ने क्या किया, हर देश में वन पार्टी वन गवर्नमेंट की स्थापना की और कहा कि यह वन पार्टी वन गवर्नमेंट इसलिए है कि जनता को उसका हक दिला सके। तो समाजवादियों ने कहा कि, कि हम मार्क्स से इसी मामले में अलग हैं। समाजवादी कहते थे कि मार्क्स कहते थे कि पूरी दुनिया उत्पादन के समस्त संसाधन मजदूरों के होंगे। समाजवादियों ने कहा कि उत्पादन के समस्त संसाधन सरकार के होंगे। यानी समाजवाद एक ऐसी अर्थव्यवस्था है जहां उत्पादन के सभी संसाधनों पर, चाहे खेत हो, चाहे जमीन हो, चाहे नदी हो, चाहे जंगल हो, चाहे उद्योग हो, चाहे व्यापार हो, इसका नियंत्रण होता है सरकार का। ठीक, अर्थात सैमुअल्सन की बात को हम थोड़ा आसान करें तो हम कह सकते हैं कि समाजवाद एक ऐसी आर्थिक प्रणाली है जिसे सरकार द्वारा नियंत्रित किया जाता है। इसमें प्राइवेट सेक्टर का कोई योगदान नहीं होता है, बल्कि समाजवाद आर्थिक प्रणाली में प्राइवेट सेक्टर होता ही नहीं है। अब आपसे कोई पूछे कि पूंजीवाद और समाजवाद में क्या अंतर है, तो एक अंतर तो मिल गया कि पूंजीवाद में उत्पादन के समस्त संसाधनों पर किसका नियंत्रण होता है, तो प्राइवेट सेक्टर का। वहीं समाजवाद में उत्पादन के समस्त संसाधनों पर किसका नियंत्रण होता है, तो उत्पादन के समस्त संसाधनों पर नियंत्रण होता है किसका, उत्पादन के समस्त संसाधनों पर नियंत्रण होता है सरकार का। किसका होता है? सरकार का। समझ में आ गई बात? किसका नियंत्रण होता है? सरकार।
तो समाजवादी अर्थव्यवस्था कहती है, इसी मामले में समाजवादी अर्थव्यवस्था पूंजीवाद से अलग है। एकदम दोनों दो छोरों पर खड़े हैं, उत्तर दक्षिण। पूंजीवाद बोल रहा है कि उत्पादन के समस्त संसाधनों पर प्राइवेट सेक्टर का हक होगा। समाजवाद बोल रहा है ना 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 ना, उत्पादन के समस्त संसाधनों पर सरकार का हक होगा, प्राइवेट सेक्टर होगा ही नहीं, कुछ भी नहीं होगा प्राइवेट सेक्टर। तो समाजवादी अर्थव्यवस्था की परिभाषा यही है कि एक ऐसी आर्थिक प्रणाली है जहां मीन्स ऑफ प्रोडक्शन पर सरकार का अधिकार होगा। कहा जाता है, अगर हम समाजवाद की विशेषताओं की बात करें, क्योंकि आपको एग्जाम में पॉइंट वाइज लिखना है, तो समाजवाद की पहली विशेषता होती है सामूहिक स्वामित्व। अर्थात उत्पादन के जितने भी संसाधन होते हैं सब पर समुदाय यानी सरकार का स्वामित्व होता है। कोई नहीं कह सकता है कि यह फैक्ट्री मेरी है, या घर मेरा है, या गाड़ी मेरी है। सब लोग क्या कहेंगे कि यह खेत मेरा है, कोई नहीं कह सकता। सब लोग ये कहेंगे कि यह फैक्ट्री सरकार की है, घर सरकार का है, गाड़ी सरकार की है, खेत सरकार का है, या जल जंगल जमीन सरकार की है, पशु सरकार की है, सब सरकार की है। तो उत्पादन के समस्त संसाधनों पर सरकार का हक होता है। साथ साथ समाजवाद की जो दूसरी विशेषता है, बड़ी शानदार है, वह है आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक समानता। समाजवाद तीनों प्रकार की समानता देता है। जाहिर सी बात है, स्वाभाविक सी बात है, जब निजी संपत्ति का अस्तित्व ही नहीं होगा तो ना किसी के पास अधिक होगा ना किसी के पास कम होगा, तो सब बराबर होंगे, सब बराबर होंगे। समाजवाद कहता है कि सबके पास समान संपत्ति होगी, सबके पास समान संपत्ति होगी, राज्य सबको उसकी जरूरत के हिसाब से देगा। और जब सबके पास समान संपत्ति होगी, राज्य सबको उसकी जरूरत के हिसाब से देगा, तो अमीर गरीब का कोई भेदभाव ही नहीं होगा, न कोई अमीर होगा न कोई गरीब होगा, यानी आर्थिक असमानता होगी नहीं, यानी आर्थिक असमानता होगी ही नहीं। साथ साथ समाजवाद धर्म को नहीं मानता है। समाजवाद कहता है कि समाज में किसी भी किस्म का धार्मिक या जातिगत विभाजन होगा ही नहीं। पूरे के पूरे समाजवादी समाज में किसी भी किस्म के ऊंच नीच का कोई विभाजन नहीं होता है, यानी सामाजिक समानता भी होती है। समाजवाद कहता है कि कोई भी व्यक्ति सत्ता के शीर्ष पर पहुंच सकता है, अर्थात राजनैतिक समानता होती है, यानी राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा, यह बात पहली बार समाजवाद नहीं। यानी समाजवाद एक ऐसे समाज की स्थापना कर रहा है, एक ऐसी दुनिया की स्थापना कर रहा है जहां किसी भी किस्म का, चाहे आर्थिक हो, चाहे राजनीतिक हो, चाहे सामाजिक हो, कोई किस्म का भेदभाव नहीं होगा, इन सब किस्म की समानता हो।
समाजवाद अपनी अर्थव्यवस्था को आर्थिक आयोजन के आधार पर खड़ा करता है। समाजवाद में कहा जाता है कि आर्थिक आयोजन के ही आधार पर हम अपनी अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ाएंगे, अर्थात सरकार कुछ उद्देश्यों को निर्धारित करती है, उन्हें प्राप्त करने के लिए केंद्रीय स्तर पर योजनाओं का निर्माण करती है। पांच साल की, छह साल की, सात साल की योजनाओं बनाती है और उनके लिए योजनाओं का निर्माण करती है। समाजवाद की अगली विशेषता है कि समाजवादी अर्थव्यवस्था में प्रतियोगिता का अभाव होता है, क्योंकि दरअसल होता क्या है, जो राज्य होता है, जो सरकार होती है, वही इकलौती उत्पादक होती है, राज्य ही इकलौता उत्पादक होता है, इसलिए यहां प्रतियोगिता का हमेशा अभाव होता है, जो कि पूंजीवाद के एकदम विपरीत है। पूंजीवाद में हमने क्या कहा था, एडम स्मिथ ने क्या कहा था, फ्री कर दो मार्केट को, हर कंपनी दूसरी कंपनी से प्रतियोगिता करेगी, मुक्त प्रतिस्पर्धा होगी, अपने लाभ के लिए ही करेगी, इसी को तो इनविजिबल हैंड कहा था ना। समाजवाद कह रहा है कोई प्रतियोगिता नहीं होगी, निजी क्षेत्र होगा नहीं, सब कुछ सरकार का होगा, इकलौती उत्पादक व्यापारी सब कुछ सरकार होगी, इसलिए हमारी अर्थव्यवस्था में कोई प्रतिस्पर्धा नहीं होगी, कोई कंपटीशन नहीं होगा। समाजवाद में की अर्थव्यवस्था की अगली विशेषता है कि इसमें सरकार की भी बहुत बड़ी भूमिका होती है। जितने भी प्रकार के आर्थिक निर्णय हैं, सभी आर्थिक निर्णयों में सरकार की भूमिका होती है। सभी आर्थिक गतिविधियां जैसे उत्पादन, वितरण, निवेश, विदेश व्यापार, इन सब पर सरकार का ही पूर्ण नियंत्रण होता है। सब पर सरकार का ही पूर्ण नियंत्रण होता है। यानी कुल मिला जुला करके अगर एक एक लाइन में हम बात करें समाजवाद की, निष्कर्षों पर बात करें, तो हम कह सकते हैं कि समाजवादी अर्थव्यवस्था कहती है कि सब लोग अपनी क्षमता के अनुसार काम करेंगे। सब लोग कैसे काम करेंगे? अपनी क्षमता के अनुसार करेंगे, लेकिन जरूरत के अनुसार सबको मजदूरी मिलेगी। जितनी सबकी जरूरत है उतना सबको मिलेगा। एक्स्ट्रा प्रॉफिट किसी को नहीं मिलेगा, जो एक्स्ट्रा होगा वो राज्य का हो जाएगा। मान लीजिए कोई व्यक्ति, हमने पहला उदाहरण दिया कि कोई व्यक्ति एक दिन में एक हजार रुपये कमा रहा है, ठीक, और उसके परिवार में चार लोग हैं और उसकी रोज की जरूरतें एक हजार है, उसे एक हजार दे दिया जाएगा, उसे एक हजार उससे ले लिया जाएगा, सरकार ले लेगी, लेकिन उसकी जरूरतें वाला सारी चीजें उसे दे देगी। यानी उसको एक हजार की जरूरतें हैं तो एक हजार की जरूरतें मिल जाएंगी, पैसा नहीं मिलेगा, जो जरूरत है वो मिल जाएगी। कोई व्यक्ति एक दिन में एक लाख कमा रहा है, उससे भी एक लाख ले लेगी, लेकिन उसकी भी जरूरत की ही चीजें उसे मिलेगी। यानी मान लो उसकी भी जरूरत एक हजार रुपये में पूरी हो जाती है तो एक हजार रुपये भर की वस्तुएं मिल जाएंगी, तो वो भी बराबर, ये भी बराबर। जो अतिरिक्त है वो किसका हो गया? सरकार का हो गया।
यानी हम, आप काम तो करोगे अपनी क्षमता के अनुसार। कोई स्पेस का साइंटिस्ट है तो भले ही सैटेलाइट बना रहा है, लेकिन उसकी भी जरूरतें अगर परिवार में चार सदस्य तो उतनी ही है जितना सड़क पर गड्ढा खोदने वाले मजदूर की। जिस स्कूल में मजदूर का बच्चा पढ़ेगा उसी स्कूल में सैटेलाइट बनाने वाले का भी बच्चा पढ़ेगा। जिस घर में सैटेलाइट बनाने वाला साइंटिस्ट रहेगा वो ठीक वैसे ही घरों में मजदूर भी रहेगा। काम करेंगे आप अपनी क्षमता के अनुसार, लेकिन चीजें मिलेगी आपको अपने जरूरत के अनुसार। इसलिए समाजवाद कहता है हम अधिकतम समाज कल्याण के लिए काम करते हैं। अधिकतम समाज कल्याण हमने पीछे पड़ा देख रहे हैं, उसी का हमें क्रक्स बता रहे हैं। समाजवाद की जो तीसरी पॉइंट में विशेषता बताएँ तो पैतृक संपत्ति का कोई अस्तित्व नहीं होता है। हर व्यक्ति की जो संपत्ति है मरने के बाद सरकार की हो जाती है, सरकार उसके बच्चों का पालन पोषण करती है, उनको अपने स्तर से काम करना होता है। मजदूरों के अधिकार होते हैं, मजदूरों के न्यूनतम वेतन होते हैं, सबको मुफ्त शिक्षा होती है, जीवन की बुनियादी आवश्यकताएं सभी के लिए उपलब्ध होती हैं, बराबर उपलब्ध होती हैं, चाहे अमीर हो या गरीब हो, स्त्री पुरुष समानता होती है, मानव की प्रतिष्ठा होती है तथा सम्मान होता है। हर मानव को इसलिए सम्मान दिया जाता है कि वह मानव है, न कि इसलिए कि वह अमीर है, किसी जाति का है, धर्म का है या जो भी है। मानव मानव के लिए मानव की गरिमा के आधार पर जीवन जिएगा, यही समाज की सबसे, समाजवाद की सबसे बड़ी प्रस्तावना है। ये सब समाजवाद की विशेषताएं हो गई, ठीक। लेकिन दिखने में यह विचारधारा जितनी उज्जवल लगती है, जितनी चमकीली लगती है, जितनी आकर्षक लगती है, इसके नकारात्मक पक्ष और नकारात्मक पक्षों को पढ़ाने से पहले मैं आपसे एक सवाल पूछूंगा, कुछ उठा रहा हूं कि आखिर जब इस व्यवस्था इतनी खूबसूरत थी तो अंततः यह फेल क्यों हो गई? हुआ क्या? पूंजीवाद के खिलाफ समाजवाद आया था और खूब लड़ा समाजवाद पूंजीवाद से, गुत्थम गुत्था लड़ा, जिसे आप लोग इंटरनेशनल रिलेशन में कोल्ड वार कहते हैं। रूस और अमेरिका का जो शीत युद्ध था, दरअसल वो रूस और अमेरिका का कोल्ड वार नहीं था, वो समाजवाद और पूंजीवाद की लड़ाई थी। पूरी दुनिया में हर गली, हर नुक्कड़, हर चौक, हर चौराहे पर, हर खेत में, हर मंडी में, हर बाजार में समाजवाद पूंजीवाद से लड़ा है। लेकिन अंततः समाजवाद हार गया। समाजवाद एक विचारधारा के रूप में फेल कर गया। हद तो यह है कि जो देश समाजवाद का सबसे बड़ा झंडा था, बरदार था, सबसे आगे समाजवाद का झंडा लेकर के चलता था, रूस, वह खुद ही पूंजीवाद के रास्ते पर चल पड़ा। जो दूसरा वाला देश था, रूस के बाद जो दूसरे नंबर पर कहता था हम तो समाजवाद के मसीहा है, चीन, वह भी पूंजीवाद के रास्ते पर चल पड़ा। आज चीन राजनैतिक रूप से समाजवादी देश है, आर्थिक प्रणाली पूरी पूंजीवादी है उसकी।
यानी जो लोग समाजवाद का सबसे ज्यादा दम भरते थे वही पूंजीवादी हो गए। किसी विचारधारा की इससे बड़ी विफलता क्या हो सकती है? भारत ने भी अपनी मिश्रित अर्थव्यवस्था को स्वीकारा था। इसके बाद वही मिश्रित पढ़ाऊंगा तुरंत। भारत की मिश्रित अर्थव्यवस्था में कुछ पूंजीवाद के गुण थे तो ढेर सारे समाजवाद के गुण थे। यानी भारत ने भले ही मिश्रित अर्थव्यवस्था चुनी थी, झुकाव उसका समाजवाद की ओर ही था, लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत ने उसको भी छोड़ दिया। भारत ने कहा हम भी चलेंगे पूंजीवाद की। यानी कुल मिला जुला करके समाजवाद एक विचारधारा के रूप में अंततः विफल हो गया। अंततः समाजवाद क्या हो गया? विफल हो गया। तो जाहिर सी बात है, विफल हुआ यानी इसके कुछ नकारात्मक पक्ष रहे। तो अगर हम विफलता के कारणों को तलाशें तो हम इसके नकारात्मक पक्षों को भी समझ। दरअसल समाजवाद की विचारधारा, कहा जाता है कि समाजवाद किसी और से ही नहीं हारा, खुद से हार गया, खुद से हार गया। और बड़ा से बड़ा लोग याद रखना, जो किसी और से नहीं हारते हैं वो खुद से हार जाते हैं। जो किसी और से नहीं हारते हैं, बड़ा से बड़ा व्यक्ति जो किसी से नहीं हारता वो अपनों से हारता। तो समाजवाद के मूल दर्शन में ही कुछ कमी थी, व्यवहारिकता का भाव। और जो मूल दर्शन में यह कमी थी, यही अंततः इसके विफलता का कारण बन गई। यानी समाजवाद की विफलता का जो कारण था वह इस विचारधारा के मूल दर्शन में ही था। तो एक बार देखते हैं आखिर वो मूल दर्शन था कौन। आप लोग जानते हैं, बता दिया हमने। मूल दर्शन ये था कि व्यक्ति अपनी क्षमता के अनुसार काम करेगा, लेकिन उसे मजदूरी जरूरत के हिसाब से मिलेगी। यह व्यवहारिक रूप से ठीक नहीं, यह देखने दिखने में अच्छा लगता है, सुनने में अच्छा लगता है, आंख मूंद करके बैठ करके एक आदर्श समाज की कल्पना करने में अच्छा लगता है, लेकिन धरातल पर उतर यह सही से उतरता। क्यों? क्योंकि मान लीजिए किसी व्यक्ति की क्षमता अधिक होगी तो वो काम अधिक करेगा, लेकिन उसे मजदूरी तो समान रूप से ही मिलेगी भाई ना। देखेगा मैं बहुत काम कर रहा हूं, मैं बहुत स्किल ले रहा हूं, मैं बहुत हुनरमंद हो रहा हूं, मैं आंख गड़ा गड़ा करके लैब में बैठ रहा हूं, मैं बढ़िया इंजीनियरिंग कर रहा हूं, लेकिन हमको भी तो उतना ही मिल रहा है जो गड्ढा खोदने वालों को मिलता है।
हमारा परिवार भी तो ठीक वैसा ही जीवन जी रहा है जो बिना पढ़े लिखे का परिवार जीता है, तो फिर किसी को पढ़ने की प्रेरणा कहाँ से मिलेगी? यानी अगर किसी व्यक्ति की क्षमता अधिक है, काम अधिक है, मजदूरी भी उसे क्या मिलेगी? समान मिलेगी। यानी उस व्यक्ति को, को कोई प्रोत्साहन नहीं मिल रहा है, उस व्यक्ति को कोई अधिक लाभ की उम्मीद नहीं मिल रही है। और जब अधिक लाभ की उम्मीद नहीं होगी तो धीरे धीरे लोग समाजवादी व्यवस्था में काम से भागने लगे। शुरुआत में तो क्रांति हुई थी, क्रांति के नारे थे, क्रांति के आदर्श थे, ढेर सारे लोग आए, लेकिन बाद में लोग भागने लगे, क्योंकि लोगों के पास अपने काम को बेहतर करने के लिए, अपनी क्षमता को आगे बढ़ाने की कोई वजह नहीं थी, कोई वजह नहीं थी। हम अपने काम को बेहतर क्यों करते हैं, हम अपनी क्षमता को क्यों आगे बढ़ाते हैं? क्योंकि हमें ज्यादा पैसा मिले, मूल यही होता है। हम तरक्की करेंगे, हमारे अपने परिवार के लोग और बेहतर जीवन यापन करेंगे। एक दो अपवादों को छोड़ दिया जाए तो सच तो यही है, लेकिन समाजवादी अर्थव्यवस्था में यह वजह थी ही नहीं। समाजवादी अर्थव्यवस्था ने इस वजह को दूर किया। किसी भी व्यक्ति को अधिक काम करने की कोई वजह नहीं थी, अपने पर काम करने की कोई वजह नहीं थी। और जब अधिक काम करने की वजह नहीं होगी, अपने काम करने की वजह नहीं होगी, तो समाजवादी अर्थव्यवस्था में धीरे-धीरे कोई नया इनोवेशन आया ही नहीं, इनोवेशन आना ही बंद हो गया। समाजवादी अर्थव्यवस्था में उद्यमिता मर गई। लोग उद्यम क्यों करते हैं? अत्यधिक लाभ के लिए, लेकिन यहां तो लाभ की समान संभावना ही नहीं थी। और जब किसी भी अर्थव्यवस्था में इनोवेशन नहीं है, उद्यमिता नहीं है, तो अब आर्थिक प्रणाली क्या हो जाएगी? खोखली हो जाएगी। समाजवाद के साथ भी कुछ यही हुआ। समाजवादी अर्थव्यवस्था में इनोवेशन और उद्यमिता की जब जगह ही नहीं थी तो धीरे-धीरे यह आर्थिक प्रणाली खोखली होती गई और अंततः पूंजीवाद के खिलाफ ये जो लड़ाई लड़ रही थी वह पूंजीवाद से अपनी लड़ाई में हार गई और समाजवाद का एक अर्थव्यवस्था के रूप में पतन हो गया। एक कमजोर पक्ष तो ये भी है, दूसरा और भी कमजोर पक्ष है। समाजवादियों ने नारा तो बहुत बड़ा बड़ा दिया, कम्युनिस्ट देशों में नारे तो बहुत बड़े बड़े दिए गए, क्रांति के गीत गाए गए और सब लोगों ने कहा कि देखिए हम अपना काम धंधा छोड़ करके पार्टी बना रहे हैं, हम अपना काम धंधा छोड़ करके सरकार बना रहे हैं, हम ये सब आपके लिए कर रहे हैं, जैसे आप खेत में काम कर रहे हो वैसे हम सरकार में काम। लेकिन दिखने में आया, वास्तविकता यह थी कि क्रांति के कुछ ही दिनों के बाद जितने भी कम्युनिस्ट देश से सभी कम्युनिस्ट देशों में सरकारें जनता के नाम पर सभी उद्योगों और संसाधनों का प्रबंधन करने लगी।
धीरे धीरे भ्रष्टाचार बढ़ने लगा। सरकार में जो शामिल लोग थे वो बेहतर जिंदगी जीते, भोग विलास करते, और आम जनता को क्या मिले? आम जनता को केवल क्रांति के गीत मिले। ये लोग अपने घरों में बैठ करके अय्यासियां कर रहे हैं और आम जनता गा रही है, साथी हाथ बढ़ाना, एक अकेला मिल जाए। क्या कैसे है वो, भूल गया मुझे, वो नहीं समाजवादी गीत गाते हैं। एक अकेला थक जाएगा मिलके बोझ उठाना, साथी हाथ बढ़ाना। खेत में मजदूर लगा हुआ है, उसे लग रहा है करी हमारे आका लोग बैठे हुए हैं, हमारे लिए काम कर रहे हैं। <coughs> एक अकेला थक जाएगा, मिलके बोझ उठाना, साथी हाथ बढ़ाना। बड़े बड़े बांध बना दे रहे, बड़े बड़े डैम बना दे रहे, सब कुछ कर रहे हैं। वहां सरकार में क्रांति के वो लोग आ रहे हैं, गाना वाना गा करके जय हिंद कामरेड कह करके चले जा रहे हैं। और बाद में जब जनता ने देखा कि अरे खून पसीना हमने बहाया क्रांतियों के नाम पर, मला ये लोग मार ले गए। जनता ने देखा कि हमारे हिस्से में तो केवल क्रांति के गीत आए, नारे आए, हमें फूल माला पहना करके सम्मानित किया जा, मजे ये लोग मार रहे थे। तो धीरे धीरे अपनी ही आर्थिक प्रणाली से जनता का विश्वास खत्म हो गया। और जब अपनी आर्थिक प्रणाली से जनता का विश्वास खत्म हो गया तो जनता ने समाजवाद के खिलाफ विद्रोह कर दिया गया। कम्युनिस्ट देश धीरे धीरे समाजवाद के छोड़ दिए। ये कहानी रही समाजवाद की और ये कहानी रही पूंजीवाद की। पूंजीवाद कहां से आया, कैसे हुआ है, समझ गए। समाजवाद कहां से, कैसे साम्यवाद आया, कैसे सोवियत साम्यवाद आया, कैसे समाजवाद आया। तो बात समाजवाद की तो हो गई। अब हम एक नई व्यवस्था की ओर बढ़ते हैं जिसे हम कहते हैं नव पूंजीवाद। क्या है भाई? न्यू कैपिटलिज्म क्या है? तो आपने पूंजीवाद समझा, साम्यवाद समझा, समाजवाद समझा। अब एक विचारधारा के रूप में थोड़ी हम नव पूंजीवाद की बात करेंगे। तो आइए दोस्तों, बताते हैं आपको नव पूंजीवाद के बारे में। देखिए, नव पूंजीवाद पर चलने से पहले हम आपको एक जनरल कॉन्सेप्ट बताते हैं जो आपको हर जगह काम आएगा। दरअसल होता क्या है कि कहा जाता है कि कोई भी विचारधारा यदि गिरावट के बाद पुनः ऊपर उठती है तो उसमें नयापन को दिखाने के लिए नौ शब्द लगा दिया जाए। इसको इसी पूंजीवाद के परिप्रेक्ष्य में समझते हैं। जैसे पूंजीवाद आया, पूंजीवाद आया, समझाते हैं इसको। पूंजीवाद आया, पूंजीवाद, ठीक, आया एकदम ऊपर उठता गया, तेजी से आया और ऊपर उठा। लेकिन जो 1917 में रूस की क्रांति हुई, जब रूस की क्रांति हुई, जिसे रूसी क्रांति कहते हैं, जब यह रूसी क्रांति हुई तो रूसी क्रांति के साथ ही एक नई विचारधारा आई जिसे हम कहते हैं समाजवादी विचारधारा। समाजवादी विचारधारा, इसे ही सोवियत साम्यवाद भी कहा गया था। हुआ ये कि 1917 से लेकर के 1917 में आई और इस विचारधारा ने पूंजीवाद को कड़ी टक्कर दी, एकदम कड़ी टक्कर दी। इतनी टक्कर दी कि धीरे धीरे समाजवाद ऊपर उठते गया और पूंजीवाद नीचे गिरने लगा, यानी पूंजीवाद में गिरावट आने लगी। दुनिया के देश ज्यादा से ज्यादा समाजवाद की ओर जाने लगे, यानी 1917 के बाद से पूंजीवाद में क्या आने लगी, गिरावट आने लगी। और यह गिरावट चली 1917 से लेकर के 1980 तक, एकदम कड़ी टक्कर दे रहा है समाजवाद पूंजीवाद को। लेकिन हुआ क्या कि 1980 तक आते आते जो समाजवाद की नकारात्मक पक्ष थे वो खुल करके लोगों के सामने आ गए, आपको हमने अभी समझाया ही। और समाजवाद पूंजीवाद से जो लड़ाई लड़ रहा था वो हार गया। अंततः हुआ कुछ यूं कि 1980 के बाद पुनः पूंजीवाद ऊपर उठा, ऊपर उठते ही जा रहा है, पुनः ऊपर, पुनः हम इसको यूं कहें कि पुनः पूंजीवाद ऊपर उठा, पुनः पूंजीवाद ऊपर उठा, उठते ही जा रहा है 1980 के बाद से। और 1980 और 1990 के दौर में नब्बे दस साल तो पूंजीवाद ने समाजवाद को नष्ट करने में लगा दिए। 1990 आते आते एकदम पूंजीवाद छुट्टे घोड़े की तरह दौड़ने लगा, बिना लगाम घोड़े की दौड़ने लगा, और 1990 से अब तक ऊपर उठता जा रहा है। यानी हम कह सकते हैं कि 1917 में पूंजीवादी व्यवस्था में गिरावट आई, लेकिन वही पूंजीवाद पुनः 1990 के बाद तेजी से ऊपर उठा। 1990 के बाद जो पूंजीवाद तेजी से ऊपर उठा उसी को नव पूंजीवाद कहा जाता है, उसी को नव पूंजीवाद कहा जाता है, उसी को नव उदारवाद कहा जाता है। लेकिन बात सिर्फ इतनी नहीं है कि पूंजीवाद ऊपर उठा। दरअसल जब पूंजीवाद ऊपर उठा उसने अपने में कुछ विशेषताएं भी लाई।
तो कुल मिला जुला करके कहीं आपको बात आए नौ पूंजीवाद की या नौ उदारवाद की, तो इसका मतलब ये पूंजीवाद ही है, उदारवाद ही है। दोबारा पूंजीवाद अपनी शक्ति के साथ ऊपर आया है, इसलिए नौ लगा दिया गया है। तो आइए थोड़ा हम उस मूल प्रश्नों की ओर जाते हैं कि आखिर बात क्या थी कि पूंजीवाद एक बार पराजित होता है, या यूं कहिए कि एक बार हाशिए पर जाता है, कमजोर पड़ता है, दोबारा उठ के आ जाता है। तो आइए इस नौ पूंजीवाद के उद्भव की ओर चलते हैं, इसके मूल में ओर चलते हैं, कहानी को हम फिर से वहीं ले चलते हैं। बहुत आसान होगा अब आप लोगों को समझना। तो आपको हमने पहले ही बताया है कि पूंजीवाद उदारवाद आया, और इस पूंजीवाद और उदारवाद में ढेर सारे सकारात्मक पक्ष थे, लेकिन नकारात्मक पक्ष थे। जो नकारात्मक पक्ष थे ये थे वो ये थे कि पूंजीवाद और उदारवाद के बाद दुनिया में असमानता बढ़ी। पूंजीवाद और उदारवाद के बाद गरीब और कमजोर की पीड़ा बढ़ी। पूंजीवाद ने गरीबों की पीड़ा नहीं कम की, पूंजीवाद ने कमजोर लोगों की पीड़ा नहीं कम की। और जब गरीब और कमजोर लोगों की पीड़ा नहीं कम की, तो इस गरीब और कमजोर लोगों के पक्ष से, इस गरीब और कमजोर लोगों की तरफ से प्रतिक्रिया हुई, क्रांति हुई। इन गरीब और कमजोर लोगों की तरफ से जो प्रतिक्रिया हुई, जो क्रांति हुई, उसी को कहते हैं रूस की साम्यवादी क्रांति, जो लेनिन ने की थी। अभी समझाया मैंने। लेनिन ने कहा कि हम सभी दुनिया के मजदूरों की तरफ से क्रांति कर रहे हैं। लेनिन ने कहा कि यह क्रांति भले रूस में हुई है, लेकिन यह क्रांति सिर्फ रूस की नहीं है, यह दुनिया के सभी मजदूरों की क्रांति है और पूरी दुनिया में यह क्रांति जाएगी। यह लेनिन का घोषणा पत्र था। ये क्रांति पूरी दुनिया की क्रांति है। <coughs> अब हुआ यूं कि जब कमजोरों और गरीबों के, या यूं कहिए कमजोर और गरीबों की पीड़ाओं की प्रतिनिधि बनकर के जब लेनिन सामने आया रूस में साम्यवादी क्रांति की, तो इसका असर पूरी दुनिया पर पड़ा, अन्य देशों पर पड़ा। अन्य देशों में भी इस रूस की क्रांति से प्रेरणा लेकर के जब अन्य देशों पर प्रभाव पड़ा, इस साम्यवाद और समाजवाद का प्रभाव पड़ा, तो अन्य देशों में भी रूस की क्रांति के पीड़ा प्रेरणा लेकर के अन्य देशों में भी क्रांतियां हुई। और 1970 से लेकर के 1980 तक पूरी दुनिया में क्रांतियां होते रही, समाजवादी व्यवस्था आती रही, समाजवादी अर्थव्यवस्था दुनिया में फैलती रही। समाजवादी अर्थव्यवस्था क्या है, इसे अभी हमने विस्तार से समझाया। यहां सिर्फ इतनी बात करेंगे कि 1970 से 1917 से जब रूस की क्रांति हुई, तभी से पूरी दुनिया में क्रांतियों की लहर चल पड़ी। और हमें देखने को मिलता है कि 1917 से लेकर के 1980 तक के दौर में साम्यवादी समाजवादी अर्थव्यवस्था ने पूंजीवाद को कड़ी टक्कर दी।
हांफने लगा था पूंजीवाद, इतनी कड़ी टक्कर दी। पूरी दुनिया में उस दौर में जितनी भी लड़ाइयां हुई, जितने भी संघर्ष हुए, उस संघर्ष के मूल में पूंजीवाद और समाजवादी अर्थव्यवस्था की टक्कर ही थी। पूंजीवाद और समाजवादी अर्थव्यवस्था की लड़ाई ही थी, जिसे अमेरिका और रूस की लड़ाई आप कहते हैं, जिसे कोल्ड वार कहते हैं, यह सब पूंजीवाद और समाजवाद की लड़ाई थी। संघर्ष छिटपुट भले ही हो, मूल में विचार का ही प्रश्न था। तो लड़ाइयां चलती रही। समाजवादी अर्थव्यवस्था 1917 से लेकर 1980 तक पूंजीवाद को कड़ी टक्कर देती रही। लेकिन एक दौर आया जब इस समाजवादी अर्थव्यवस्था का पतन हो गया। एक दौर आया जब इस समाजवादी अर्थव्यवस्था का पतन हो गया, और यह पतन हुआ 1980 से 1990 के बीच। जब 1980 से 1990 के बीच ही समाजवादी अर्थव्यवस्था का पतन हुआ तो पुनः उदारवादी अर्थव्यवस्था की वापसी हुई, या पुनः पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की वापसी हुई। जिस पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की वापसी हुई, जिस उदारवादी अर्थव्यवस्था की वापसी हुई, दोबारा जब यह वापस आया तो वही नव उदारवाद कहलाया या नव पूंजीवाद कहलाया। यानी दुनिया आज जिस दौर में जी रही है इसे नव पूंजीवाद का दौर कहते हैं, इसे नव उदारवाद का दौर कहते हैं। अगर हम बातें करें कि आखिर ये तो इसकी कहानी की बातें हो गई कि कहां से आया नव उदारवाद, नव पूंजीवाद, लेकिन एग्जाम में आपको इसकी परिभाषा भी लिखनी पड़ेगी। तो इसकी जो सटीक और सबसे बेहतर परिभाषा दी जाती है नव उदारवाद और नव पूंजीवाद की, वो ये है कि पिछली शताब्दी के अंत में उदारवाद की वापसी को ही नव उदारवाद कहा जाता है, या यूं कहिए पिछली शताब्दी के अंत में पूंजीवाद की वापसी को ही नव पूंजीवाद कहा जाता है। 1990 के दौर में पुनः पूंजीवाद वापस आता है, पुनः नव उदारवाद वापस आता है, उसी को नव पूंजीवाद नव उदारवाद कहा जाता है। हमने लिख भी दिया है आपको याद करने के लिए, एग्जाम में लिखिएगा ऐसे नोट सब लिख करके कि विचार की कोई भी धारा जब गिरावट के बाद लौटती है तो उसके आगे नौ लगा दिया जाता है। पूंजीवाद भी एक बार गिरावट के बाद ऊपर उठा, उदारवाद भी एक बार गिरावट के बाद ऊपर उठा, इसलिए इसे नव पूंजीवाद या नव उदारवाद कहा गया। इसी बात को हमने लिखा है कि 1990 के दशक में पूंजीवाद या उदारवाद की जब पुनः वापसी हुई तो उसे ही नव पूंजीवाद या नव उदारवाद कहा गया। अगर हम भारत के भी संदर्भ में देख लें तो आपको याद होगा कि भारत ने उन्नीस सौ इक्यानवे में इकोनॉमिक रिफॉर्म किया, आर्थिक सुधार किया।
उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद के भारत के जितने भी आर्थिक सुधार हैं वे काफी हद तक नव उदारवाद के आसपास ही केंद्रित हैं। यानी भारत भी आज नव उदारवादी व्यवस्था में ही आगे बढ़ रहा है, नव पूंजीवादी व्यवस्था में ही आगे बढ़ रहा है। आप कहोगे कैसे, तो मैं कुछ लक्षण बता दे रहा हूं। जैसे सरकारी कंपनियों का निजीकरण किया जा रहा है, प्राइवेटाइजेशन किया जा रहा है, आज बहुत तेजी से किया जा रहा है, लेकिन इसकी शुरुआत इक्यानवे के सुधारों के बाद से ही हुई। यह सरकारी कंपनियों का निजीकरण क्या कहलाता है? नव पूंजीवाद, नव उदारवाद का लक्षण है। आज विदेशी निवेशक भारतीय बाजारों में बहुत आसानी से प्रवेश पा रहे हैं। भारत सरकार थाली सजा करके, आरती सजा करके उनका स्वागत कर रही है, आइए आइए इन्वेस्टर आइए, इन्वेस्टर आइए। यह उन्नीस सौ इक्यानवे के सुधारों का ही परिणाम है। यह नव पूंजीवाद, नव उदारवाद का लक्षण है। कारपोरेट टैक्स को कम किया जा रहा है। कारपोरेट टैक्स मतलब कारपोरेट सेक्टर से लेने जाने वाला टैक्स। ये भी, ये क्या है? ये भी है कि कारपोरेट से टैक्स कम लेंगे तो दुनिया भर के कारपोरेट सेक्टर के लोग हमारे यहाँ आएंगे, उद्योग लगाएंगे। आज सरकारें ईज ऑफ डूइंग पर विशेष जोर दे रही है। आप देखिए ना, भारत सरकार हर साल लक्ष्य रखती है कि हम ईज ऑफ डूइंग में अपने रैंकिंग को बढ़ा लेंगे। ईज ऑफ डूइंग का मतलब क्या होता है हम आगे विस्तार से पढ़ाएंगे, लेकिन सीधी बात कहा जाए कि ईज ऑफ डूइंग का मतलब यह होता है व्यापार करने के आसान तरीके, निवेश करने के आसान तरीके, उद्योग को शुरू करने के आसान तरीके। अर्थात कोई भी सरकार जब अपने शासन प्रशासन में ऐसी व्यवस्था लाती है कि बहुत आसानी से कोई उद्यमी उद्योग लगा ले, बहुत आसानी से कोई व्यापारी व्यापार कर ले, बहुत आसानी से कोई निवेशक निवेश कर ले, तो समस्त प्रक्रिया को ईज ऑफ डूइंग कहा जाता है। ये सारे के सारे प्रयास नव उदारवादी अर्थव्यवस्था को ही आगे बढ़ाने के प्रयास हैं। ये परिचय रहा नव उदारवाद का, नव पूंजीवाद का। मुझे उम्मीद है आपको बातें समझ में आ गई होंगी। अब नव उदारवाद और नव पूंजीवाद को समझने के बाद इसी का एक जुड़वा भाई है जिसे कहते हैं हम कल्याणकारी अर्थव्यवस्था या वेलफेयर Economy. जितनी भी नव पूंजीवादी अर्थव्यवस्थाएं हैं, जितनी भी नव उदारवादी अर्थव्यवस्थाएं हैं, वे चीख चीख के, चिल्ला चिल्ला करके, ढोल मजीरे बजा बजा के कहती हैं कि हम सिर्फ नव पूंजीवादी नहीं हैं, हम कल्याणकारी भी हैं, हम वेलफेयर Economy भी हैं। भारत भी कहता है कि हम भी कल्याणकारी अर्थव्यवस्था हैं। आज तो हद यह है कि दुनिया की हर अर्थव्यवस्था, चाहे वो पूर्णतः पूजा पूंजीवादी हो, पूर्णतः उदारवादी हो, या आंशिक रूप से पूंजीवादी उदारवादी हो, या मिक्स Economy हो, सारी की सारी अर्थव्यवस्था में होड़ लगी है कि अपने आप को वे कल्याणकारी अर्थव्यवस्था में तब्दील कर दें, या न भी करें तो कम से कम घोषित तो कर दें कि हम कल्याणकारी अर्थव्यवस्था हैं। यह कल्याणकारी अर्थव्यवस्था पूंजीवाद का ही जुड़वा भाई है, नव उदारवाद का ही जुड़वा भाई है। या यूं कहिए कि नव उदारवाद ने अपने में कुछ परिवर्तन किया।
कल्याण के तत्वों का समावेश किया। तो आइए बात करते हैं कल्याणकारी अर्थव्यवस्था की। तो वेलफेयर economy, कल्याणकारी अर्थव्यवस्था, इसका भी उद्भव कहां से हुआ, जिसकी भी कहानी पुरानी ही चलेगी। पुरानी कहानी में सबसे पहले पूंजीवाद आएगा। पूंजीवाद के मूल में क्या था? जब हमने आपको परिभाषा बताई थी तो क्या था? पूंजीवाद के मूल में यही था कि पूंजीवाद एक धन केंद्रित विचारधारा है। हमने बताया है आपको अभी थोड़ी देर पहले कि पूंजीवाद कैपिटलिज्म शब्द से बना है। कैपिटलिज्म शब्द कैपिटल शब्द से बना है और कैपिटल का मतलब होता ही है धन। यानी पूंजीवाद कहता है किसी भी कीमत पर धन सृजन होना चाहिए, किसी भी कीमत पर प्रॉफिट आना चाहिए। यानी पूरा का पूरा पूंजीवादी विचारधारा ही धन केंद्रित है, मानव केंद्रित नहीं है। इस पूंजीवाद में धन का सृजन ही अंतिम उद्देश्य था। पूंजीवाद पढ़ाते हुए हमने बताया कि अंतिम उद्देश्य है क्या है? धन का सृजन करना, प्रॉफिट कमाना। यह सच है कि धन का सृजन अंतिम उद्देश्य था, लेकिन इस पूंजीवादी व्यवस्था के कुछ अंधेरे पहलू भी थे, कुछ डार्क भी थे। जैसे बच्चों से काम करवाया जाता था, काम की अमानवीय परिस्थितियां होती थी, मजदूरों का शोषण होता था, कम वेतन पर अधिक काम कराया जाता था। ये सारे के सारे पूंजीवाद के अंधेरे पहलू थे। और पूंजीवादी व्यवस्था ने इन सभी चीजों को जायज भी ठहराया, इन सभी चीजों को उचित भी ठहराया। और पूंजीवादी व्यवस्था ने कहा कि ये चीजें जायज इसलिए हैं, ये चीजें उचित इसलिए हैं क्योंकि इन्हीं की कीमत तो पर तो विकास होता है। पूंजीवाद ने कहा कि ये जो शोषण है, जो यंत्रणा है, इस व्यवस्था में जो कुछ लोगों के साथ अमानवीय परिस्थितियां चल रही हैं, कुछ लोगों का शोषण हो रहा है, दरअसल ये कुछ और नहीं, विकास की कीमत है। विकास आगे बढ़ेगा, धन का सृजन होगा तो कुछ लोगों का शोषण होगा ही होगा। यानी पूंजीवादी व्यवस्था ने अपने ही अंधेरे पहलुओं को जायज ठहराया, अपनी ही व्यवस्था के शोषणकारी पहलुओं को जायज ठहराया और इन्हें विकास की कीमत बताया। ठीक है भैया, बता दिया, लेकिन जिनका शोषण हो रहा था वो चुप तो नहीं बैठेंगे। जिनका शोषण हो रहा था उन्हीं की पीड़ाओं से, उन्हीं की प्रतिक्रिया से, उन्हीं के बीच से तो समाजवादी अर्थव्यवस्था निकली। और समाजवादी अर्थव्यवस्था ने कहा कि किसी भी वर्ग का शोषण नहीं होगा। इसी वायदे के साथ तो अर्थव्यवस्था आई थी। यह जो समाजवादी अर्थव्यवस्था आई थी, जो मार्क्स के दर्शन से प्रेरित थी, प्रभावित थी, उपजी थी, और क्रांतियों द्वारा, रूस की साम्यवादी क्रांति द्वारा जिस व्यवस्था को धरातल पर उतारा गया था, उस व्यवस्था ने आखिर क्या कहा था? इस समाजवादी अर्थव्यवस्था ने वादा क्या किया था? समाजवादी अर्थव्यवस्था ने यही वादा किया था कि किसी के साथ शोषण नहीं होगा। यही घोषणा पत्र था इस समाजवादी अर्थव्यवस्था का।
इसी नारे के साथ तो समाजवादी अर्थव्यवस्था आई थी कि हम एक ऐसी इकोनॉमिक सिस्टम को लेकर के आ रहे हैं जहां किसी का शोषण नहीं। लेकिन ये बात सिर्फ वादों में रही, ये बात सिर्फ नारों में रही, ये बात सिर्फ क्रांति के गीतों में रही। हकीकत यह हुआ कि बाद में कुछ सालों के बाद में, शुरुआत में तो सब कुछ ठीक ठाक चलता रहा, लेकिन इस अर्थव्यवस्था में भी कमजोर का, गरीब का शोषण ही हुआ। यानी जिस कमजोर और गरीब को के उत्थान के वायदे के साथ ही अर्थव्यवस्था आई थी, इसने भी शोषण ही किया। ऐसे में हुआ क्या कि लोग पूंजीवाद से भी निराश हो गए, समाजवाद से भी निराश हो गए। दोनों तरफ से उन्हें निराशा ही हाथ लगी। और इस निराशा का परिणाम था कि दुनिया भर के अर्थशास्त्रियों में जो दुनिया के प्रचलित आर्थिक मॉडल थे उनका विरोध होने लगा। यानी दुनिया भर में अर्थशास्त्रियों का एक ऐसा वर्ग निकल करके आया जो एक साथ पूंजीवाद का भी विरोध करता था और एक साथ समाजवाद का भी विरोध करता था। यानी वो दोनों आर्थिक मॉडलों का विरोध करता था। वह जितना प्रखर होकर के पूंजीवादी अर्थव्यवस्था को गालियां देता था, उतना ही प्रखर होकर के समाजवादी अर्थव्यवस्था को भी गालियां देता। इन अर्थशास्त्रियों का तर्क था कि दुनिया का कोई भी आर्थिक मॉडल यदि सबकी आंख का आंसू ना पोंछ सके तो वह मॉडल टिकाऊ हो ही नहीं सकता। अर्थशास्त्री कहने लगे कि चाहे पूंजीवाद हो चाहे समाजवाद हो, उन दोनों ने सबसे कमजोर से कमजोर व्यक्ति को पीड़ा ही दी है, आंख में आंसू ही दिया है। हर कमजोर के आंख में आंसू ही दिखता है, हर गरीब के आंख में आंसू ही दिखता है, चाहे वह गरीब समाजवादी देशों का है या पूंजीवादी देशों का है। तो दुनिया के अर्थशास्त्रियों ने एक मेद स्वर में चिल्लाना शुरू कर दिया कि कोई भी मॉडल यदि सबकी आंख का आंसू न पोंछ सके तो वह मॉडल टिकाऊ नहीं हो सकता है। और एक स्वर में उन्होंने कहा कि दुनिया यदि अपनी इकोनॉमिक सिस्टम को टिकाऊ बनाना चाहती हो तो तुम्हें ऐसा मार्थ आर्थिक मॉडल लाना होगा जो सबकी आंख का आंसू पोंछे, पीड़ाओं की कीमत पर विकास ना हो, खुशहाली की कीमत पर विकास हो और खुशहाली की रोशनी हर घर तक पहुंचे, हर चेहरे तक पहुंचे। और इसी मॉडल को कहा गया कल्याणकारी अर्थव्यवस्था। यानी वो अर्थव्यवस्था जो सबकी आंख का आंसू पोंछे, वह अर्थव्यवस्था जो सब तक खुशियां लाए, वह अर्थव्यवस्था जो सब तक रोशनी लाए, उसे ही कहा गया वेलफेयर economy, कल्याणकारी अर्थव्यवस्था। यानी कुल मिला जुला करके बाजार चाहे समाजवाद का हो, बाजार चाहे पूंजीवाद का हो, दोनों बाजारों का विरोध होने लगा और एक मानवीय चेहरे वाले बाजारों की तलाश शुरू हुई और मानवीय चेहरे वाले बाजारों की तलाश आकर के खत्म हुई कल्याण, कल्याणकारी अर्थव्यवस्था।
और मॉडल दिया गया कि कोई भी अर्थव्यवस्था कल्याणकारी अर्थव्यवस्था तब कहलाएगी जब कमजोर वर्गों के लिए विशेष प्रयास किए जा रहे हों, जब उस अर्थव्यवस्था में मानव विकास पर ध्यान दिया जा रहा हो, जब उस अर्थव्यवस्था में गरीबों को गुणवत्ता युक्त जीवन दिया जा रहा है, जब उस अर्थव्यवस्था में पर्यावरणीय अर्थ स्थिरता को बनाए रखने की कोशिश की जा रही हो, वही कल्याणकारी अर्थव्यवस्था कहलाएगी। आज भारत की अर्थव्यवस्था भी कल्याणकारी अर्थव्यवस्था। आप भारत में देखिएगा कि कमजोर वर्गों के लिए विशेष प्रयास किए जा रहे हैं। गरीबों को मुफ्त आवास दिया जाता है, गरीबों को मुफ्त शौचालय दिया जाता है, गरीबों को मुफ्त बिजली दी जाती है, गरीबों को तमाम प्रकार की सब्सिडी दी जाती है। दी जाती है कि नहीं दी जाती है? दी जाती है भाई। मिड डे मील का भोजन दिया जाता है बच्चों के लिए, मुफ्त शिक्षा की व्यवस्था है, मुफ्त स्वास्थ्य की व्यवस्था है, तमाम प्रकार की स्वास्थ्य बीमा योजनाएं हैं। ये सब क्या है? यह इसलिए है ताकि कमजोर और गरीब वर्गों पर विशेष विशेष ध्यान दिया जाए। आज लोगों को मानव विकास पर, पर ध्यान दिया जा रहा है। राष्ट्रीय पोषण अभियान चल रहा है, पोषण पर काम किया जा रहा है, लोगों को सड़कें दी जा रही हैं, हर गांव की कनेक्टिविटी दी जा रही है, हर घर तक पेयजल को पहुंचाना जा रहा है। ये सब क्या है? मानव विकास पर ही ध्यान दिया जा रहा है। क्वालिटी युक्त लाइफ दिया जा रहा है, पर्यावरण स्थिरता को बनाए रखने की कोशिश की जा रही है, सतत विकास का मॉडल लेकर के आ रहा है। ये सब क्या है? ये सब कल्याणकारी अर्थव्यवस्था के ही लक्षण है। तो कल्याणकारी अर्थव्यवस्था कहां से आई, क्या-क्या इसके लक्षण हैं, इसे आपने समझ लिया। तो आज जब देखते होंगे कि प्रधानमंत्री घोषणा करते हैं कि हम गरीबों के लिए कर रहे हैं, महिलाओं के लिए कर रहे हैं, बच्चों के लिए कर रहे हैं, बुजुर्गों के लिए कर रहे हैं, विधवाओं के लिए कर रहे हैं, गांव गरीब किसान झुग्गी झोपड़ियों के लिए कर रहे हैं, तो इसका मतलब वो क्या कर रहे हैं? वो कल्याणकारी अर्थव्यवस्था की ओर जा रहे हैं। और वहीं जब प्रधानमंत्री कहते हैं कि हम प्राइवेट कंपनियों का प्राइवेटाइजेशन कर रहे हैं, हम विनिवेश कर रहे हैं, प्राइवेट सेक्टर को आगे बढ़ा रहे हैं, हम विदेशों से निवेश आ रहे हैं, तो इसका मतलब वो नव उदारवाद और नव पूंजीवाद की ओर जा रहे हैं। यानी आज भारत की अर्थव्यवस्था, और भारत ही नहीं पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था एक साथ नव उदारवादी भी है और एक साथ कल्याणकारी भी है। एक साथ नव उदारवादी भी है और एक साथ कल्याणकारी भी। तो आज जिस दौर में जा रहे हैं, जी रहे हैं हम, पूरी दुनिया नव उदारवाद की ओर आगे बढ़ रही है और साथ साथ कल्याण की ओर आगे बढ़ रही है। यानी आज की अर्थव्यवस्था की अगर कहे कि एक ऐसी बैलगाड़ी है, हमारी अर्थव्यवस्था या पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था एक ऐसी बैलगाड़ी है जिसका एक पहिया नव उदारवाद है तो दूसरा पहिया कल्याणकारी अर्थव्यवस्था का है। बात एकदम क्लियर हो गई। यह है असली Economy. Economy का मतलब सिर्फ जीडीपी, जीएनपी और इंडेक्स नहीं होता है। Economy का मतलब होता है पहले Economy के सैद्धांतिक पक्षों को पकड़िए। जब आप ये सैद्धांतिक पक्ष पढ़ लेंगे तो जब दूसरे चैप्टर में आएंगे देखेंगे तुरंत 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 चीजें आपको क्लियर होती रही। तो आइए, कल्याणकार और उदारवाद हो गया, अब आगे की ओर बढ़ते हैं। अब थोड़ी चर्चा करते हैं हम गांधीवादी अर्थव्यवस्था।
किसकी कहते हैं? गांधीवादी अर्थव्यवस्था की। हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी हैं, इनको आप लोग प्रणाम कर लीजिए, ठीक, और फिर इनके इकोनॉमिक मॉडल को पढ़ते हैं। गांधीवादी अर्थव्यवस्था, देखो गांधीवादी अर्थव्यवस्था और कुछ नहीं है। गांधी ने समय समय पर कुछ आर्थिक विचार दिए, इकट्ठा नहीं दिए, समय समय पर दिए। इन्हीं गांधी के आर्थिक विचारों का जब संकलन किया जाता है तो हम गांधीवादी, उसी को हम गांधीवादी अर्थव्यवस्था कहते हैं। यानी गांधी जी ने जो जो आर्थिक विचार दिए उनको ही जब एक साथ संकलित किया जाता है तो उसे ही हम कहते हैं गांधीवादी अर्थव्यवस्था। एक साथ इकट्ठा कर दिया जाए, गांधीवादी अर्थव्यवस्था बनी गई। ये गांधी जी के जो आर्थिक विचार थे ना, यह विभिन्न प्रकार की आर्थिक मॉडल से प्रेरित थे। यानी यूं कहिए कि कई प्रकार की अर्थव्यवस्थाओं के कुछ तत्वों को लेकर के, कई प्रकार, कई लोगों के आर्थिक विचारों को कुछ तत्वों को लेकर के और उसे भारतीय परिवेश में गांधी ने ढाल दिया, वही गांधीवादी अर्थव्यवस्था। अगर हम गौर से देखें तो गांधी के जितने भी आर्थिक विचार हैं सब समाजवादी सिद्धांतों से प्रेरित हैं तथा टॉलस्टॉय और रस्किन के विचारों से प्रभावित हैं। यानी कहा जाए कि जो गांधी का आर्थिक मॉडल है वह भारतीय परिस्थितियों में जरूर उभरा है, भारत को लेकर के जरूर उभरा है, लेकिन उस पर विचार समाजवादी अर्थव्यवस्था के हैं और टॉलस्टॉय और रस्किन के का ज्यादा प्रभाव पड़ा है। टॉलस्टॉय के आर्थिक विचारों का गांधी पर बहुत प्रभाव है, रस्किन के आर्थिक विचारों का गांधी पर बहुत प्रभाव है। यानी कह सकते हैं कि समाजवाद, टॉलस्टॉय और रस्किन के आर्थिक विचारों को गांधी ने खिचड़ी बना दिया, कुकर में पका दिया, और जो कुकर था वो भारतीयता का कुकर था, और यहीं से निकले गांधी के आर्थिक सिद्धांत। गांधी के जो आर्थिक विचारों की अगर बात करें तो गांधी के आर्थिक विचारों का उद्देश्य था अधिक से अधिक रोजगार को जन्म देना। गांधी कहा, कहा करते थे कि भारत में श्रम की प्रचुरता है, भारत में श्रमिकों की संख्या अधिक है, इसलिए गांधी का मानना था कि भारत में वही आर्थिक विचार सस्टेन कर, कर सकता है कि जो रोजगार को बढ़ावा दे। या यूं कहिए कि गांधी का मानना था कि भारत में वही आर्थिक मॉडल सफल हो सकता है जो रोजगार उन्मुख हो, जो अधिक से अधिक हाथों को काम दे। यानी गांधी के अर्थव्यवस्था को समझना है तो पहले गांधी के उद्देश्य को समझ लीजिए। तो सीधा सीधा उद्देश्य है अधिक से अधिक हाथ को काम देना। अब आइए गांधी के इस आर्थिक मॉडल की थोड़ी दो चार विशेषताओं की बात करते हैं जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण है। हम सभी दो ही चार विशेषताएं हैं जो बहुत महत्वपूर्ण है। तो गांधी के आर्थिक मॉडल की जो पहली विशेषताएं हैं उसे हम कहते हैं विकेंद्रीकरण। गांधी के आर्थिक मॉडल की जो पहली विशेषता है उसे ही हम कहते हैं विकेंद्रीकरण। अब क्या है, दरअसल गांधी जी का एक मानना था कि स्थानीय जरूरतों के हिसाब से छोटे-छोटे उद्योग ग्रामीण स्तर पर स्थापित किए जाएं। गांधी कहते थे कि इतने बड़े देश के लिए एक योजना नहीं हो सकती है, गांधी कहते थे कि जिस जिले की जो जरूरत है, जहां जो उत्पादन होता है, उसी से संबंधित उद्योग लगा दो। अगर कि, किसी जिले में कपास का उत्पादन होता है तो कपड़े बुनने का उद्योग लगाओ। किसी जिले में नारियल का उत्पादन होता है तो नारियल का तेल बनाने का, नारियल से रस्सी बनाने का उद्योग लगाओ। किसी जिले कहीं पशुपालन अधिक होता है तो पशु आधारित व्यवस्था को आगे बढ़, डेयरी लगा दो। कहीं कृषि अधिक होता है तो कृषि पर जोर दो। कहीं बागवानी अधिक होती है तो बागवानी पर जोर दो। कहीं खनन अधिक होता है तो खनन पर जोर दो। यानी गांधी कहते थे कि इतने बड़े देश में दिल्ली से बैठ करके आप पूरे देश के लिए एक आर्थिक मॉडल तय नहीं कर सकते हैं, दिल्ली से बैठ करके एक योजना नहीं बना सकते। और जब आप दिल्ली से बैठ करके योजना बनाएंगे, दिल्ली से बैठ करके आर्थिक मॉडल तय करेंगे तो वो केंद्रीकृत आर्थिक मॉडल हो जाएगा। गांधी कहते थे ना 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 ना, इसकी जरूरत नहीं है। गांधी कहते थे बहुत बड़ा देश है, बड़ी विविधताओं से बड़ा देश है, स्थानीय स्तर पर स्थानीय उत्पादन के साधन हैं और स्थानीय स्तर पर स्थानीय जरूरतें हैं। तो गांधी कहते थे कि स्थानीय जरूरतों के हिसाब से छोटे-छोटे उद्योग ग्रामीण स्तर पर ही लगाए जाएं, जो स्थानीय संसाधनों का, लोकल रिसोर्सेज का ही प्रयोग करे। ये गांधी अर्थव्यवस्था की इसी विशेषता को कहा गया विकेंद्रीकरण। यानी गांधी जब विकेंद्रीकरण की बात करते हैं तो इस बात की बात करते हैं कि जहां जो उत्पादन हो रहा है और जहां जो जरूरत हो रही है उसी के में सामंजस्य बिठा करके उद्योग लगाए जाए और कोशिश किया जाए जो उद्योग लगाए जाए वो मानव को अधिक रोजगार दे, यानी मानव श्रम को ज्यादा महत्व दिया जाए, हाथ से चलने वाली मशीन लगाए जाए। यह है विकेंद्रीकरण का मतलब। इसी से मॉडल से निकला गांधी अर्थव्यवस्था की दूसरी विशेषता, जिसे गांधी ने कहा था कि हम कुटीर उद्योगों पर बल देंगे। गांधी कहते थे एक ऐसे आर्थिक मॉडल को लाइए जहां कुटीर उद्योगों पर बल दिया जाए। कुटीर उद्योग मतलब वे छोटे-छोटे उद्योग जो हाथ से चलती हों, हैं मशीन, लेकिन उन मशीनों को चलाने वाले कौन लोग होंगे? मानव होगा, ताकि अधिक से अधिक लोगों को रोजगार मिले। इसी को कहा गया गांधी की अर्थव्यवस्था की दूसरी विशेषता, जिसका कहा जाता है कुटीर उद्योगों पर बल। गांधी जी कुटीर उद्योगों को काफी महत्व देते थे क्योंकि इससे स्थानीय स्तर पर रोजगार उत्पन्न होते थे। गांधी जानते थे कि भविष्य का भारत गांव को छोड़ने का और शहरों के बसने का भारत हो जाएगा और पलायन की एक त्रासदीपूर्ण कहानी लिखी जाएगी। इसलिए गांधी कहते थे स्थानीय स्तर पर उद्योग लगाइए, कुटीर उद्योग लगाइए, हर हाथ को काम दीजिए, रोजगार उत्पन्न कीजिए, समस्त भारत एक साथ बढ़ेगा। तो गांधी के विकेंद्रीकरण से ही यह बात निकली थी कि कुटीर उद्योगों पर बल दिया जाए, तो ये हो गई दूसरी विशेषता। तीसरी विशेषता थी, यह गांधी का एक प्रकार से बहुत मजेदार आर्थिक दर्शन है और यह भारत की मिट्टी से निकला हुआ आर्थिक दर्शन है। गांधी कहते थे मानव श्रम पर की गरिमा पर बल दिया जाए। ऐसी बात क्यों कहते थे भाई? देखो, आप लोगों ने गौर किया होगा कि हमारे देश में नारा तो दिया जाता है कि कोई काम छोटा बड़ा नहीं होता है, नारा दिया जाता है ना, सब लोग कहते मिल जाएंगे, काम काम होता है, छोटा बड़ा नहीं होता है, ये कहते तो सब लोग मिल जाएंगे, लेकिन उनकी नजर में छोटे काम भी हैं, बड़े काम भी हैं। अगर भाई कोई काम छोटा और बड़ा नहीं होता है तो सब काम को एक समान सम्मान दिया जाना चाहिए। तो जो सम्मान विश्वविद्यालय के प्रोफेसर को मिलना चाहिए वही सम्मान चौराहे पर जूता सिलने वाले मोची को भी मिलना चाहिए। तो क्या दोनों को बराबर सम्मान मिलता है? नहीं मिलता है। पहली बात ये, हमारे भारत में कुछ काम को छोटा काम माना जाता है, ये समाज का मत है, और कुछ काम को बड़ा काम माना जाता है। अधिकतर उन कामों को छोटा काम माना जाता है जिसमें शरीर का श्रम ज्यादा है। और आज तो स्थितियां बहुत बदली है। आप लोग 21वीं शताब्दी की पीढ़ी हैं, अपने घर में अपने मम्मी पापा से पूछिएगा, गांधी का जो दौर था उसमें माना जाता था कि जो जमींदार साहब है, राजा साहब है, बड़े लोग हैं, यह श्रम वाला काम नहीं करेंगे। खेत में हल चलाना ये लोग बेइज्जती समझते थे, श्रम करना बेइज्जती समझते थे, कुदाल चलाना बेइज्जती समझते थे, गाय भैंस पालना बेइज्जती समझते थे। यानी जितने भी श्रम वाले काम है कहा जाता था ये निम्न काम है। गांधी इस समाज की नब्ज को पकड़ते थे, इसीलिए कहा जाता है गांधी से बड़ा कोई राजनेता नहीं हुआ, क्योंकि गांधी समाज की नब्ज पकड़ते थे। तो गांधी ने देखा कि अगर हमें अपने देश की economy को आगे बढ़ाना है तो जो काम की बेइज्जती की जाती है, कि इस काम को सम्मान दिया जाता है, उस काम को सम्मान नहीं दिया जाता है। और गांधी ने यह भी देखा विशेष करके जो शारीरिक श्रम वाले काम हैं उनको गरिमा में स्थान नहीं दिया गया है, उनको निम्न स्थान दिया गया है, इसलिए लोग शारीरिक श्रम वाले काम से भागते भी हैं। तो गांधी ने अपने आर्थिक दर्शन में सबसे पहले तो मानव श्रम की गरिमा पर जोर दिया। गांधी ने साफ साफ कहा कि हर व्यक्ति को रोटी का श्रम करना चाहिए। गांधी ने कहा राजा हो, जमींदार हो, वकील हो, प्रोफेसर हो, कलेक्टर हो, कम से कम इतना पसीना बहाओ जितनी रोटी खाते हो। गांधी कहते थे श्रम करना ही सबसे बड़ी पूजा है। इसलिए गांधी अपना सारा काम खुद करते थे। गांधी जिस बकरी का दूध पिला बकरी का दूध पीते थे, उस बकरी के लिए चारा भी खुद लाते थे, अपने लिए पहनने का कपड़ा भी बुनते थे, अपने आश्रम में, जिस आश्रम में उनके हजारों लाखों अनुयायी हुआ करते थे, लेकिन गांधी जी अपना खाना खुद बनाते थे।
इतना ही नहीं, गांधी जी जो जब कहीं बाहर जाते थे तो जब किसी अस्थायी शौचालय का प्रयोग करते थे तो उसके शौच का मैला दूसरी जगह रखा जाता था, तो गांधी अपने शौच को के मैले को खुद ही बड़े से तसले में रख करके अपने सर पर जा करके डाल करके आते थे। यानी अपना सारा काम खुद करते थे ताकि गांधी प्रेरणा बन सके कि कोई भी काम छोटा और बड़ा नहीं होता। इसलिए गांधी ने अपने आर्थिक दर्शन में इस मानव श्रम की गरिमा पर बहुत जोर दिया और एक प्रकार से अपने आर्थिक दर्शन द्वारा भारतीय समाज की एक कुरीति पर भी बहुत तेजी से प्रहार किया। तो मानव श्रम की गरिमा पर जोर देना गांधी के आर्थिक दर्शन की तीसरी विशेषता। इसके साथ साथ गांधी के आर्थिक दर्शन की एक विशेषता थी, चौथी विशेषता थी, जिसे कहा गया है इच्छा का न्यूनीकरण। इच्छा का न्यूनीकरण ये गांधी के आर्थिक दर्शन की चौथी विशेषता थी। गांधी कहते थे कि पृथ्वी के हर आदमी को अपनी इच्छाओं को थोड़ा कम करना चाहिए। यहां गांधी ने स्पष्ट कहा कि इच्छा और लालच में अंतर होता है। इच्छा वो होती है जो सकारात्मक तरीके से प्राप्त किया जाए और बेलगाम इच्छा वो होती है जो लालच बन जाती है, जिसमें कहा जाता है कि सबसे ज्यादा हम ही प्राप्त कर ले, अन्य कोई नहीं प्राप्त कर। तो गांधी ने कहा अपनी लालच को कम कीजिए, क्योंकि गांधी का मानना था कि जो पृथ्वी है यह हर आदमी की जरूरत को पूरा करने के लिए पर्याप्त मात्रा में संसाधन प्रदान करती है, लेकिन हर आदमी के लालच के लिए नहीं। गांधी कहते थे कि इस दुनिया में जितने लोग हैं सबकी जरूरतें यह पृथ्वी पूरा कर सकती है, लेकिन दुनिया में एक भी आदमी का लालच पूरा नहीं कर सकती। तो गांधी कहते थे आपकी लालच नहीं पूरा हो सकती है, आपकी इच्छा पूरी हो सकती है। इसलिए इस धरती को खुशहाल बनाए रखना है, सुजलाम सुफलाम बनाए रखना है, तो आपको इच्छाओं का न्यूनीकरण करना होगा, आपको महत्वाकांक्षा और लालच के भेद को समझना होगा। तो गांधी के आर्थिक दर्शन की चौथी विशेषता इच्छा के न्यूनीकरण थी। गांधी के आर्थिक दर्शन की जो पांचवी विशेषता थी उसे कहा गया है ट्रस्टीशिप या न्यासधारिता। तारीफ भी सबसे अधिक इसी की हुई और आलोचना भी सबसे अधिक इसी की हुई। कहा इस, इसके बारे में, ट्रस्टीशिप के बारे में भी यही कहा गया कि एक ऐसा सिद्धांत है जो देखने सुनने में अच्छा लगता है लेकिन धरातल पर नहीं उतारा जा सकता। कई बार इससे मेंस प्री में क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो आइए समझते हैं ट्रस्टीशिप या न्यासधारिता होती क्या है। गांधी का ट्रस्टीशिप का मॉडल है, उसको मैं बहुत आसानी से समझा देता हूं। गांधी कहते हैं कि कुछ लोग इकट्ठा होंगे, ये ढेर सारे लोग इकट्ठा हो गए, एक दो तीन चार पांच, ये पांच लोग इकट्ठा हो गए, मान लो पैसे वाले लोग हैं, उद्योगपति लोग हैं। गांधी कहते थे कि ये लोग इकट्ठा होंगे और आपस में मिलकर के क्या लगाएंगे, उद्योग लगाएंगे। ठीक, उद्योग लगा दिया, पांच उद्योगपति मिले, उद्योग लगा दिया। गांधी कहते थे ठीक है, इकट्ठा हुए, उद्योग लगाए। गांधी कहते थे अब ये उद्योग कमाएगा, इस उद्योग से पैसा मिलेगा। ठीक, तो गांधी कहते थे इस उद्योग से जो पैसा मिलेगा, कुछ पैसा निकाल लिया जाए जिससे उद्योग का संचालन का खर्च निकल गया। यानी गांधी कहते थे कि जो पैसा मिलेगा इससे पहले क्या निकाल लिया जाए, उद्योग के संचालन का खर्च निकाल लिया जाए। उसके बाद जो ये पांच लोग मिले हैं, ये लोग अपना खर्चा निकाल लें, अपना खर्च निकाल लें, भाई इनको भी तो अपना जीवन जीना है। गांधी कहते हैं कि अब जो शेष पैसा बचे वह पैसा गरीबों के उत्थान में लगाएं, कि गरीबों का अधिक से अधिक उत्थान हो। सुनने में तो यह बात बड़ी अच्छी लगती, और अगर हम एक ऐसी दुनिया बना पाएं तो इससे खूबसूरत दुनिया, इससे सुजलाम सुफलाम वाली दुनिया कुछ हो ही नहीं सकती है। लेकिन व्यवहार में यह संभव नहीं, क्योंकि मान लीजिए ये पांच लोग इकट्ठा होंगे, क्यों इकट्ठा होंगे? प्रॉफिट के लिए। अब ये पांच लोग इकट्ठा होंगे, उद्योग लगाएंगे, पैसा कमाएंगे। मान लीजिए सौ रुपये कमाया तो बीस रुपया इनके, मान लीजिए इनके उद्योग का खर्च हुआ, बीस रुपये में अपना खर्च या तीस रुपया अपना खर्च निकाल लिए, शेष पचास रुपया ये बचे हुए दूसरे लोगों के उत्थान में लगाएंगे। जबकि ये सारा काम ही कर रहे हैं ये पचास रुपया के लिए। अब दिक्कत यह है कि अगर ये पैसा पचास रुपया सारे लोगों के उत्थान में लगा देंगे तो दूसरे उद्योग में निवेश कहां से करेंगे, ये दिक्कत है। और तीसरी चीज, देश में ढेर सारे लोग कहेंगे हमको गरीबे बनने में ठीक है, हमारा ये है ना, कुछ अमीर लोग गांधी के विचार से प्रेरित प्रभावित होकर के काम धंधा कर रहे हैं, पैसा बचाएंगे, हमें आकर के रोटी कंबल कपड़ा बांट देंगे, हमारा घर और बनवा देंगे, हमारी व्यवस्था, तो हम सोते ही हैं। तो गांधी का एक ट्रस्टीशिप वाला जो सिद्धांत है, यह उच्च मानवता का सिद्धांत है, लेकिन व्यवहारिक रूप से यह सिद्धांत सक्सेस नहीं है। इसीलिए ट्रस्टीशिप का सिद्धांत बहुत सक्सेस नहीं हुआ। तो गांधी के इसी मॉडल को हम ट्रस्टीशिप का मॉडल कहते हैं, ठीक, जहां कहा जाता है कि हर उद्योगपति अपना उद्योग के संचालन का खर्च निकालेगा, अपना खर्च निकालेगा और जो शेष प्रॉफिट बचता है उसे गरीबों के उत्थान में लगाएगा। ये रही गांधी की आर्थिक विचारधारा। मुझे उम्मीद है कि आप लोग गांधी का आर्थिक दर्शन समझ गए। अब थोड़ी सी बात करते हैं हम नेहरू के भी आर्थिक मॉडल की, जिसे नेहरूवादी अर्थव्यवस्था कहा जाता है। इसे हम यहाँ केवल इसके सैद्धांतिक पक्ष में पढ़ाएंगे। जब दूसरे चैप्टर में हम प्लान्ड Economy पढ़ाना शुरू करेंगे, नियोजित आर्थिक विकास पढ़ाना शुरू करेंगे, तो वहां हम नेहरूवादी अर्थव्यवस्था की, जिसे नेहरू और महालनोबिस का मॉडल कहा जाता है, इसको और विस्तार से समझ। तो थोड़ा सा हम नेहरूवादी अर्थव्यवस्था की बात करते हैं।
दरअसल नेहरू का जो आर्थिक मॉडल है यह समाजवाद से बड़ा प्रेरित और प्रभावित है, लेकिन पूर्णतः समाजवादी नहीं है। नेहरू ने क्या किया कि समाजवाद से ढेर सारे तत्व लिए, सभी तत्व नहीं लिए, समाजवाद से ढेर सारे तत्व लिए और कुछ अपने विचारों का समावेश कर दिया, और जो बात निकल कर आई उसे ही नेहरू का आर्थिक मॉडल कहा गया, उसे नेहरू का आर्थिक दर्शन कहा गया और उसे ही नेहरूवादी अर्थव्यवस्था कहा। यानी कुल मिला जुला करके समाजवादी विचारों और नेहरू के विचारों का जो मिला जुला रूप है वही नेहरूवादी अर्थव्यवस्था है। फिर से सुनिए, समाजवादी विचारों और नेहरू जी के विचारों का जो मिला जुला रूप है वही समाज, वही नेहरूवादी अर्थव्यवस्था है। जब हम प्लान्ड इकोनॉमिक डेवलपमेंट पढ़ाएंगे, योजनाएं वाले पढ़ाएंगे, तो हम विस्तार से पढ़ाएंगे नेहरू और महालनोबिस का आर्थिक मॉडल। यहां सिर्फ नेहरूवादी अर्थव्यवस्था के हम प्रेरक तत्वों पर बात कर रहे हैं। तो समाजवाद के कुछ तत्व और नेहरू के खुद के अपने कुछ विचार जब मिलते हैं तो जो इकोनॉमिक मॉडल धरातल पर उतरता है उसे ही नेहरूवियन इकोनॉमिक मॉडल कहते हैं, नेहरूवादी अर्थव्यवस्था। अब क्या है इस इकोनॉमिक मॉडल, थोड़ा समझते हैं, इसके दो प्रमुख लक्षण समझते हैं। नेहरू के आर्थिक मॉडल में या, या यूं कहिए कि नेहरू जी का मानना था कि केंद्र के सरकार के स्तर पर, यानी केंद्रीय सरकार के स्तर पर योजनाएं बनाई जाएं, केंद्र सरकार योजनाएं बनाए और साथ-साथ केंद्र सरकार ही बुनियादी ढांचा, भारी उद्योग, उच्च शिक्षा, ऊर्जा आदि क्षेत्रों में उद्योगों की स्थापना करे। यानी नेहरू जी कहते थे कि बुनियादी ढांचा यानी सड़क सरकार बनाए, बंदरगाह सरकार बनाए, जहाजें सरकार उड़ाए, रेल सरकार चलाए, ये सब काम सरकार करे। जो भारी उद्योग है, स्टील इंडस्ट्री है, कॉपर इंडस्ट्री है, एल्युमिनियम इंडस्ट्री है, हैवी इंडस्ट्री है, उसे कौन लगाए? सरकार लगाए। नेहरू कहते थे कि जो उच्च शिक्षा है, यूनिवर्सिटीज इत्यादि है, हायर रिसर्च इंस्टीट्यूट है, वो कौन लगाए? सरकार लगाए। नेहरू जी कहते थे ऊर्जा के जो उद्योग हैं वो सरकार लगाए। अर्थात अर्थव्यवस्था के बड़े सेक्टर का नेतृत्व सरकार करे, यानी अर्थव्यवस्था में मेन लीडर की भूमिका में क्या हो? सरकार हो। गौर से देखो तो समाजवाद का प्रभाव यहां दिखता। तो नेहरू कहते हैं कि मेन स्ट्रीम में कौन खड़ी हो? सरकार हो। सरकार कंपनियां लगाए, कंपनियां काम करे और अर्थव्यवस्था को आगे ले जाए। लेकिन नेहरू प्राइवेट सेक्टर को भूलते नहीं है, प्राइवेट सेक्टर को छोड़ते नहीं है, प्राइवेट सेक्टर का विरोध नहीं करते हैं। नेहरू कहते हैं कि हम प्राइवेट सेक्टर का विरोध नहीं कर रहे हैं, बल्कि नेहरू प्राइवेट सेक्टर को भी जगह देते हैं। नेहरू कहते हैं कि प्राइवेट सेक्टर छोटे-छोटे उद्योग लगाए, स्मॉल इंडस्ट्रीज की स्थापना पर अपना ध्यान केंद्रित करे। यही था नेहरू का आर्थिक। यानी कहते हैं कि मेन रोल में सरकार हो, मेन रोल में कौन हो? सरकार हो। देखो यहां नेहरू जी हैं और बड़े हैवी इंडस्ट्रीज की स्थापना कर रहे हैं। नेहरू कहते थे मेन रोल में सरकार हो अर्थव्यवस्था में, और सहयोगी के रूप में कौन हो? प्राइवेट सेक्टर हो। यही नेहरू का अपना विचार था। समाजवाद से उन्होंने क्या लिया कि अर्थव्यवस्था में लीडर की भूमिका में कौन होगा? तो सरकार होगी। पूंजीवाद से उन्होंने क्या लिया कि प्राइवेट सेक्टर भी अस्तित्व में रहेगा लेकिन मेन रोल में नहीं रहेगा। यही नेहरू का अपना आर्थिक मॉडल है, इसी को मिश्रित अर्थव्यवस्था भी कहते हैं। लेकिन यहाँ हम मिश्रित अर्थव्यवस्था पर चर्चा नहीं कर रहे हैं, यहाँ हम वो चर्चा करेंगे नियोजित आर्थिक विकास में। तो कुल मिला जुला करके नेहरू का आर्थिक दर्शन ये कहता है कि हम एक ऐसी Economy की रचना करें, हम एक ऐसे कारण, ऐसे अर्थव्यवस्था की ओर जाएं जहां सरकार लीडर के रूप में हो, प्राइवेट सेक्टर सपोर्टिंग के रूप में। अब ये बात भी उठती है कि आखिर नेहरू के आर्थिक मॉडल में समाजवाद के बहुत सारे तत्व शामिल हैं। तो एक सवाल उठता है, परीक्षाओं में उठाया जाता है कि नेहरू ने समाजवाद को क्यों अपनाया। तो नेहरू के समाजवाद के अपनाने के पीछे की कुछ पर्याप्त वजह थी। पहली वजह यह थी कि नेहरू अपने समय में सोवियत संघ रूस के मॉडल से बहुत प्रभावित थे, क्योंकि जो नेहरू, आज का रूस आपको एक कमजोर रूस दिखता है, नेहरू के समय में जो सोवियत रूस था उसने दिखा दिया था कि विकास को तेजी से प्राप्त किया जा सकता है, गरीबी को तेजी से हटाई जा सकती है। नेहरू के दौर में रूस में कोई गरीब था ही नहीं। दुनिया में रूस पहला देश था जिसने दिखा दिया था कि गरीब और अमीर के बीच की खाई को पाटा जा सकता है। नेहरू इससे बड़े आकर्षित थे। नेहरू भी एक ऐसा देश बनाना चाहते थे जहां कोई गरीब हो ही नहीं, जहां रोटी, कपड़े, मकान, शिक्षा, स्वास्थ्य की समस्याएं ना हो। और ये रूस ने करके दिखा दिया था। इसलिए रूसी समाजवाद को अपनाने की एक बड़ी वजह यह थी। दूसरी जो बड़ी वजह थी वो विचार के स्तर पर। नेहरू राज्य के कल्याणकारी स्वरूप अर्थात वेलफेयर स्टेट की संकल्पना में बहुत भरोसा रखते। नेहरू का कहना था कि राज्य कोई व्यापार की करने की संस्था नहीं है, राज्य कोई शासन करने की संस्था नहीं है। नेहरू राज्य को ना तो व्यापारी मानते थे न तो शासन करने वाली संस्था मानते थे। नेहरू का कहना था कि राज्य का अंतिम उद्देश्य अधिकतम लोगों का अधिकतम कल्याण सुनिश्चित। नेहरू कहते थे कि हम चुन करके इसलिए नहीं आएंगे कि हम ट्रेड करेंगे, हम चुन करके इसलिए नहीं आएंगे कि हम शासन करेंगे, हम चुन करके इसलिए आएंगे, हम शासन में इसलिए बैठेंगे कि हम अधिकतम लोगों का कल्याण सुनिश्चित।
जो हमारे संविधान का, जो हमारे संविधान का दर्शन है, प्रस्तावना है, इसे नेहरू ने ही लिखा है, प्रियम्बल को नेहरू ने ही लिखा है। और इस प्रियम्बल में आपको नेहरू के विचारों की झलक कि वे कैसा भारत बनाना चाहते हैं, एक ऐसा भारत जिसमें सोशल जस्टिस हो, इकोनॉमिकल जस्टिस हो, पॉलिटिकल जस्टिस हो। यही तो सर्वोच्च भारत हो सकता है, यही तो सर्वश्रेष्ठ भारत हो सकता है। और वो हमारे प्रियम्बल में है, प्रस्तावना में है। प्रस्तावना के एक एक शब्द नेहरू द्वारा लिखे गए, नेहरू द्वारा गढ़े गए। और ये सिर्फ शब्द नहीं है, यह नेहरू के विचार है। और यही तो कल्याणकारी राज्य की पहचान है। वह राज्य जो सामाजिक न्याय दे, वह राज्य जो आर्थिक न्याय दे, वह राज्य जो राजनैतिक। तो चूंकि नेहरू कल्याणकारी राज्य पर बहुत भरोसा करते थे, इसलिए नेहरू ने समाजवादी अर्थव्यवस्था के ढेर सारे तत्वों को, साथ ही साथ नेहरू एक चीज पर दृढ़ प्रतिज्ञ थे, वो था समानता। नेहरू असमानता का हर रूप का विरोध करते थे। दुनिया में वो कोई भी चीज जो असमानता को जन्म देती है, जो असमानता को आगे बढ़ाती है, नेहरू हमेशा उसके जीवन पर्यंत खिलाफ रहे। नेहरू कहते थे कि मैं उस दुनिया की कल्पना ही नहीं कर सकता जिसमें असमानता के तत्व मौजूद है। नेहरू कहते थे असमानता किसी रूप में कहीं भी होगी, मैं जीवन पर्यंत आखिरी सांस तक लड़ूंगा, और नेहरू उससे लड़ते रहे। चूंकि नेहरू समानता के मूल्यों में बहुत विश्वास करते थे और समाजवाद भी अपनी प्रस्तावना में समानता को ही महत्व देता है, समाजवादी अर्थव्यवस्था भी समानता पर जोर देती है, तो इसीलिए नेहरू ने समाजवाद। साथ ही साथ जब देश स्वतंत्र हुआ तो व्यवहारिक कारण एक ये भी था कि हमारे देश में प्राइवेट सेक्टर बहुत मजबूत नहीं था, और जब प्राइवेट सेक्टर मजबूत नहीं था तो स्वाभाविक सी बात है अर्थव्यवस्था के लीड रोल में सरकार को ही आगे आना था। इसलिए नेहरू बाद नेहरू ने अपने देश की व्यवहारिकता को देखते हुए अपने आर्थिक मॉडल में सरकार को आगे बढ़ाया। तो ये है नेहरू का आर्थिक मॉडल। मुझे उम्मीद है आपको बातें समझ में आ गई। हमने आपको पूंजीवाद समझा दिया, साम्यवाद समझा दिया, समाजवाद समझा दिया, नव पूंजीवाद और नव उदारवाद समझा दिया। हमने आपको कल्याणकारी अर्थव्यवस्था का मॉडल समझा दिया, हमने आपको गांधीयन अर्थव्यवस्था का मॉडल समझा दिया, हमने आपको नेहरूवियन अर्थव्यवस्था का मॉडल समझा दिया। अब एक आखिरी मॉडल की ओर चलते हैं जिसे कहा जाता है हरित अर्थव्यवस्था, हरित अर्थशास्त्र। आजकल ये बहुत प्रचलित और लोकप्रिय शब्द है। अब हम थोड़ा चर्चा करते हैं ग्रीन economy पर।
तो जब हम बात करते हैं ग्रीन Economy का, तो इसका मतलब होता है कि हम ऐसे आर्थिक मॉडल की ओर चले जो पर्यावरण संतुलन के भी, के लिए भी काम करे। दरअसल जो 20वीं शताब्दी थी ना, पिछली शताब्दी थी ना, उसके कुकर्मों का परिणाम अब ये शताब्दी झेल रही है। पिछली शताब्दी सिर्फ अंधाधुंध विकास की ओर भाग रही थी। बात चाहे पूंजीवाद की हो, बात चाहे समाजवाद की हो, बात चाहे नवउदारवाद की हो, बात चाहे वेलफेयर Economy की हो, परवाह किसी ने प्रकृति की नहीं की। आज जल, जंगल, जमीन, वायु सब संकट में है और याद रखिएगा, यदि जल, जंगल, जमीन, वायु सब संकट में है तो मानव का अस्तित्व भी सुरक्षित नहीं, क्योंकि मानव का अस्तित्व तो ही इनसे ही है। आज हम जिस क्लाइमेट चेंज और ग्लोबल वार्मिंग के मुहाने पर खड़े हैं, अगर रुके नहीं तो ये क्लाइमेट चेंज और ग्लोबल वार्मिंग ही मानव को बहुत भारी पड़ेंगे और मानव के अस्तित्व को ही समाप्त कर। इसलिए 21वीं शताब्दी में चिंता होने लगी है कि मानव के अस्तित्व को कैसे संभाला जाए, कैसे बचाया जाए। इसीलिए ऐसे आर्थिक मॉडल खोजे जा रहे हैं जो प्रकृति और विकास को एक साथ लेकर के चलती, जहां विकास और प्रकृति के बीच विरोध न हो, सह अस्तित्व हो, संतुलन हो। और इसी विकास मॉडल की जब तलाश शुरू हुई तो निकल करके आई ग्रीन Economy, हरित अर्थव्यवस्था या ग्रीन economics या हरित अर्थशास्त्र। तो दरअसल आइए एक एक मुद्दे पर चर्चा करते हैं हरित अर्थशास्त्र। अगर हम कहें तो हम कहेंगे कि आर्थिक विकास के बाद वायु, जल और भूमि प्रदूषण जैसी पर्यावरणीय लागतों ने मानव और सामाजिक कल्याण पर दबाव डाला था 20वीं शताब्दी में। और इतना ही नहीं किया, इसने आर्थिक विकास को गैर अस्थाई बना दिया। यहां गैर अस्थाई का मतलब यह है, अरे भैया मानव ही नहीं रहेगा तो विकास किसके लिए, मानव ही नहीं रहेगा तो विकास किसके लिए। विकास तो वो होना चाहिए जो सदियों तक, शताब्दियों तक चिरंतन रहे, निरंतर रहे। हम तो उस मुहाने पर खड़ा हैं कि हम ही नहीं रहेंगे, मानव समाज ही नहीं रहेगा तो क्या होगी ये सड़कें, पुल, डैम, रेलवे। इसी को कहा जा रहा है कि पिछली शताब्दियों के विकास ने विकास को गैर अस्थायी बना दिया। इतना ही नहीं, इसने ढेर सारे प्राकृतिक संसाधनों को समाप्त कर दिया और परिणाम यह हुआ कि प्रकृति की उत्पादकता में काफी कमी आने लगी।
इसी परिवेश में ग्रीन Economy की बात चली और इसी परिवेश में ग्रीन Economy उभर करके सामने आई। जो ग्रीन Economy को एक लाइन में कहा जाए, हरित अर्थशास्त्र को एक लाइन में कहा जाए, तो हम कह सकते हैं अर्थशास्त्र का सिद्धांत स्थिरता के मुद्दों पर जोर देता है। जो हरित अर्थशास्त्र है वह विकास की स्थिरता के मुद्दों पर जोर देता है। एक ऐसे विकास के मॉडल पर जोर देता है जो 2021 में भी सस्टेनेबल हो, 2050 में भी सस्टेनेबल हो, 5050 में भी सस्टेनेबल हो, हर पीढ़ी की जरूरतें हों, हर पीढ़ी की जरूरतों को पूर्ति करे। यानी कुल मिला जुला करके मनुष्य और प्रकृति के बीच के सामंजस्यपूर्ण संबंधों की सलाह देता है हरित अर्थशास्त्र, क्योंकि इसके पहले का जितना भी विकास मॉडल था उसने प्रकृति के साथ शत्रुओं जैसा व्यवहार किया। हरित अर्थशास्त्र कहता है ना ना, मानव और प्रकृति के बीच सामंजस्यपूर्ण संबंध होने चाहिए, ठीक, व्यवहारिक संबंध होने चाहिए, सहयोगी संबंध। हम कुछ उदार उदाहरणों की बानगी से देखेंगे कि कैसे पिछली शताब्दियों के विकास ने प्रकृति का कितना नुकसान किया और प्रकृति के प्रति कैसे शत्रुतापूर्ण रवैया अपनाया। अगर इसके कुछ उदाहरण हम अपने भारत से ही लेते हैं, दुनिया भर में यही हुआ। अगर हम भारत के उदाहरणों से लें तो भारत में हरित क्रांति आई और हरित क्रांति ने कृषि के व्यवसायीकरण पर खूब जोर दिया। एक तरफ जहां अनाज के उत्पादन पर जोर दिया, वहीं कृषि के व्यवसायीकरण पर भी जोर दिया। अब हरित क्रांति और कृषि का व्यवसायीकरण सफल तो हुआ क्योंकि अनाजों के उत्पादन में भी वृद्धि हुई, दूसरी तरफ व्यवसायिक खेती की ओर भी भारत बढ़ा। लेकिन इन सबका परिणाम क्या निकला? इन सबके परिणामों ने भूमि को खराब कर दिया। भारत की भूमि बंजर हो गई, बड़ी मात्रा में भूमि बंजर हो गई। जो नहीं हुई है उस भूमि की पोषकता समाप्त हो गई है। अब उस मिट्टी को हर साल अधिक से अधिक फर्टिलाइजर चाहिए। अब उस मिट्टी में जो अनाज उत्पन्न हो रहा है उसमें पोषक तत्व तो कम हो गए हैं। याद रखिएगा, अगर जमीन का स्वास्थ्य सुरक्षित नहीं है तो हमारा आपका स्वास्थ्य भी सुरक्षित नहीं है। और जब स्वास्थ्य ही नहीं होगा तो सारा विकास लेके क्या करेंगे? तो हरित क्रांति ने, कृषि के व्यवसायीकरण ने पूरे के पूरे जमीन के स्वास्थ्य को खराब कर दिया। अगर हम सिंचाई के मामले को देखें तो भूजल का ओवरड्राफ्ट हो गया है। ढेर सारे नलकूप हमने लगाए और बेतरतीब पानी निकाला, बिजली आई, मोटर चलाया, बेतरतीब पानी निकाल करके आए, आज ग्राउंड वाटर ओवरड्राफ्ट हो गया। इसका मतलब हमने भूमिगत जल को जरूरत से ज्यादा इस्तेमाल कर लिया है। धरती के नीचे जितना पानी रहना चाहिए वो नहीं है। मानसून ने एक दो साल भी धोखा दिया तो त्राहिमाम मच जाएगा। आज पूरी दुनिया वाटर क्राइसिस के मुहाने पर खड़ी दुनिया है। भारत तो पूरी तरह से ग्राउंड वाटर के ग्राउंड वाटर क्राइसिस के मुहाने पर खड़ा। इतना ही नहीं, सिंचाई के लिए जो छोटे और बड़े बांध बनाए गए पूरे देश में, उससे क्या हुआ कि पानी तो प्रदूषित हुआ, पानी तो बर्बाद हुआ ही हुआ है, छोटे बड़े बांध बनाने के लिए बड़े बड़े क्षेत्रों, क्षेत्र जलमग्न हो गए और बड़े बड़े क्षेत्र जलमग्न हो गए तो वहां की जैव विविधता नष्ट हो गई। तेजी से वनों की कटाई की गई और इन सब का परिणाम हुआ पर्यावरण में गिरावट आई। जीवाश्म ईंधन से प्रेरित हमारा औद्योगिक विकास था, यानी उद्योगों में ईंधन के रूप में हमने या तो कोयले का इस्तेमाल किया या पेट्रोलियम का इस्तेमाल किया। इस कोयले और पेट्रोलियम जिसको फॉसिल फ्यूल माना जाता है, जीवाश्म ईंधन माना जाता है, इन सब का परिणाम हुआ ग्लोबल वार्मिंग, भूमंडलीय उष्मीकर, उष्मीकरण, और आज पूरी की पूरी दुनिया ग्लोबल वार्मिंग की मुहाने पर खड़ी है। उसका प्रभाव हम आप भी महसूस कर रहे हैं। इन्हीं बात को जब देखा गया तो 21वीं शताब्दी में तेजी से चर्चा होने लगी कि नहीं, इस धरती को बचाओ। आपने अर्थ समिट का नाम सुना होगा, आपने क्योटो प्रोटोकॉल का नाम सुना होगा, आपने मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का नाम सुना होगा। ये तमाम प्रयास हैं जो इस धरती को बचाने के लिए किए जा रहे हैं, पर्यावरण को बचाने के लिए किए जा रहे हैं। लेकिन इस पर्यावरण का जो नुकसान हुआ उसके मूल में क्या था, इस पर चर्चा शुरू हुई। तो मूल में था हमारा जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट का मॉडल था, चाहे जिस मॉडल को हमने स्वीकारा, सबने प्रकृति का अधिकतम दोहन ही किया, चाहे समाजवाद हो, चाहे पूंजीवाद हो, चाहे उदारवाद हो, चाहे नव उदारवाद हो, सबने प्रकृति का अधिकतम दोहन ही किया। तो कहा गया कि भैया आप कुछ भी कर लीजिए, इस पर्यावरण को तभी आप बचा सकते हैं जब आप एक ऐसे डेवलपमेंट के मॉडल को लाइए, आप ऐसे इकोनॉमिक मॉडल को लाइए जो प्रकृति का दोहन नहीं करता है, जो प्रकृति का के साथ सामंजस्यपूर्ण व्यवहार करता है। अब ये मॉडल क्या होना चाहिए, ऐसे मॉडल की खोज शुरू हुई, तलाश शुरू हुई। और इसी मॉडल के खोज और तलाश की प्रक्रिया में 2019 में यूके की सरकार ने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के अर्थशास्त्री पार्थ दास गुप्ता को जैव विविधता के अर्थशास्त्र पर वैश्विक समीक्षा की आपूर्ति के लिए अधिकृत किया। दास गुप्ता से कहा कि दास गुप्ता साहब अध्ययन कीजिए और बताइए कि आखिर जो पूरी की पूरी बायोडायवर्सिटी नष्ट हुई है हमारे डेवलपमेंट के कारण, पूरी जैव विविधता जो नष्ट हुई है, उस जैव विविधता को हम पुनः बनाएंगे कैसे। साथ साथ यह भी बताइए कि इस पर्यावरण के नष्ट होने के, के कगार पर जो हम पहुंचे हैं, इसके पीछे के कारण क्या क्या रहे, और साथ साथ यह भी बताइए कि भविष्य का मॉडल क्या हो सकता है। तो दास गुप्ता साहब ने अध्ययन किया और अपना रिपोर्ट दिया ब्रिटेन की सरकार को 2021 में जो प्र-, प्रकाशित हुआ। और रिपोर्ट का, रिपोर्ट का नाम है the economics of the biodiversity the Das Gupta review 2021। इस नाम से यह 2021 में प्रकाशित हुआ। The economics of the biodiversity the Das Gupta review 2021 में प्रकाशित हुआ।
इसका नाम याद रखिएगा, कृषि भी प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है। इस रिपोर्ट में कुछ मुद्दों पर चर्चा की गई, तो आइए थोड़ा इस रिपोर्ट के कुछ मुद्दों की बात करें। इस रिपोर्ट में जो पहली बात की गई वह प्राकृतिक पूंजी पर बात की गई। दासगुप्ता साहब कहते हैं कि प्राकृतिक पूंजी जो लंबे समय थे से आर्थिक विश्वास से उपेक्षित है, उसे एक संपत्ति जैसे कि निर्मित सामान मानव पूंजी के रूप में देखा जाना चाहिए। थोड़ा इसको समझ आते हैं। दासगुप्ता साहब कह रहे हैं कि देखिए, जब आप उद्योग लगाते हैं, विकास करते हैं, तो आप ये तो सिर्फ आप सिर्फ पूंजी की गणना करते हैं, मानव पूंजी की गणना करते हैं। आप ये कहते हैं कि चलो भैया, हमने जमीन इतने की खरीदी, हमने भवन बनवाए, हमने मशीनें लाई, ठीक, तो मान लो इन सब में हमने सौ रुपये खर्च किए, इस सौ रुपये को मानव पूंजी कहा जाता है, इस सौ रुपये को मानव पूंजी कहा जाता है, यही निवेश है। दासगुप्ता साहब कह रहे हैं कि आप सिर्फ मानव पूंजी की गणना कर रहे हैं। अरे भैया, आप उद्योग लगा के अगर कुछ उत्पादन कर रहे हैं तो प्रकृति से भी बहुत कुछ ले रहे हैं। प्रकृति से आप पानी ले रहे हैं, प्रकृति से आप वायु ले रहे हैं, प्रकृति से आप लकड़ियां ले रहे हैं, साथ साथ आपके उद्योग इस पानी को प्रदूषित कर रहे हैं, ठीक, आपके उद्योग इस वायु को प्रदूषित कर रहे हैं, आपके उद्योग हमारी जैव विविधता का नुकसान पहुंचा रहे हैं, आपके उद्योग हमारी बायोडायवर्सिटी का, हमारी जैव विविधता का नुकसान कर रहे हैं। इसकी भी ये सब क्या है? प्राकृतिक पूंजी है। दासगुप्ता साहब कह रहे हैं कि जो आप लोग आंकड़ा लेकर के आ रहे हो, सिर्फ मानव पूंजी की गणना करते हो, प्राकृतिक पूंजी की उपेक्षा कर देते हो, इसको ठीक करना होगा। दासगुप्ता कह रहे हैं कि आप सौ रुपए की पूंजी लगाते हो और दो सौ रुपए का माल बेच लेते हो, आप कहते हो हम सौ रुपए प्रॉफिट में रहे हैं। अरे भैया, इसकी गणना कौन करेगा? आपने सौ रुपया मानव पूंजी लगाई, दो सौ रुपये का सामान बनाया, तो उसमें जो प्राकृतिक पूंजी खर्च हुई है, इसकी भी आप गणना कीजिए। जब तक इसकी गणना नहीं करना शुरू करेंगे तब तक हम एक्चुअल विकास के मॉडल पर नहीं पहुंच। तो दासगुप्ता साहब कह रहे हैं पहले तो इसकी गणना कीजिए। दासगुप्ता साहब कुछ उदाहरण भी देख रहे हैं, दे रहे हैं। दासगुप्ता कह रहे हैं कि उन्नीस सौ बानवे और 2014 के बीच जितनी भी निर्मित वस्तुओं और सेवाएं हैं दुनिया में, प्रति व्यक्ति दो गुना वृद्धि हुई है। यानी दासगुप्ता कह रहे हैं कि दुनिया में उन्नीस सौ बानवे और 2014 के बीच, 2014 आते आते एक व्यक्ति के हिस्से में जो वस्तु और सेवाएं आती है उसमें डबल की वृद्धि हो गई है। यानी वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन में हमने दोगुना वृद्धि कर ली है।
साथ साथ दासगुप्ता कहते हैं कि अगर हम मानव पूंजी की बात करें तो जैसे ज्ञान, स्वास्थ्य और कौशल, ह्यूमन कैपिटल थ्योरी के आधार पर अगर बात करें तो ज्ञान, स्वास्थ्य और कौशल में 17% की वृद्धि हुई है। दुनिया का ज्ञान, दुनिया के हेल्थ, दुनिया के स्किल में 17% की वृद्धि हुई है। लेकिन जिसे हम प्राकृतिक पूंजी कहते हैं, जो जल, जंगल, झील, जमीन, वायु है, ये सब 40% तक घट गई है। यानी वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन दोगुना हुआ। ज्ञान, स्वास्थ्य और कौशल के मामले में 17% की वृद्धि हुई। लेकिन जो हमारी जैव विविधता है, जो हमारे जंगल है, जो हमारी जल है, जो हमारे विभिन्न प्रकार की फ्लोरा और फना है, जो विभिन्न प्रकार की प्राकृतिक वनस्पतियां हैं, जो विभिन्न प्रकार की स्थलीय वनस्पतियां हैं, समुद्री वनस्पतियां, स्थलीय जीव हैं, समुद्री जीव हैं, ये सब नष्ट हुए हैं। और कम नष्ट नहीं हुए हैं, 40% की गिरावट आई। यानी अपने विकास की प्रक्रिया में हमने क्या पाया ये तो बात दूसरी है, लेकिन हमने अपने प्राकृतिक संसाधनों को 40% खोया है सिर्फ और सिर्फ 1992 से 2014 के बीच में। पीछे का हिसाब लगाया जाए तो रोंगटे खड़े हो जाएंगे। और दासगुप्ता साहब कह रहे हैं कि ये सब इसलिए हुआ कि जो हमारा इकोनॉमिक मॉडल है वो अब तक अपने विकास को प्रकृति से अलग देखता है। अब तक का जो मुख्य विचार रहा है कि प्रकृति से हम अलग हैं। रिपोर्ट कहती है कि जो प्रकृति से अलग होने का मुख्य विचार रहा है, अब इसको बदलना होगा। और इस रिपोर्ट में दावा किया है कि अब विचार ये रखना होगा कि वैश्विक अर्थव्यवस्था प्रकृति पर निर्भर है और प्रकृति में ही अंतर्निहित है। अगर प्रकृति नष्ट होगी तो दुनिया की economy नष्ट हो जाएगी, विकास का कोई मॉडल काम नहीं करेगा, फेल कर जाएगा। इसलिए अपनी समीक्षा में दासगुप्ता ने तीन चीजों की सलाह दी है, तीन परिवर्तनों का समर्थन किया है। जो सबसे पहले सलाह दी है, उन्होंने कहा है कि प्रकृति की आपूर्ति को वर्तमान स्तर के सापेक्ष बढ़ाया जाना चाहिए। आप कहोगे प्रकृति की आपूर्ति क्या है? जैसे मान लो हम पेड़ काट रहे हैं, पेड़ लगा कम रहे हैं, तो दासगुप्ता कहते हैं कि जितना पेड़ काट रहे हैं उसकी सापेक्ष हम पेड़ लगा कम रहे हैं, तो बढ़ाना चाहिए, यानी हमें ज्यादा से ज्यादा वृक्षारोपण करना चाहिए। जितना पानी मिल रहा है उससे अधिक पानी को हम गंदा कर रहे हैं, यानी वाटर ट्रीटमेंट, नदियों की सफाई पर जोर देना चाहिए। जितना वर्षा का पानी उपयोग गिर रहा है उसका हम बर्बाद कर दे रहे हैं, वर्षा जल का संरक्षण करना चाहिए, कम से कम पानी का इस्तेमाल करना चाहिए। साथ साथ कह रहे हैं कि जो प्रकृति पर मानवता की मांग है वह प्रकृति की आपूर्ति से अधिक नहीं होनी चाहिए।
जितना ऑक्सीजन मिल सकता है, जितना एक साल में ऑक्सीजन पैदा होता है और जितना हम कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, इनमें भाई एक संतुलन होना चाहिए। वर्षा का पानी हो रहा है, उसको, उसका कंजर्वेशन कीजिए। वर्षा के पानी को भी बर्बाद कर दे रहे हैं, नदियों के पानी को भी बर्बाद कर रहे हैं, झीलों के भी पानी को बर्बाद कर रहे हैं, ग्राउंड वाटर भी बर्बाद कर रहे हैं। तो कह रहे हैं हमारी मांग प्रकृति की सप्लाई से अधिक नहीं होनी चाहिए, पहला तो ये बात कर रहे हैं। दूसरा ये बात कर रहे हैं अकाउंटिंग की। ये कह रहे हैं कि जब हम जीडीपी की दुनिया जो गणना करती है उसमें प्राकृतिक संपत्ति मूल्य ह्रास पर विचार नहीं किया जाता है। दास साहब कह रहे हैं कि पूरी दुनिया कहती है जीडीपी इतने परसेंट ग्रोथ हुई, तो अरे भैया ये भी तो बताइए इतने परसेंट की जीडीपी जब ग्रोथ हुई है तो इतने ग्रोथ को पाने के लिए आपने प्रकृति का कितना नुकसान किया, यह भी अकाउंटिंग में जोड़िए, हर देश डाटा प्रकाशित किए। इसलिए दास गुप्ता साहब कह रहे हैं कि जितनी भी राष्ट्रीय लेखा प्रणालियां हैं, नेशनल अकाउंटिंग सिस्टम है, सब में प्राकृतिक मूल्य ह्रास का भी प्रक्षेपण किया जाना चाहिए। यानी दुनिया के हर देश को अपने अकाउंटिंग में दिखाना चाहिए कि हमने इतनी जीडीपी अगर ग्रोथ की है तो प्रकृति का कितना नुकसान किया है। दूसरी बात इन्होंने ये कही है। तीसरा इन्होंने सलाह दिया है कि जितने भी हमारे शिक्षा प्रोग्राम चल रहे हैं, सभी प्रकार के एजुकेशन प्रोग्राम में पर्यावरण जागरूकता के पाठ्यक्रम को शुरू करना चाहिए, ठीक। और साथ-साथ ठीक हमारे वित्तीय संस्थानों की रूपरेखा को भी बदलना चाहिए, उनमें भी पर्यावरण संरक्षण पर जोर देना चाहिए। हर वित्तीय संस्थान अगर कुछ इन्वेस्टमेंट करता है तो उसको अलग से पर्यावरण पर भी इन्वेस्टमेंट के लिए प्रेरित करना चाहिए। ये रही हमारी Economy का परिचय वाला चैप्टर। ये रही हमारी वो क्लास जो आपको आर्थिक विचारों के बारे में समझाती है, आर्थिक सिद्धांतों के बारे में। याद रखिएगा विद्यार्थियों, आपका आदेश था, हमने सर आंखों पर लिया और Complete Economy को शुरू किया। हमने आपको वचन दिया था कि हम आपके साथ साथ चलेंगे, साथ साथ खड़े रहेंगे, आपके हिस्से की लड़ाई लड़ेंगे जब तक आप जीत न जाएं। तो जितनी शिद्दत से हम पढ़ा रहे हैं आप भी उतनी ही शिद्दत से पढ़िएगा। पूरी की पूरी Economy सीरीज में बहुत शानदार तरीके से चैप्टर खत्म हो जाए, आपको बातें समझ में आ गई हो, आपका उल्लास बढ़ा हो, आपका उत्साह बढ़ा हो, आपकी ऊर्जा बढ़ी हो और आपको लग रहा है कि नहीं कौन से बिल्डअप हो रहे हैं, तो क्लास के बाद हमें सूचित कीजिए, हमें बताइएगा जरूर। आप बताइएगा कि गुरुजी आपकी इस क्लास से हमें प्रेरणा मिल रही है, हमारी तैयारी में मदद मिल रही है, हमारे भविष्य के सपने सच होते दिखाई। तो इस श्रृंखला में दूसरी क्लास भी आएगी, दूसरा होगा प्लान इकोनॉमिक डेवलपमेंट। पहली क्लास को खूब बढ़िया से पढ़िए, समझिए, नोट्स बनाइए, पीडीएफ का इस्तेमाल कीजिए और खुद पर भरोसा रखिए, खुद पर श्रम के ऊपर भरोसा रखिए। बाकी जो भी चीजें होगी आप यकीन कीजिए हम आपके साथ हैं, pw आपके साथ है। आपकी हर जरूरत को हम पहले से भांप लेते हैं और मैं आपसे कह रहा हूं कि आपके भविष्य के हित के लिए जो भी उचित कदम उठ होगा हम सब उठाएंगे और जो भी आपका आदेश होगा वो हमेशा शिरोधार्य होगा। तो मैं आज की क्लास को यही खत्म करते हैं। नमस्कार।